Okay everyone, hello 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 hello. Now I can see that I am live. एक बार यार कंफर्म करो that I am clearly audible and clearly visible, ताकि मैं आज की क्लास की शुरुआत कर सकूं हमारे फिजिक्स के क्रैश कोर्स की एक ऐसी क्लास, एक ऐसे चैप्टर के ऊपर जो तुम्हारे फिजिक्स का सबसे इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। हाँ जी, मैं बात कर रही हूँ semiconductors एंड logic gates की। एक ऐसा चैप्टर जो जितना ज़्यादा डिफिकल्ट है उतना ही ज़्यादा स्कोरिंग भी है। तुम लोग देख पा रहे हो कि semiconductors के ऊपर तीन क्वेश्चंस, पांच क्वेश्चंस, तीन क्वेश्चंस, पांच क्वेश्चंस। वैसे तो हमेशा से ही ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे, लेकिन जब से एन टी ए ने neet को कंडक्ट करना शुरू किया है तब से तो भाई ये एग्जामिनर का फेवरेट है, because ये मॉडर्न चैप्टर है, है ना। ये नई फिजिक्स का चैप्टर है, ये नई साइंस का चैप्टर है, ये हमारे नए भारत का चैप्टर है, इसीलिए इसको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है। और इसी क्लास में हम लोग semiconductors एंड इट्स डिवाइसेस को, logic gates को इस सिंगल शॉट में ख़त्म करने वाले हैं। ठीक है, हम लोग बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। हर क्लास में हम लोग बेसिक से स्टार्ट करते हैं, है ना। हम डिस्कस करते हैं, हम कंसेप्ट्स के बारे में बात करते हैं, हम एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। क्लास में कुछ ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं जो या तो मेरे बनाए हुए क्वेश्चंस की हेल्प से हो, या फिर हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की हेल्प से। जैसे कि देखो, एक बार जब मैं तुम लोगों को पहले वाला टॉपिक करा दूंगी कि भाई कौन कौन से टाइप के मटेरियल होते हैं और क्या एक्सट्रिंसिक इंट्रिंसिक semiconductor होता है, तो फिर तुम देख पा रहे हो उसके ऊपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगी। फिर बाद में मैं डायोड्स के बारे में बताऊंगी, फिर उसके ऊपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगी। फिर मैं logic gates के बारे में बताऊंगी, फिर उसके ऊपर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगी। तो ये ऐसी क्लासेस है जो सिंगल शॉट सेशंस हैं, जो आ, हमारी बिल्कुल बेसिक से शुरू होती हुई क्लासेस है। किसी बच्चे ने पहले नहीं पढ़ा हो तो भी तुम लोगों को समझ आएगा। और फिर बाद में इन क्लासेस में हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कर रहे हैं। ठीक है, अब देखो, जो बच्चा ऑलरेडी इन क्लासेस में रेगुलर है उन्हें अच्छे से पता है कि यार जब से हम लोगों ने मॉडर्न फिजिक्स शुरू की है ना, ज़्यादा मतलब तुम लोगों को मॉडर्न फिजिक्स में मैथमेटिकल टूल देखने को आ, मिला नहीं होगा। That is the reason I say कि भाई यहाँ से मार्क्स को चुराना बहुत ही ज़्यादा ईजी है, क्योंकि अगर तुम लोगों को basic multiplication, division, addition, subtraction आती है तो मैथमेटिक्स में दिक्कत नहीं आएगी। semiconductors मैं बोल सकती हूँ तुम्हारे चारों के चारों जो चैप्टर है मॉडर्न फिजिक्स के, उनमें से सबसे ईजी चैप्टर है। The easiest chapter but the most important chapter, that is semiconductors and logic gates. और आओ इस एक क्लास की हेल्प से इसको बिल्कुल हम लोग अच्छे से निपटाते हैं। अगर आप क्लास में नए हैं तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ, मेरा भी और मेरे क्रैश कोर्स का भी। My name is Tamanna Chaudhary, I am a physics educator for NEET U G. स्वागत है आप सबका neet अड्डा टू फोर सेवन के इस यूट्यूब चैनल के ऊपर, जहाँ पर आपकी पीसीबी टीम पूरा का पूरा फुल पैकेज है, है ना। आपका केमिस्ट्री का कोर्स भी चल रहा है क्रैश कोर्स, आपके बायो का भी क्रैश कोर्स चल रहा है, और उसी तरीके से हमारा जो महाप्रलय है which is the best crash course for NEET twenty twenty four, वो भी चल रहा है। इसके अंदर हम लोग I believe कुछ छः सात चैप्टर्स कर चुके हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ छः चैप्टर्स कर चुके हैं। ये सातवां चैप्टर है जो हम लोग यहाँ पर अभी आज की क्लास में करने वाले हैं। इस क्रैश कोर्स में बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं फटाफट से बता देती हूँ। जैसे कि हम लोग थर्टी डेज में पंद्रह अप्रैल तक मैं तुम्हारी पूरी की पूरी पूरी फिजिक्स करवा दूंगी। फिर बाद में हम लोग unit wise revision and unit wise question practice शुरू करेंगे। तो इसके अंदर सात बजे क्लासेस होती है सुबह, जिसके अंदर हम लोग चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। डेफिनेटली बिना क्वेश्चंस के तो आप किसी भी फिजिक्स चैप्टर को अप्रोच ही नहीं कर सकते, किसी भी फिजिक्स चैप्टर को कर ही नहीं सकते। सो डेफिनेटली इनमें तो क्वेश्चंस हैं ही, लेकिन जो मेजर क्वेश्चन प्रैक्टिस है जो तुम्हारी फिजिक्स की टॉप बुक्स में से हो रही है, S L Arora, D C Pandey, H C Verma, N C E R T questions, previous year questions, है ना, जो भी यहाँ पर हम लोग आज नहीं, ये वाले सिंगल शॉट में नहीं कर पाएंगे, वो जो एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस है वो तीन बजे होती है। तो तीन बजे आ जाना बच्चों। तीन बजे वाले सेशन का एक बार लिंक मैं तुम लोगों को भेज देती हूँ, जाओ फटाफट से इस लिंक के ऊपर क्लिक करके रिमाइंडर सेट करके आओ एक बार, है ना, क्योंकि तीन बजे वाला सेशन कोई नहीं मिस करेगा। बिना प्रैक्टिस के किसी को बच्चों ना फिजिक्स आई है ना फिजिक्स आएगी, ठीक है। So this is the link to the session. एक बार फटाफट से बच्चों ये वाले लिंक के ऊपर क्लिक कर लो, ये वाले लिंक के ऊपर क्लिक कर लो, ये वाले लिंक के ऊपर क्लिक करके जो हमारा प्रैक्टिस सेशन है आ, उसका रिमाइंडर सेट कर लो, और फिर बाद में मिलेंगे हम लोग तीन बजे एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए। जितने भी क्लास के पी डी एफ से, जितने भी डी पी पीस है, आपको इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। बाकी आपको हर संडे आपका बारह बजे टेस्ट होता है, ठीक है, और जो टेस्ट का लिंक है वो भी मैं तुम लोगों को तीन बजे वाली क्लास में दे दूंगी, ठीक है। तो इस संडे जो हमारा टेस्ट होगा वो दोपहर को बारह से रात को बारह बजे तक का विंडो ओपन रहेगा, तुम कभी भी टेस्ट दे सकते हो। फिफ्टी मिनट्स का टेस्ट रहेगा जिसके अंदर फिफ्टी क्वेश्चंस आएंगे, और ऑब्वियसली बात है जो सिलेबस होगा वो है मॉडर्न फिजिक्स, ठीक है। I am hoping I can begin with the class right now. मैंने सारे के सारे स्टूडेंट्स को एड्रेस कर दिया, चाहे वो न्यू स्टूडेंट्स हो या फिर वो पुराने स्टूडेंट्स हो, everyone has been addressed. So now without any further ado, let us begin with the chapter. Let us begin with the most important chapter of physics, which is semiconductors and diodes, ठीक है। तो अब सब बच्चों का ध्यान मुझे चाहिए स्क्रीन के ऊपर, है ना। तुम लोगों को क्लास में नोट्स नहीं बनाने, तुम्हारा क्लास में आने के बाद काम है सिर्फ और सिर्फ इंटरैक्ट करना, सिर्फ और सिर्फ चीज़ों को समझना। पहली बार भी कर रहे हो तो भी तुम्हें समझ आ जाएगा। तो शुरू करते हुए बच्चों अब हम हमारी आज की इस क्लास को फटाफट से देख लो। सबसे पहला टॉपिक बच्चों जो यहाँ पर आता है, it is types of materials. कि देखो अभी तक अगर मानो मैं semiconductors के चैप्टर को साइड में रखूं तो तुमने देखा है कि सिर्फ दो तरीके के मटेरियल्स हैं। एक होते हैं हमारे कंडक्टर्स, दूसरे हो जाते हैं हमारे इंसुलेटर्स। कंडक्टर्स को क्या, कौन से मटेरियल्स है? कंडक्टर्स वो मटेरियल्स है जिनकी कंडक्टिविटी हाई होती है, जिनकी रेजिस्टिविटी कम होती है, है ना, जो अलाउ करते हैं कि उनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक मूव कर सकें। फिर मानो बच्चों अगर मैं इंसुलेटर की बात करूं तो फिर ये वो मटेरियल्स है जिनकी रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, कंडक्टिविटी कम होती है, मतलब इनके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते ही नहीं है, इनके अंदर फ्री चार्ज कैरियर्स होते ही नहीं है, जिसकी वजह से जो करंट है एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक नहीं जा पाता, है ना।
अब ना तो हम लोगों को कंडक्टर्स के बारे में बात करनी है, ना हम लोगों को ज़्यादा इंसुलेटर्स के बारे में बात करनी है, हम लोगों को बच्चों बात करनी है semiconductors की। तो semiconductors के नाम से तुम लोगों को पता लग रहा होगा कि semiconductors वो मटेरियल्स हैं जो कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स के बीच में लाई करते हैं। इसका मतलब वो कंडक्टर जितने कंडक्टिंग नहीं है, लेकिन इंसुलेटर जितने इंसुलेटिंग भी नहीं है। सो I can say कि भाई इसकी जो रेजिस्टिविटी है, देखना semiconductor की जो रेजिस्टिविटी है वो डेफिनेटली इंसुलेटर की रेजिस्टिविटी से ज़्यादा है, लेकिन वो कंडक्टर की रेजिस्टिविटी से कम है, है ना। और उसी तरीके से मानो अगर मुझे कंडक्टिविटी के बारे में बात करना हो तो जो कंडक्टिविटी है मेरे semiconductor की डेफिनेटली इंसुलेटर की कंडक्टिविटी से ज़्यादा है, लेकिन हमारे जो कंडक्टर है उसकी कंडक्टिविटी से कम है। तो I can say कि अगर मानो मुझे कंडक्टिविटी के टर्म्स में इनको अरेंज करना हो तो ये सबसे ज़्यादा कंडक्टिंग है, उसके बाद ये कंडक्टिंग आ जाता है, और सबसे कम जो कंडक्टिंग है वो मेरे पास ये आ जाता है। ये हमारा बेसिक मतलब है कंडक्टर, semiconductors और इंसुलेटर्स का, ठीक है। तो अभी बच्चों जो हमारा पूरा का पूरा चैप्टर्स है ना, पूरा का पूरा जो चैप्टर है इसी semiconductor के ऊपर है। हम लोगों को semiconductor को समझना है कि एक्चुअली में semiconductor, चलो we got the nature कि वो कंडक्टर जितना कंडक्टिंग नहीं है लेकिन इंसुलेटर से ज़्यादा कंडक्ट करता है, ठीक है। वो इंसुलेटर जितना रेजिस्टिव नहीं है लेकिन कंडक्टर से ज़्यादा रेजिस्टिव है। तो हमें ये बेसिक क्रक्स पता लग गया, लेकिन अब हम लोग देखेंगे कि कैसे semiconductor को बनाया जाता है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से semiconductors को बनाया जाता है। हम लोगों को यहाँ पर सिर्फ ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट से जो semiconductor बनता है हमें उसके ऊपर फोकस करना है, because that is the only type of semiconductor that is in your syllabus. इस चैप्टर में से दो चीज़ें डिलीट हुई है तुम्हारे एन टी ए के न्यू सिलेबस के विद रिस्पेक्ट टू। एक तो हो गया तुम्हारा एनर्जी बैंड्स, तो वो हमें नहीं करना है, और एक हो गया हमारा ट्रांजिस्टर्स जो बहुत बड़ा टॉपिक है, एक हम लोगों को वो नहीं करना है, और सारी चीज़ें हम लोग आज की इस क्लास में करने वाले हैं। तो देखो बच्चों, जब मैं कोई भी साइंटिफिक डिस्कवरी की बात करूँ ना, है ना, तो वो जैसे जैसे हम लोग साइंटिफिक एडवांसमेंट की टूवर्ड्स जा रहे हैं तो एक उसके अंदर सिचुएशन ये सेटिस्फाई होनी चाहिए ताकि हम किसी भी चीज़ को बहुत सारे तरीके से अप्लाई कर पाएँ, और वो चीज़ ये है that we should be able to control it. For example, तुम कंडक्टर को ये नहीं बोल सकते कि भाई तू कंडक्ट मत कर, है ना, या फिर तुम कंडक्टर के अंदर ड्रास्टिक चेंज इन कंडक्टिविटी नहीं लेके आ सकते, चाहे वो बढ़ाने के पर्सपेक्टिव से बोलो या कम करने के पर्सपेक्टिव से बोलो, है ना। उसी तरीके से मानो अगर मैं इंसुलेटर की बात करूं, ठीक है, तो जो इंसुलेटर है अगेन तुम उसको भी बहुत ज़्यादा नहीं कंट्रोल कर सकते। You can not do something जिससे या तो इंसुलेटर है बहुत ही ज़्यादा कंडक्ट करने लग जाए या और ज़्यादा कम कंडक्ट करने लग जाए ड्रास्टिकली। तो the reason कि हमारे, चाहे मैं इंडिया की बात करूं या फिर मैं किसी और नेशन की भी बात करूं, तो जो सिलिकॉन चिप्स हैं, ठीक है, that is becoming a power, कि मतलब जो भी नेशन सिलिकॉन चिप्स की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा शो करेगा That's it, that is going to be the uh, power hub of the entire uh, entire world. The reason being, semiconductors को कंट्रोल करना इजी है। Semiconductors आपको हर तरीके के डिवाइस में दिखेंगे। आज के टाइम पे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस तुम लोग अपने घर पे लेके आते हो, चाहे वो कितना ही सिंपल हो या फिर वो कितना ही कॉम्प्लेक्स हो, सबके अंदर semiconductors का इस्तेमाल होता है। आजकल जो कंडक्टर्स हैं उनको रिप्लेस किया जा रहा है semiconductors से। The reason being we can control the semiconductors, because obviously बात है, हम लोग आ, हम लोगों ने जो कुछ भी डिस्कवरी की है या फिर हमारे पास जो कुछ भी है यूज़ करने को, जो भी मटेरियल है यूज़ करने को, तो ताकि हम लोग उसके मैक्सिमम एप्लीकेशंस दिखा पाएँ, ताकि हम लोग उसको मैक्सिमम तरीके से अप्लाई कर पाएँ, we should be able to control them. तो अभी अगर मानो मैं semiconductors की बात करूँ, semiconductors we can control semiconductors very easily. कैसे? बहुत तरीके से। हम लोग को यहाँ पर सिर्फ दो तरीकों के बारे में बात करना है। एक तो आ गया टेम्परेचर की हेल्प से, एक तो आ गया मेरे पास टेम्परेचर की हेल्प से कि भाई अगर मानो मैं इनकेस semiconductor के टेम्परेचर को बढ़ा देती हूँ तो इसकी जो कंडक्टिविटी है semiconductor की वो भी बढ़ जाएगी। अब एनर्जी बैंड्स वगैरह तो हम लोगों को यहाँ पर पढ़ना नहीं है, तो मैं बिल्कुल बेसिक मतलब तुम लोगों को बता देती हूँ, ये बहुत जेन्युइन होना चाहिए। कोई भी चीज़ कंडक्टिव किसी रीज़न से है और वो रीज़न हमेशा चार्ज कैरियर्स होते हैं, है ना। जैसे कि कुछ चीज़ों को तुम लोग बोलोगे इंसुलेटर, क्यों? क्योंकि उसके पास इलेक्ट्रॉन भले ही होंगे एटम में, लेकिन वो जो इलेक्ट्रॉन है एटम से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक नहीं जा पा रहे हैं, वो करंट नहीं प्रोड्यूस कर पा रहे हैं। तो अभी मानो अगर मैं semiconductor की बात करूं तो होता ये है कि जब हम temperature of the semiconductor बढ़ाते हैं तो नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स यहाँ पर बढ़ जाता है, है ना। ध्यान से देखिएगा, जो मेरे पास नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स है उसकी वैल्यू बढ़ जाती है और नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स के बढ़ने की वजह से जो semiconductor की कंडक्टिविटी है वो भी बढ़ जाती है, ठीक है। अब हम लोगों को करंट इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर यहाँ पर नहीं बनाना है, है ना। हम कैसे ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है या ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, अभी हम लोग इसके बारे में कोई नहीं बात करने वाले हैं। हम सिर्फ semiconductor के बारे में बात करेंगे, क्योंकि टेम्परेचर के ऊपर कैसे इन तीनों की कंडक्टिविटी डिपेंड करती है, that is also part of your current electricity, जहां पर थर्मल कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस आता है, है ना। हम लोगों को वहां तक जाना ही नहीं है, हमें हम करंट इलेक्ट्रिसिटी करे नहीं रहे हैं, हम semiconductors कर रहे हैं, तो semiconductor के ऊपर फोकस करना है। तुम लोग सुबह सात बजे उठे हो तो कमेंट सेक्शन पूरा भर जाना चाहिए, कोई भी बच्चा सुस्त नहीं होगा। अगर तुम सुबह उठे हो, क्लास में आए हो, तो मुझे इंटरेक्शन चाहिए। But I am hoping that this is clear that if we increase the temperature of the semiconductor, तो जो नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स है अल्टीमेटली वो बढ़ जाते हैं, और नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स बढ़ जाते हैं तो ऑब्वियसली बात है जो कंडक्टिविटी है semiconductor की वो भी बढ़ जाएगी, ठीक है।
तो जैसे मैंने बोला था कि इस पूरी की पूरी क्लास का मकसद या फिर पूरे के पूरे इस चैप्टर का मकसद ना तो इंसुलेटर को समझना है ना ही कंडक्टर को समझना है, हमें समझना है semiconductor को। तो मैं तुम्हें बताती हूँ कि कई तरीके के semiconductor होते हैं। ऑर्गेनिक semiconductors भी होते हैं, इनऑर्गेनिक semiconductors भी होते हैं, मॉलिक्यूलर semiconductors भी होते हैं, बहुत तरीके के semiconductors होते हैं। तुम्हें लेकिन सिर्फ वो semiconductor के बारे में पता होना चाहिए, वही तुम्हारा semiconductor सिलेबस में है जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स का बना हुआ होता है। देखो ना, जैसे कि मानो फॉर एग्जांपल मैं सिलिकॉन की बात करूं, है ना, सिलिकॉन हमारा ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट है जिसकी चार की वैकेंसी है, चार की वैकेंसी है मतलब इसका जो आउटर मोस्ट ऑर्बिटल है या सॉरी आउटर मोस्ट ऑर्बिट है, इसके अंदर चार इलेक्ट्रॉन्स है, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है ना कि यार अगर तुम इसको कंप्लीट अगर मानो तुम इसको कंपेयर करते हो एस ब्लॉक के एलिमेंट्स से, या फिर मानो तुम इसको कंपेयर करते हो सिक्सटीन से लेके एटीन के ग्रुप तक जो एलिमेंट्स हैं, ऑब्वियस सी बात है there is a huge difference in conductivity, है ना। ये may be ionic bond show करेगा, ये may be ionic bond show करेगा, लेकिन ये आयनिक बॉन्ड नहीं शो करेगा। तुम लोग करते हो ये ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स कौन सी बॉन्ड फॉर्मेशन प्रेफर करते हैं, वो प्रेफर करते हैं कोवलेंट बॉन्ड। कि भाई अगर मानो ये मेरे पास ग्रुप फोर्टीन का एलिमेंट है जिसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर इस तरीके से चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आने के लिए इसको चार और इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, तो चार इलेक्ट्रॉन्स को लेना इसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, चार इलेक्ट्रॉन्स को देना भी इसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। That is the reason ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है और इस तरीके से कोवलेंट बॉन्ड्स बनाता है। हम लोगों को इन्हीं semiconductors के बारे में बात करनी है जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट से बनते हैं। तो देखो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऐसे लेटेस्ट स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश की है कि मानो ये सारे के सारे बच्चों हमारे ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स हैं, तो इतना तो तुम्हें समझ आ रहा होगा कि यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर पूरा का पूरा स्ट्रक्चर बन गया। Let us assume ये मेरे पास यहाँ पर सिलिकॉन है, यहाँ पर सिलिकॉन है, यहाँ पर सिलिकॉन है, यहाँ पर सिलिकॉन है, यहाँ पर सिलिकॉन है। अब ये वाले सिलिकॉन के पास इस तरीके से है चार इलेक्ट्रॉन्स, तो इसने क्या किया, सराउंडिंग के जो सिलिकॉन एटम्स हैं उनके साथ ऐसे कोवलेंट बॉन्ड शो कर लिए। That is the reason इस तरीके से एक नेटवर्क सिस्टम बन जाता है, इस तरीके से एक लेटेस्ट स्ट्रक्चर बन जाता है। देख पा रहे हो? सो, ये हमारे प्योर semiconductors होते हैं। तो जो जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट से, जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स का जो ब्लॉक है, बस उसी को इंट्रिंसिक semiconductor बोला जाता है। इंट्रिंसिक semiconductor का मतलब प्योर semiconductor. प्योर semiconductor का सिर्फ इतना मतलब है कि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ semiconductor के एटम्स हैं। ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या बोला कि जो मेरे पास ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स के जो एटम्स है ना, देखना, इनकी जो एटम्स हैं इनको हम लोगों ने एक स्पेशल नाम दे दिया। स्पेशल नाम क्या दे दिया बच्चों, इन लोग हम लोगों ने इनको स्पेशल नाम दे दिया semiconductor एटम्स, क्योंकि हम जो टाइप्स ऑफ semiconductors कर रहे हैं, है ना, हम जिन टाइप ऑफ semiconductors के बारे में पढ़ने वाले हैं वो semiconductors इन्हीं एटम्स के बनते हैं। तो अभी मैं चाहती हूँ कि तुम लोग ना थोड़ा सा दिमाग लगाओ। मानो बच्चों अगर मैं इस इंट्रिंसिक semiconductor को जीरो केल्विन के ऊपर ले जाऊं, तो एक बार ज़रा सा सोचो, जीरो केल्विन पे ले गए, टेम्परेचर की वजह से कोई बॉन्ड नहीं ब्रेक होगा, क्योंकि यार देखो कोई भी चीज़ जीवन में हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट नहीं होती है। तो कायदे से थियोरेटिकली तुम लोग बोल दोगे कि यार दी यहाँ पर तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ही नहीं। आपने बोला जो semiconductor है भले ही कंडक्टर जितना कंडक्टिंग नहीं है, लेकिन इंसुलेटर से तो ज़्यादा कंडक्टिंग है, लेकिन हम लोगों को तो यहाँ पर पता ही नहीं लग रहा है कहाँ पर है फ्री इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि सिलिकॉन के पास इलेक्ट्रॉन होने से वो कंडक्टिंग नहीं होगा। सिलिकॉन को इलेक्ट्रॉन्स देने पड़ेंगे, सिलिकॉन को चार्ज कैरियर्स प्रोड्यूस करने पड़ेंगे, तभी वो कंडक्टिंग होगा। तो तुम्हारे दिमाग में ये बात आनी चाहिए कि दी यहाँ पर कहाँ से कंडक्टिंग नेचर है। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ, जैसे मैंने बोला जीवन में कोई भी चीज़ इस तरीके से हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट नहीं होती कि मानो अगर मैं यहाँ पर इस तरीके से रूम टेम्परेचर के ऊपर ही बात करूँ ना बच्चों, तो रूम टेम्परेचर के ऊपर ही इलेक्ट्रॉन्स के पास इतनी थर्मल एनर्जी होती है कि बॉन्ड्स ब्रेक हो जाते हैं। क्या बोला मैंने कि रूम टेम्परेचर के ऊपर few of the electrons, obvious सी बात है, I can say few of the bonds will break, few of the bonds will break. क्यों? थर्मल एनर्जी की वजह से few of the bonds will break. देखना ऐसा करते हैं हम लोग यहाँ पर एक बॉन्ड ब्रेक कराते हैं, जैसे कि देखना मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई ये वाली जो बॉन्ड है ना, ये वाली बॉन्ड ब्रेक हो रही है, तो तुम लोग देख पा रहे हो कि भाई यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन था वो फ्री हो गया। देखना एक बार बच्चों, मानो फॉर एग्जाम्पल कि रूम टेम्परेचर के ऊपर यहाँ पर ये बॉन्ड ब्रेक हो गई, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन था और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन था फ्री हो गया, ऑब्वियस सी बात है। तो अब मानो अगर ये फ्री हो गए तो चले जाएंगे ना, देखो अगर मानो ये फ्री हो गए तो चले जाएंगे ना, तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी रह गई because यहाँ पे यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन चला गया, और उसी तरीके से यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी क्रिएट हो गई because ये जो इलेक्ट्रॉन है एक और यहाँ पर चला गया। तो तुम लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कि यार the but this is a stressful scenario ना। आप देखो कि यहाँ पर एक प्योर semiconductor की, एक इंट्रिंसिक semiconductor की कितनी कंडक्टिविटी है वो तो चांस के ऊपर डिपेंड करता है, वो तो लक के ऊपर डिपेंड करता है। और जो भी जो मेरा रीज़न भी है इंट्रिंसिक semiconductor की कंडक्टिविटी का, वो रीज़न भी कितना छोटा है, क्योंकि आप खुद बताओ रूम टेम्परेचर के ऊपर कितनी बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएंगे, है ना। रूम टेम्परेचर के ऊपर कितने बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएंगे, let us assume अगर हजार बॉन्ड है तो हजार में से एक बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, है ना। तो ये तो इतना ज़्यादा कंडक्टिंग नहीं है, मतलब ये तो हम लोगों को इंसुलेटर और और semiconductor के बीच में हम लोगों को तो कोई डिफरेंस ही नहीं समझ आ रहा। और मानो अगर मैं semiconductor को जीरो केल्विन के ऊपर ले जाऊं, जीरो केल्विन के ऊपर तो बॉन्ड्स ही नहीं ब्रेक होंगे, है ना। क्योंकि देखो ना यहाँ पर रूम टेम्परेचर के ऊपर जो इस तरीके से बॉन्ड्स ब्रेक हो रहे हैं वो क्यों है, क्योंकि जो बॉन्ड है या फिर I can say कि दोनों जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उन्होंने टेम्परेचर की वजह से थर्मल एनर्जी को गेन कर लिया और फिर इसी रीजन से वो निकल गए।
इसी रीजन से वो जो न्यूक्लियस को छोड़ के चले गए, इसी रीजन से इनकी एमिशन हो गई, इसी रीजन से इनकी थर्मो आयनिक एमिशन हो गई, है ना। लेकिन जीरो केल्विन के ऊपर थर्मो आयनिक एमिशन पॉसिबल ही नहीं है। इसका मतलब जीरो केल्विन के ऊपर तो कोई रीजन ही नहीं होना चाहिए इंट्रिंसिक semiconductor की कंडक्टिविटी का। इसका मतलब जीरो केल्विन के ऊपर वो इंसुलेटर की तरह काम करना चाहिए। और ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि अगर मानो मैं जीरो केल्विन के टेम्परेचर के ऊपर रखूं, है ना, जीरो केल्विन के ऊपर अगर मैं इस तरीके से प्योर semiconductor को लूँ, तो इस प्योर semiconductor के पास कोई रीज़न नहीं है कंडक्टिविटी को शो करने का, कोई थर्मोआयनिक एमिशन नहीं होगा, ठीक है, कोई इस तरीके से बॉन्ड्स नहीं ब्रेक करेंगे, कोई इस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स नहीं निकलेंगे, कोई इस तरीके से इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी नहीं क्रिएट होगी। तो जीरो केल्विन पे कोई रीजन नहीं है कंडक्टिविटी का। That is the reason we say कि जीरो केल्विन के ऊपर, जिसको एब्सोल्यूट जीरो भी बोला जाता है, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर के ऊपर जो हमारा semiconductor है, प्योर semiconductor है, एक इंसुलेटर की तरह काम करता है, है ना। एक चीज। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पर ये जो रूम टेम्परेचर की वजह से थोड़े से बॉन्ड्स ब्रेक होते हैं और इसकी वजह से कंडक्टिविटी आती है ना, इसी को थर्मल एबरेशन बोला जाता है। इंग्लिश में मत फंसना, देखना, इसी को बच्चों थर्मल एबरेशन बोला जाता है कि टेम्परेचर की वजह से थोड़ी सी गुपचुप हो गई, है ना, टेम्परेचर की वजह से थोड़े से यहाँ पर ये जो हमारा semiconductor है, इस semiconductor के अंदर चेंजेस आ गए, इसी को थर्मल एबरेशन बोला जाता है। So I can say that the pure conductor pure semiconductor, sorry, the pure semiconductor has only one reason of conductivity, that is thermal aberration, and it is not nice enough. It is very random, it is very low and it depends on chance. तो बात अब ये है कि फिर तो semiconductor को होने का फायदा ही नहीं हुआ। मानो अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ा भी लेती हूँ तो व्हाटसोएवर टेम्परेचर को बढ़ाने से ठीक है थोड़े से और बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएंगे, लेकिन कुछ कोई ड्रास्टिक चेंज तो नहीं आएगा इसकी कंडक्टिविटी में। तो फिर बाद में साइंटिस्ट ने सोचा कि यार अब क्या किया जाए, तो उन्होंने देखा कि यार ये जो हमारा प्योर semiconductor है ना, इसकी डोपिंग की जा सकती है। क्या बोला मैंने कि ये जो हमारा प्योर semiconductor है इसकी डोपिंग की जा सकती है। डोपिंग का मतलब इम्प्योरिटी को ऐड करना। ये देखना क्या बोला मैंने, मैंने बोला कि ये जो हमारा प्योर semiconductor है इसकी डोपिंग की जा सकती है। डोपिंग करने का मतलब इम्प्योरिटी को ऐड करना। कुछ इस तरीके से हम लोग इम्प्योरिटी को ऐड कर सकते हैं कि उस इम्प्योरिटी की एडिशन की वजह से कंडक्टिविटी बढ़ जाए। अब इम्प्योरिटी को ऐड करने की वजह से कंडक्टिविटी कैसे बढ़ेगी, ऑब्वियसली बात है मैं तुम्हें दोनों स्लाइड्स में बताऊंगी, आगे आने वाली जो दो स्लाइड्स है। अभी के लिए सिर्फ फोकस करो स्टोरी लाइन के ऊपर, ताकि तुम्हें पता लगे कि चैप्टर कितना छोटा है।
तुम्हें लगता है चैप्टर बहुत ज़्यादा बड़ा है because तुम चलते हो बिल्कुल एक्सटेंसिव नोट मेकिंग में, कोई चार्ट फॉर्म में डाटा नहीं लिखी हुई है, कोई भी टैबुलर फॉर्म में डाटा नहीं लिखी हुई है, सारी की सारी चीज़ें सेंटेंसेस की फॉर्मेट में है, डायग्राम्स की फॉर्मेट में कम है। लेकिन जब हम एक्चुअली में इसको डायग्राम में कन्वर्ट कर देते हैं ना, तो तुम्हें पता लगेगा कि ये जो हमारा चैप्टर है ना, ये कहानी है। देखना फर्स्ट टॉपिक से सेकंड टॉपिक भी एक कंटिन्यूएशन है कहानी का, सेकंड से थर्ड टॉपिक भी कंटिन्यूएशन है कहानी का, थर्ड से फोर्थ टॉपिक भी कंटिन्यूएशन है कहानी का। तो हमने देखा कि यार सबसे पहले तो हम लोगों को ऐसे मटेरियल्स की ज़रूरत थी जिनको हम लोग कंट्रोल कर सके, क्योंकि हम लोग कंडक्टर और इंसुलेटर को कंट्रोल कर पा रहे थे सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर की वजह से, and it was not good enough. तो हम लोग semiconductors को लेके आए जिसकी कंडक्टिविटी को टेम्परेचर की हेल्प से तो कंट्रोल किया जा ही सकता है, लेकिन हम एक और तरीके से इसकी कंडक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते हैं जो कि है इम्प्योरिटी को ऐड करने से। इम्प्योरिटी को ऐड करने का मतलब ही डोपिंग होता है। और ऐसा नहीं है कि मानो अगर ये तुम्हारे पास प्योर semiconductor है तुम तो तुम इसके अंदर कूड़े कचरे की अगर इम्प्योरिटी ऐड कर दोगे तो अब इसकी कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, नहीं। आप देखो ना, तुम मानो अगर ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है कि अगर तुम पढ़ोगे तो neet में मार्क्स आएंगे, लेकिन तुम कुछ भी पढ़ोगे तो neet में मार्क्स नहीं आएंगे। अगर तुम फिजिक्स पढ़ोगे, तुम केमिस्ट्री पढ़ोगे, तुम बायो पढ़ोगे तो तुम्हारे मार्क्स आएंगे। ऐसे थोड़ी हिस्ट्री पढ़ के तुम लोग neet के एग्जाम को क्रैक कर लोगे, है ना, या फिर तुम पॉलिटिक्स पढ़ पॉलिटिक्स को स्टडी करके, है ना, उसके अंदर इन्वॉल्व होके तुम neet को क्रैक कर लोगे, बिल्कुल भी नहीं। उसी तरीके से ये बात बिल्कुल ठीक है कि इम्प्योरिटी को ऐड करने से हम लोग semiconductor की कंडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इम्प्योरिटी जैसी मर्जी हो। अगर आप चाहते हैं कि इम्प्योरिटी को ऐड करने से जो कंडक्टिविटी है वो बढ़ जाए, तो यहाँ पर एक सिचुएशन मीट होनी चाहिए। There is only one situation that should be met, that there is only one condition that should be met, and that is कि जो हमारे semiconductor के एटम्स हैं जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट से बने हुए हैं, और जो हमारे डोपेंट एटम्स हैं, डोपेंट एटम्स का मतलब इम्प्योरिटी के एटम्स है ना, हम इम्प्योरिटी की तरह किसी चीज़ को तो ऐड कर रहे हैं ना, तो वो किसी चीज़ भी तो एटम से बना होगा। तो ये जो हमारे semiconductor के एटम्स हैं, प्योर semiconductor के एटम्स, ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स, उनके एटम का जो साइज है, और ये जो हम लोग इम्प्योरिटी ऐड कर रहे हैं जिनको डोपेंट एटम्स बोला गया है, उनका जो साइज है, दोनों का साइज कंपेरेबल होना चाहिए। दोनों का साइज क्या होना चाहिए? दोनों का साइज कंपेरेबल होना चाहिए, should be comparable. Comparable का मतलब क्या कि ये नहीं कि एक बहुत ज़्यादा बड़ा एक बहुत ज़्यादा छोटा। जैसे कि तुम ये नहीं कर सकते कि तुम कार्बन के अंदर डोपिंग कर दो क्लोरीन के साथ, तुम कार्बन के अंदर डोपिंग कर दो यूरेनियम के साथ, you can not do that. अगर मानो ये मेरे पास इस तरीके से ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स हैं, मुझे अच्छे से पता है कि भाई ये जो मेरा प्योर semiconductor है, है ना, प्योर semiconductor बच्चों हमारा इसी से बन रहा है। तो अब ऑब्वियस सी बात है ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट से जिस ग्रुप के साइज सबसे ज्यादा सेम है या फिर सबसे ज्यादा सिमिलर है वो ग्रुप थर्टीन हो गया और ग्रुप फिफ्टीन हो गया।
समझे ना? कंपेरेबल का मतलब क्या कि सिमिलर, सेम नहीं, क्योंकि सेम तुम देखो ना कार्बन और नाइट्रोजन का सेम साइज थोड़ी है, सिमिलर साइज है। सिमिलर साइज का मतलब बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। तो कार तो अगर मानो कार्बन फॉर एग्जांपल इतना है तो नाइट्रोजन हमारा थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, बोरॉन हमारा थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा, लेकिन कंपेरेबल है। ऐसा तुम नहीं बोल सकते कि भाई ये क्लोरीन है और ये कार्बन एटम है तो ऐसा करते हैं क्लोरीन के एटम की हेल्प से कार्बन के semiconductor के अंदर डोपिंग कर देते हैं। We can not do that. So this is one situation that must be met. This is the one condition that must be met कि जो आपके ग्रुप फोर्टीन के semiconductor के एटम्स हैं और जो आप इम्प्योरिटी को ऐड कर रहे हो वो जो आपके डोपेंट एटम्स हैं दोनों के साइज कंपेरेबल होने चाहिए। तो ये ऑब्वियस सी बात है, अगर मेरे semiconductor के एटम्स ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट से बने हुए हैं तो जिन ग्रुप का साइज इन एटम के साइज से कंपेरेबल है वो हमारे पास आगे ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स और ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स, तो इन्हीं से डोपिंग होती है। जब हम ये वाले एलिमेंट्स को ऐड कर देते हैं तो उसको पी टाइप semiconductor बोला, सॉरी एन टाइप semiconductor बोला जाता है, और जब हम लोग ये वाले एलिमेंट्स को ऐड कर देते हैं तो उसको ग्रुप तो उसको पी टाइप semiconductor बोला जाता है। तो क्या बोला जाता है वो सब बाद में डिस्कस कर लेंगे बच्चों, आगे की स्लाइड्स में हम एन टाइप और पी टाइप के बारे में ही बात करेंगे। अभी तुम कंसेप्ट समझो that why are we doing what we are doing and if we are to do it how do we do it such that we get the results, how do we do doping, how do we add the impurity such that we are able to increase the conductivity of the semiconductor because of that doping. ठीक है, तो तुम या तो ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट से डोपिंग कर सकते हो बच्चों, या तो तुम ग्रुप फिफ्टीन के एलिमेंट से डोपिंग कर सकते हो। अब एक बार जरा सा इन एलिमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखना, सबसे पहले अगर मैं ग्रुप फोर्टीन की बात करूँ, सो ये मेरे पास आ गया केमिस्ट्री सर गिव संकी प्रॉब्लम्स, इस निमोनिक से याद कर सकते हो। ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स के लिए निमोनिक आ गया बालगेन तेल, और उसी तरीके से जो जो ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स है इसके लिए निमोनिक आ, आ गया नाना पाटेकर असरानी सब बिंदास। तुम्हारे पास जो भी निमोनिक है, I am very sure her student के पास कुछ निमोनिक होंगे, नहीं थे तो ये मैंने तुम्हें बता दिए, एक और बार रिपीट कर देती हूँ। बाल गेन तेल, कि अगर बालों में तेल लगाओगे तो ऑब्वियसली बात है तुम्हारे बाल ग्रो करेंगे, है ना। नाना पाटेकर और असरानी सब बिंदास है, और यहाँ पर मेरे पास आ गया केमिस्ट्री सर गिव संकी प्रॉब्लम्स। ठीक है, तो अभी यहाँ पर ना कुछ चीज़ों के बारे में बात करते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें तुम्हारी एन सी ई आर टी में लिखी हुई है कि चलो ये तो हमें समझ आ गया कि एक तो हम लोग ये वाले एलिमेंट्स को ऐड कर सकते हैं इम्प्योरिटी की तरह, एक हम लोग ये वाले एलिमेंट्स को ऐड कर सकते हैं इम्प्योरिटी की तरह। अब बात यहाँ पर यह है बच्चों कि जो कार्बन है ना, देखना ध्यान से देखना, अभी मैं बताने वाली हूँ, बड़ा क्रूशियल है कि ये जो हमारा कार्बन है कायदे से इंसुलेटर होना चाहिए। बताओ, ये जो हमारा कार्बन है कायदे से इंसुलेट सॉरी कायदे से semiconductor होना चाहिए, ग्रुप फोर्टीन का एलिमेंट है।
तो कायदे से semiconductor होना चाहिए, लेकिन एक्चुअली में ये एक इंसुलेटर है। एन सी ई आर टी में लिखी हुई लाइन है, इसके ऊपर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है। और क्यों ये इंसुलेटर है? कोई भी चीज़ क्यों इंसुलेटिंग होगी? दो तीन रीजन थोड़ी है, एक ही तो रीजन है। कोई भी चीज़ इंसुलेटिंग इसलिए है क्योंकि वो चार्ज कैरियर्स नहीं प्रोड्यूस कर रही है, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं प्रोड्यूस कर रही है। कि ठीक है कार्बन के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेकिन वो इलेक्ट्रॉन्स दे ही नहीं रहा है। और ऑब्वियसली बात है, तुम देखो इसका साइज कितना छोटा है, साइज इतना छोटा है, है ना। तुम साइज को इन सबसे कंपेयर करो ना, तो जैसे तुम डाउन the group जाते हो तो साइज की वैल्यू बढ़ती है ना, एटॉमिक साइज तुम्हारा इंक्रीज होता है ना। तो अगर मानो तुम इन सारे के सारे साइजेस को कंपेयर करो तो हमारे कार्बन का तो सबसे छोटा साइज है। जो इलेक्ट्रॉन्स है वो न्यूक्लियस से सबसे करीब है, इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर न्यूक्लियस का सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्टिव पुल है। इलेक्ट्रॉन्स जो है न्यूक्लियस के सबसे ज्यादा चिपके हुए हैं, क्यों छोड़ के जाएंगे? Number one reason. Number two reason, तुम लोगों ने केमिस्ट्री में भी किया होगा, कार्बन कैटिनेशन शो करता है कि देखो माना कि चाहे मानो अगर मैं कार्बन की बात करूं या मैं सिलिकॉन की बात करूं, दोनों इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाएंगे। बात बस ये है कि कार्बन कैटिनेशन शो करता है और ये जो स्ट्रक्चर है बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होता है। तो ये एक इंसुलेटर की तरह क्यों काम करेगा? Because of strong catenation, है ना। अब ऑब्वियसली बात है कैटिनेशन के ऊपर मैं यहाँ पर बात नहीं करने वाली हूँ ज्यादा, केमिस्ट्री की क्लास नहीं बनाऊंगी इसको, but I am very sure कि अगर तुम पिछले दो सालों में थोड़ा भी पढ़े हो तुम्हें अच्छे से पता है कैटिनेशन क्या होता है। तो ये जो हमारा कार्बन है ये इतने स्ट्रॉन्ग इतने स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स बनाता है दूसरे कार्बन एटम के साथ कि ये वाले बॉन्ड्स को ब्रेक करना ही बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तुम देखो ना, इंट्रिंसिक semiconductor जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स का बनता है, इसका इकलौता रीजन कंडक्टिविटी का ही यही है कि टेम्परेचर के ऊपर कुछ बॉन्ड्स टूट जाएंगे। अगर एक बॉन्ड टूटेगा तो दो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे और दो इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी क्रिएट होगी। अब अगर मानो यही चीज ना हो तो कैसे बोलोगे फिर तुम उसको semiconductor? इंसुलेटर ही हो गया। तो ये जो हमारा इंसुलेटर है स्ट्रॉन्ग कैटिनेशन शो करता है, बॉन्ड्स को ब्रेक करना सबसे ज्यादा मुश्किल है, बॉन्ड्स को ब्रेक कर पाना सबसे ज्यादा मुश्किल है। That is the reason ये एक इंसुलेटर की तरह काम करेगा। देखो इसके ऊपर एक क्वेश्चन आया था, जस्ट वन सेकेंड। तो इसके ऊपर हमारा क्वेश्चन आया था दो हज़ार बारह में, रुको हैंग क्यों कर गया, जस्ट वन सेकेंड एवरीवन, ये होता ये चलता रहेगा, ठीक है। सब बच्चे लाइक कर देंगे इस वीडियो को, everyone will like the session, I am hoping everyone is enjoying, है ना। ये जो स्टोरी लाइन हम लोग हमारी क्लास में बना रहे हैं semiconductors के लिए, तुम्हें ये स्टोरी लाइन पसंद आ रही है। बाकी I am going to take the responsibility everyone, तुम बैठो तीन घंटे, तुम्हें कभी semiconductors इतना नहीं समझ आया होगा अगर तुमने semiconductors पहले मुझसे नहीं पढ़ा है। तुम्हें पूरी स्टोरी लाइन क्रिएट तुम्हें क्लियर हो जाएगी, चाहे स्टोरी लाइन इससे एसोसिएटेड बात करूं, बाइसिंग से बात करूं, पी एन जंक्शन से बात करूं, सब समझ आ जाएगा।
तो ये जो हमारा कार्बन है इंसुलेटर की तरह काम करता है। मैं तुम्हें ये बता रही थी, देखो इसके ऊपर क्वेश्चन आए थे इस तरीके से दो हज़ार बारह में कि भाई ये जो हमारा कार्बन और सिलिकॉन है दोनों के सेम लेटेस्ट स्ट्रक्चर है, फिर भी हम देख पा रहे हैं कि जो कार्बन है वो इंसुलेटर है और जो मेरे पास सिलिकॉन है वो प्योर semiconductor बनाते हैं, इंट्रिंसिक semiconductor है। तो ऐसा क्यों है? ऐसा इसीलिए है क्योंकि कार्बन के अंदर जो एटम्स हैं वो न्यूक्लियस के ज़्यादा करीब हैं, तो उनको दे पाना है ना, ताकि वो ये हो पाना कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स है कार्बन के आ, उसके न्यूक्लियस को छोड़ के, एटम को छोड़ के जा सके, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो वो हमारे पास ऑप्शन नंबर थर्ड में प्रोवाइडेड है। देखो यहाँ पर ये गिवन है ना that the four bonding electrons in the case of silicon lie in the second orbit closer to the nucleus, whereas in the case of silicon they lie in the third farther away from the nucleus. तो अगर मानो वो सेकेंड ऑर्बिट में है जैसे कार्बन में होते हैं, बहुत मुश्किल है वहां से इलेक्ट्रॉन्स को निकालना टेम्परेचर की वजह से, कि खुद से ही निकल जाए, कार्बन खुद से ही इलेक्ट्रॉन दे देगा टेम्परेचर की वजह से, ऐसे नहीं होगा। सिलिकॉन में वो फिर भी हो जाता है, है ना। That is the reason जो हमारा कार्बन है इंसुलेटर की तरह काम करेगा, और जो हमारे और चीजें हैं जैसे कि सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, ये सारे हमारे इंसुलेटर्स की तरह काम करते हैं। तो अब फिर बच्चों नेक्स्ट मेरे पास टॉपिक ये आता है, देखो बिल्कुल स्टोरी लाइन कि हमने देखा हमें कुछ ऐसे मटेरियल्स चाहिए जो कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में लाया करे, जिनको कंट्रोल कर पाना आसान हो, जिनकी कंडक्टिविटी को कंट्रोल कर पाना आसान हो। तो हमने देखा कि यार ये वो उनको हम लोगों ने semiconductors बोल दिया, और हमने देखा कि इस इंट्रिंसिक semiconductor जो प्योर semiconductor है उसकी कंडक्टिविटी का इकलौता रीजन है कि टेम्परेचर पे, जिस भी टेम्परेचर के ऊपर semiconductor है कितने बॉन्ड्स टूट जाते हैं। तो हमने देखा कि यार इसको कुछ इसका कुछ इस प्रॉब्लम का कुछ तो सोल्यूशन निकालना पड़ेगा, क्योंकि हम चीज़ों को बाई चांस नहीं रख सकते। अगर मानो फॉर एग्जांपल मुझे कोई इलेक्ट्रिकल सर्किट बनाना है जिसके अंदर मैं चाहती हूँ कि जो कंडक्टिविटी जो semiconductor है वो एक्स की कंडक्टिविटी शो करे, तो मैं होप थोड़ी करूंगी कि let us hope कि इस टेम्परेचर के ऊपर वो इतनी कंडक्टिविटी शो कर दे। नहीं, मुझे उसको काबिल करना पड़ेगा कि वो इतनी कंडक्टिविटी शो कर दे। तो वो हम लोग करते हैं इम्प्योरिटी को ऐड करने से। अभी हम लोगों ने सिर्फ बात की है कौन सी इम्प्योरिटी को ऐड करने से। अब जरा सा बात करते हैं कि ऐसे कैसे हो सकता है कि इस तरीके से इम्प्योरिटी को ऐड करने से कंडक्टिविटी बढ़ जाए। तो सबसे पहले ऐसा करते हैं, जो हमारे ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स है उसकी इम्प्योरिटी को ऐड करते हैं बच्चों। देखो तो ये मेरे पास सारे के सारे हम मेरे ग्रुप फोर्टीन के एलिमेंट्स हैं, है ना। क्योंकि <laughs> तुम्हें एक बात बताओ, पानी के अंदर अगर तुम नमक डाल दो तो नमक थोड़ी बन जाता है, वो अभी पानी है जिसके अंदर नमक है। तो अभी अगर मानो मैं प्योर semiconductor के अंदर अगर मैं इम्प्योरिटी ऐड कर दूं, इसका मतलब ये थोड़ी कि अब ये जो semiconductor बना है उसके अंदर प्योर semiconductor की प्रॉपर्टीज नहीं है, है बिल्कुल है। अब भी देखो जो हमारा मेजोरिटी ऑफ the semiconductor है ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट से ही बना हुआ है। अब भी यहाँ पर ये जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स हैं इनमें थर्मल एबरेशंस हो रही होंगी।
हम लोगों ने इम्प्योरिटी ऐड की है ताकि इसके अंदर एक एडिशनल फैक्टर आ सके। जैसे कि मानो अगर मैं ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट की बात करूं तो यार ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट में मुझे अच्छे से पता है कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर पांच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो देखो एक इलेक्ट्रॉन ये आ गया, इसने कोवेलेंट बॉन्ड में पार्टिसिपेट कर लिया। देखना एक बार, एक इलेक्ट्रॉन ये आ गया, कोवेलेंट बॉन्ड में पार्टिसिपेट कर लिया। एक इलेक्ट्रॉन ये आ गया, कोवेलेंट बॉन्ड में पार्टिसिपेट कर लिया। एक इलेक्ट्रॉन ये आ गया, कोवेलेंट बॉन्ड में पार्टिसिपेट कर लिया। एक इलेक्ट्रॉन ये आ गया, कोवेलेंट बॉन्ड में पार्टिसिपेट कर लिया। लेकिन इसके पास तो एक और इलेक्ट्रॉन है, देखो ना, इसके पास तो एक और इलेक्ट्रॉन है ना, इसके पास तो ये वाला भी इलेक्ट्रॉन है, लेकिन वो तो अपनी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में आ चुका है। तो ऑब्वियस सी बात है ये इलेक्ट्रॉन वो दे देगा। This electron will be very easy to remove, है ना। कि जैसे कि इंट्रिंसिक semiconductor की कंडक्टिविटी क्यों थी, क्योंकि टेम्परेचर की वजह से कुछ बॉन्ड्स ब्रेक हो रहे थे, क्योंकि उनको ब्रेक कर पाना ईजी था। वैसे ही टेम्परेचर के ऊपर इस इलेक्ट्रॉन के पास इनफ एनर्जी रहेगी क्योंकि ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट ऑलरेडी अपनी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में आ चुका है। तो अब ये जो इलेक्ट्रॉन है निकल जाएगा, निकल जाएगा तो ठीक है ना। देखो ना, चार्ज कैरियर प्रोड्यूस हो गया ना। देखो डोपिंग की वजह से we are producing free electrons, है ना। So I can say a free electron is produced, a free electron is produced. तो ये जो मेरे पास फ्री इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हुआ है, ऑब्वियस सी बात है उसकी वजह से कंडक्टिविटी नहीं बढ़ेगी, बढ़ेगी ना, उसकी वजह से कंडक्टिविटी बढ़ेगी। तो देखो मैं कितना कंट्रोल कर पा रही हूँ इस semiconductor को, कि अगर मानो मैं थोड़ी सी इम्प्योरिटी कर दूं तो थोड़ी सी इम्प्योरिटी ऐड कर दूं तो थोड़ी सी कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, ज्यादा इम्प्योरिटी ऐड कर दूं तो ज्यादा कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। तो मैं एक semiconductor की, मैं एक प्योर semiconductor की डोपिंग कर सकती हूँ ऑन the basis of मैं उस प्योर semiconductor का कहाँ पर इस्तेमाल करना चाहती हूँ। अगर मानो मैं कोई ऐसे सर्किट में ऐसे ऐसे सर्किट में इसका इस्तेमाल करना चाहती हूँ जहाँ पर ये बहुत ज़्यादा कंडक्टिविटी दिखाए, तो मैं ज़्यादा डोपिंग कर दूंगी, क्योंकि जितनी ज़्यादा डोपिंग उतनी ज़्यादा कंडक्टिविटी, है ना। बच्चों देखो ना, क्या मैं यहाँ पर इस तरीके से लिख देती हूँ, लिख सकती हूँ कि अगर मानो एक ग्रुप फिफ्टीन का एलिमेंट आता है, ठीक है, वन ग्रुप फिफ्टीन एटम को अगर मैं ऐड करूं तो उसकी वजह से एक फ्री इलेक्ट्रॉन बनता है, है ना। इस तरीके से देखो मेरे पास एक फ्री इलेक्ट्रॉन बनता है, तो मैं जितने सारे ग्रुप फिफ्टीन एटम्स को ऐड करूंगी उतने ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे। That is the reason, यही मैं तुम्हें बोल रही हूँ, हम लोगों को अगर एफिशिएंट होना है, है ना, अगर हम लोगों को साइंटिफिक एडवांसमेंट की टुवर्ड्स जाना है, अगर हमें हमारी ग्रोथ एक्सेलरेट करनी है, we should be able to control the materials that we are using on the basis of how do we want to use it, what properties do we want it to show.
तो तुम देख पा रहे हो कि हम लोग यहाँ पर क्या कर पाएंगे, कंट्रोल कर पाएंगे इस semiconductor की कंडक्टिविटी को। ठीक है, इसके ऊपर वापस आएंगे। उसी तरीके से अब की बार मानो अगर मैं ग्रुप थर्टीन एलिमेंट को ऐड कर दूं, है ना, देखो अब की बार मानो मैं ग्रुप थर्टीन एलिमेंट को ऐड कर दूं, तो अब ये जो मेरे पास ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट थे उसकी तो वैकेंसी पांच की थी, इसकी वैकेंसी तीन की है, मतलब इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो तुम देखो ना, ये वाला इलेक्ट्रॉन कोवलेंट बॉन्डिंग शो कर ली, है ना, एक मेरे पास ये वाला इलेक्ट्रॉन था, कोवलेंट बॉन्डिंग शो कर ली, एक मेरे पास ये वाला इलेक्ट्रॉन था, कोवलेंट बॉन्डिंग शो कर ली, है ना। अब ये बहरूपिया है, तुम देखो ना ये वाले लेटेस्ट स्ट्रक्चर में बहरूपिया है ना। अब इसका जो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में थोड़ी आया है, कहाँ स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में आया है। देखो अगर इसने तीन कोवलेंट बॉन्ड शो कर ली तो अभी तक तो छह हुआ है ना आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, इसको तो दो और चाहिए, लेकिन चौथा बॉन्ड शो करने के लिए इसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो तुम मानोगे ये क्या करता है, चोरी करता है इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन की चोरी करता है। कि मानो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन था, है ना, सराउंडिंग के semiconductor के पास, सराउंडिंग के semiconductor एटम के पास जो इलेक्ट्रॉन था, ये उसको चोरी कर लेगा और उसकी हेल्प से दूसरे semiconductor एटम के साथ बॉन्डिंग शो करेगा। ठीक है, मतलब तुम समझ रहे हो, मानो एक इस तरीके से ये एक कपल है, है ना, इसने इसको ध्यान से देखना, इसने इसको एक ड्रेस गिफ्ट की, दोनों का ब्रेकअप हो गया। अब ये यही ड्रेस पहन के दूसरे लड़के या फिर लड़की के साथ डेट पे चले गई। This is what is happening कि ये जो हमारे पास ग्रुप थर्टीन का एलिमेंट है, है ना, इसको एक और इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो इसने क्या किया, सराउंडिंग के किसी semiconductor एटम से इलेक्ट्रॉन को चोरी कर लिया और अपने साइड वाले semiconductor एटम के साथ बॉन्डिंग शो कर ली। This is what is happening. तो तुम देखो ना, यहाँ पर होल नहीं प्रोड्यूस हो गया। होल का मतलब इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी होती है और कुछ नहीं होता। जैसे हर neet, जैसे कि तुम ये देखो, अगर मैं बोलूं कि भाई तुम्हारे ना पूरे के पूरे इंडिया में पांच मेडिकल सीट हैं, मतलब पांच neet एस्पिरेंट्स की वैकेंसी है जो neet एस्पिरेंट्स भरते हैं, मतलब पांच neet एस्पिरेंट्स अगर यहाँ पर आ जाए तो वो सीट खत्म हो जाएगी। और अगर मानो एक neet एस्पिरेंट अपनी सीट को छोड़ दे तो एक और neet एस्पिरेंट की वैकेंसी क्रिएट हो जाती है। तो जैसे मेडिकल सीट है, एक neet एस्पिरेंट की वैकेंसी है ना, एक मेडिकल सीट की वैकेंसी, उसी तरीके से होल इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी है। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन चला गया ना, तो तुम देखो ना, अगर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन चला गया तो यहाँ पर एक पॉजिटिवली चार्ज्ड होल नहीं प्रोड्यूस होगा। देखो एक पॉजिटिवली चार्ज्ड वैकेंसी नहीं प्रोड्यूस होगी, पॉजिटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन वैकेंसी। बस इसी को मैं नाम दे रही हूँ hole. So I can say a hole is produced.
A hole is produced. नाम में मत फंसना, ठीक है। ये तुम पहली बार नहीं कर रहे हो, ये तुम केमिस्ट्री में बिल्कुल बचपन से करते हुए आए हो। अनायन कटायन कोई भी बच्चा आज की क्लास में पहली बार आके नहीं सीख रहा कि मानो अगर फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास सोडियम है और इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो एक इलेक्ट्रॉन है वो दे देता है, है ना, तो इसके ऊपर भी आता है ना पॉजिटिव चार्ज आता है ना। वैसे मैं यहाँ पर बोल रही हूँ कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ था, अब इलेक्ट्रॉन इसको छोड़ के चला गया। देखो इलेक्ट्रॉन ये वाली जगह को छोड़ के चला गया, तो ऑब्वियस सी बात है जिस जगह को छोड़ के गया है वहां पर इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी क्रिएट हुई है ना। तो बस वही जो इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी उसको मैं एक इंग्लिश का टर्म दे रही हूँ, इंग्लिश में कोई भी बच्चा नहीं फंसेगा। No, having a good English does not mean you understand physics, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा होल है वो प्रोड्यूस हो गया। अभी होल के बारे में और भी बात करेंगे, do not worry at all, but I am hoping that the concept is clear. तो मैं देख पा रही हूँ कि भाई पहले वाले सिनेरियो में ये हो रहा था, अगर मैं एक ग्रुप फिफ्टीन के एटम को ऐड करूँ तो उसकी वजह से एक एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होता है। और हम लोग यहाँ पर ये देख पा रहे हैं कि मानो अगर मैं एक ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट को ऐड करूँ तो जो एक ग्रुप थर्टीन एलिमेंट का एटम है वो एक होल प्रोड्यूस करता है, एक होल प्रोड्यूस करता है। तो ये जो होल है वो भी चार्ज कैरियर्स हैं। देखना एक बार, ये जो हमारे होल्स हैं वो भी चार्ज कैरियर्स हैं। अभी देखो जैसे मानो अगर मैं करंट इलेक्ट्रिसिटी की बात करूं तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में एक ही रीजन होता है कंडक्टिविटी का, जो कि आपके फ्री इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन ये semiconductors में कंडक्टिविटी के दो रीजंस होते हैं, एक तो इलेक्ट्रॉन्स और एक इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी भी, जिसको होल बोला जाता है। तो मैं देख पा रही हूँ कि जब हम लोगों ने ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट को ऐड किया तो जितने ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स को ऐड करूंगे उतने फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होंगे, और उसी तरीके से जितने ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स को ऐड करूंगी उतने ही होल्स प्रोड्यूस होंगे। तो तुम देख पा रहे हो इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक semiconductor semiconductor के कंसेप्ट्स उनके वर्किंग डायग्राम्स में है। किस बच्चे को जो मुझसे पहली बार पढ़ रहा है semiconductors, ये पहली बार समझ आया है इतना अच्छे से कि they visualise कर पा रहे हैं, क्योंकि देखो मैंने स्टेटमेंट्स नहीं लिखे, मैं तो सिर्फ डायग्राम्स की हेल्प से समझा रही हूँ, सिर्फ और सिर्फ डायग्राम्स की हेल्प से, कि यहाँ पर एक ग्रुप फिफ्टीन का एलिमेंट आया, उसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन था, तो वो बहुत ही आ, कम एनर्जी को एब्जॉर्ब करके जिस भी टेम्परेचर के ऊपर semiconductor हो निकल जाएगा, कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। यहाँ पर जो ग्रुप थर्टीन एलिमेंट है इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी क्रिएट करेगा, है ना, होल प्रोड्यूस होगा, होल प्रोड्यूस होगा तो होल भी मेरे पास एक चार्ज कैरियर है, तो यहाँ पर भी कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। तो अब तुम लोगों को सिर्फ इतना समझ आना चाहिए, जैसे कि पहले तुम्हें ये समझ आना चाहिए था कि हम लोग इम्प्योरिटी को ऐड जब भी कर रहे हैं तो कैसे इम्प्योरिटी को ऐड करें कि कंडक्टिविटी बढ़ जाए। अब तुम यहाँ पर देख पा रहे हो कि कंडक्टिविटी बढ़ती कैसे है। तो एन टाइप के semiconductor में कंडक्टिविटी बढ़ती है इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन्स के प्रोड्यूस होने की वजह से, और पी टाइप में सेमी पी टाइप में कंडक्टिविटी बढ़ती है होल के प्रोड्यूस होने की वजह से। तो अभी के लिए ना बच्चों मुझे सिर्फ इतना बताओ, अगर मानो मैं बोलूँ कि भाई what is the reason of conductivity, है ना, क्योंकि बच्चे के दिमाग में हौच पौच हो सकती है। अगर मानो मैं बोलूँ what what is the reason of conductivity, तो प्योर semiconductor में जो कंडक्टिविटी का रीजन है सिर्फ और सिर्फ थर्मल एबरेशन है। सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर की वजह से जो थोड़े से बॉन्ड्स टूट जाते हैं और उसकी वजह से जो कंडक्टिविटी आ जाती है, सिर्फ ये रीजन है। अगर मैं डोप्ड semiconductor की बात करूं, जैसे कि प्योर semiconductor को इंट्रिंसिक semiconductor बोला जाता है और उसी तरीके से जो डोप्ड semiconductor है, है उसको एक्सट्रिंसिक semiconductor बोला जाता है। तो हमने देखा कि भाई ये जो मेरे पास डोप्ड semiconductor है ये भी दो तरीके के हैं ना, देख एक तो हमारे पास एन टाइप आ गया, क्यों इसको एन टाइप बोला जाता है, क्यों पी टाइप बोला जाता है, सब बात करेंगे one step at a time. देखो थियोरेटिकल है अभी तक तो। तो ये जो मेरे पास एन टाइप का semiconductor है ये वो है जिसमें हम लोगों ने ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स ऐड किए थे। तो जो भी है थर्मल एबरेशन तो अब भी हो ही रहा है ना। पानी के अंदर अगर तुम नमक डालोगे तो अभी उस मिक्सचर के अंदर एच टू ओ नहीं है, है? तो अगर तुम प्योर semiconductor के अंदर इम्प्योरिटी ऐड करोगे तो क्या प्योर semiconductor वाली प्रॉपर्टीज चली जाएंगी? नहीं भाई, वो तो रहेंगी ना, वो तो रहेंगी ही रहेंगी। कि देखो यहाँ पर थर्मल एबरेशन तो है ही, ग्रुप फोर जितने भी मेजोरिटी के एलिमेंट्स है वो तो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स ही है ना, तो थर्मल एबरेशन तो अब भी हो ही रहा है। बात बस ये है कि अब हम लोगों ने एक एडिशनल रीजन क्रिएट कर दिया यहाँ पर कंडक्टिविटी के होने का। यहाँ पर एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो गए, एक्स्ट्रा सॉरी एक तो यहाँ पर जो दूसरा मेरे पास रीजन है वो आ गया डोपिंग। दूसरा रीजन मेरे पास क्या आ गया, डोपिंग। एक जिसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, ध्यान से देखना, जिसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, और एक जिसके अंदर एक्स्ट्रा होल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो तुम देखो ना यार, थर्मल एबरेशन की वजह से जितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उतने ही होल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। डोपिंग की वजह से यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो फिर ये ऑब्वियस सी बात होगी कि यहाँ पर ये जो semiconductor है इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स का काउंट बहुत ज्यादा होगा होल से, तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है ना, इसीलिए इसको एन टाइप बोला जाता है। कि थर्मल एबरेशन में देखो बच्चों, thermal aberration we already had a discussion on कि थर्मल एबरेशन का मतलब टेम्परेचर की वजह से कुछ बॉन्ड्स टूट जाए। मानो ये बॉन्ड अगर टूट गया तो ये इलेक्ट्रॉन चला गया, ये इलेक्ट्रॉन चला गया, तो देखो एक बॉन्ड टूटा तो दो इलेक्ट्रॉन गए, दो इलेक्ट्रॉन गए तो दो इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी भी क्रिएट हुई। सो, एक बॉन्ड टूटने की वजह से दो इलेक्ट्रॉन्स, दो इलेक्ट्रॉन, दो होल्स। तो I can say ना थर्मल एबरेशन की वजह से चार्ज नहीं प्रोड्यूस हो रहा, थर्मल एबरेशन की वजह से जितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हुए हैं उतने होल्स भी प्रोड्यूस हुए हैं।
है ना। देखो ना, थर्मल एबरेशन की वजह से I can say कि भाई जितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हुए हैं उतने होल्स भी प्रोड्यूस हुए हैं। अलग चीज सिर्फ ये हुई है कि जब हम लोगों ने ग्रुप फिफ्टीन के एलिमेंट को ऐड किया है तो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, और जब हम लोगों ने ग्रुप थर्टीन एलिमेंट को ऐड किया है तब हमारे पास एक्स्ट्रा होल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, है ना। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब हम लोग ग्रुप फिफ्टीन के एलिमेंट को ऐड करते हैं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का काउंट बढ़ गया, नंबर का नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का काउंट बढ़ा है। इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, that is the reason उसको एन टाइप semiconductor बोला जाता है। अब मैं तुम्हें बता रही हूँ एन टाइप और पी टाइप क्यों बोला जाता है। I am clearing out the terminologies. Why why N type? हम जब ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स को ऐड करें उसको एन टाइप क्यों नहीं बोल रहे, कुछ तो रीजन होगा। तो रीजन यही है कि ग्रुप कि जब हम ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट को ऐड कर रहे हैं एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होते हैं। ये जो एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, ऑब्वियसली बात है कि अभी इसकी वजह से क्या हुआ, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ गए और नंबर ऑफ होल्स कम हो गए। तो I can say यहाँ पर जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है। मानते हैं सब बच्चे कि यहाँ पर अगर मानो मैं एन टाइप semiconductor की बात करूं तो यहाँ पर जो मेरे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है काफी ज्यादा है नंबर ऑफ होल्स से। That is the reason बच्चों ये जो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, that is the reason ये जो मेरे पास इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स बोला जाएगा। कि भाई दोनों तरीके के चार्ज कैरियर्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी है होल्स भी है, बस यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, तो यहाँ पर इनको मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स बोला जाएगा। और उसी तरीके से ये जो मेरे पास होल्स हैं इनको माइनॉरिटी चार्ज कैरियर बोला जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको माइनॉरिटी चार्ज कैरियर बोला जाएगा, है ना। वैसे मानो अगर बच्चों मैं उसकी बात करूं जब हम लोगों ने ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट को ऐड किया था तो हमने देखा यार व्हाटएवर ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स तो है, मतलब मेजॉरिटी जो बेस है वो तो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स का ही है ना, तो थर्मल एबरेशन तो हो ही रही है, इलेक्ट्रॉन होल प्रोड्यूस हो रहे हैं, सेम प्रोड्यूस हो रहे हैं। अब ग्रुप थर्टीन एलिमेंट के होने की वजह से एक्स्ट्रा होल्स प्रोड्यूस हो गए, देखो एक्स्ट्रा होल्स मेरे पास यहाँ पर प्रोड्यूस हो गए, तो ये फिर जायज सी बात है ना, देखो ना ये फिर जायज सी बात है कि यहाँ पर जो मेरे पास नंबर ऑफ होल्स हैं वो काफी ज्यादा हो जाएंगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से। That is the reason इसको पी टाइप बोला जाता है। समझे कि इसको क्यों पी टाइप बोला जाता है? इसको पी टाइप इसीलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर जो नंबर ऑफ होल्स हैं वो ज्यादा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, है ना। मतलब जो मेरे पास होल्स हैं जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है वो मेरे पास हो गए मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स, देखिएगा वो मेरे पास हो गए मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स, और उसी तरीके से जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो मेरे पास हो गए माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स। तो अभी तुम्हें ये समझना चाहिए कि इनको जो एन टाइप या फिर पी टाइप का नाम दिया है वो सिर्फ और सिर्फ इस बेसिस के ऊपर है कि उसके अंदर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स के ऊपर कितना चार्ज, कैसा चार्ज है। तो टर्मिनोलॉजीज फटाफट से क्लियर कर देती हूँ। प्योर semiconductor को इंट्रिंसिक semiconductor बोला जाता है, जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स का बना हुआ है। जब भी आप इम्प्योरिटी को ऐड कर दोगे फिर उसका एक कॉमन टर्म, जैसे कि मैं तुम सबको neet एस्पिरेंट्स बोल सकती हूँ, भले मधु अलग है, भले कंचन अलग है, है ना, भले गुरजोत अलग है, कृष्णा अलग है, है ना, भले अखिलेश अलग है, लेकिन मैं तुम लोगों को एक कॉमन अम्ब्रेला टर्म दे सकती हूँ neet एस्पिरेंट। वैसे ही जैसे तुम लोग semiconductor के अंदर प्योर semiconductor में डोपिंग कर देते हो तो एक कॉमन अम्ब्रेला टर्म बन जाता है इंट्रिंसिक semiconductor, है ना। फिर हमने देखा कि सॉरी कॉमन अम्ब्रेला टर्म बन जाता है एक्सट्रिंसिक semiconductor, जो दो तरीके से बन सकता है। एक वो जब हम लोग ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट्स को ऐड करें, है ना, और मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स वहां पर होल्स हो जाएं, जिनको हम लोगों ने एक स्पेसिफिक नाम दे दिया, पी टाइप बोलेंगे आगे से तुम्हें। और उसी तरीके से जब हम लोग ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट को ऐड करें, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हमारे इलेक्ट्रॉन्स हो जाए, तो उसको हम लोग एन टाइप बोलेंगे, है ना। अब मैं यहाँ पर ना बच्चों तुम लोगों से दो तीन क्वेश्चंस पूछना चाहूंगी। सबसे पहला क्वेश्चन ये है, तुम लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, क्या थर्मल एबरेशन की वजह से एक semiconductor के ऊपर चार्ज आएगा? semiconductor के एटम के ऊपर नहीं बोल रही हूँ, पूरा का पूरा जो मेरा semiconductor ब्लॉक है अभी मैं उसके बारे में बात कर रही हूँ कि क्या डोपिंग की वजह से आप एक semiconductor ब्लॉक के ऊपर चार्ज को लेके आ पाएंगे? बताएं, थोड़ा सा सोचें और बताएं। Will you ever be able to do it? That pure semiconductor की मैं बात कर रही हूँ। प्योर semiconductor में जो थर्मल एबरेशन होती है, क्या उसकी वजह से क्या ये बिल्कुल भी पॉसिबल है कि जो हमारा semiconductor है उसके ऊपर चार्ज आ जाए? देखें जरा सा कमेंट सेक्शन में तुम लोग क्या बोल रहे हो। नहीं, वेरी गुड वेरी गुड बच्चों, है ना, बहुत अच्छे। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि भाई कैसे चार्ज आएगा। हमने देख लो देख तो लिया कि ये जो हमारा थर्मल एबरेशन है, तो थर्मल एबरेशन में जितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उतने होल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो चार्ज क्यों आएगा? So I can say it does not bring it does not bring any net charge any net charge to the semiconductor to the semiconductor. Second question, doping की वजह से आएगा?
अब ये बताओ, थर्मल एबरेशन की वजह से तो जान लिया कि भाई थर्मल एबरेशन की वजह से तो हमारा जो semiconductor का ब्लॉक है उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं आ रहा है। Now it is about the doping. क्या डोपिंग की वजह से आता है? सोचना एक बार, सोचो। नेट चार्ज, नेट चार्ज, मैं एक एटम के ऊपर चार्ज की बात नहीं कर रही हूँ, semiconductor के ब्लॉक के ऊपर क्या नेट चार्ज आएगा? The answer is no. बच्चों, ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट ने इलेक्ट्रॉन दे दिया, तो अगर इलेक्ट्रॉन दे दिया तो ये भी तो पॉजिटिव चार्ज, इसके ऊपर भी तो पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। तो मानो अगर फॉर एग्जांपल मैं एक ग्रुप फिफ्टीन के एलिमेंट को ऐड करती हूँ तो उसकी वजह से एक इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस हो गया, मतलब उसकी उसकी वजह से इतना चार्ज आ गया उस इलेक्ट्रॉन की वजह से, तो ये semiconductor का जो एटम है उसके ऊपर भी तो इतना चार्ज आ रहा है। देखो क्यों, देखो क्यों, मैं ये थोड़ी पूछ रही हूँ इसके ऊपर कितना चार्ज आएगा, मैं ये थोड़ी पूछ रही हूँ what is the what is the charge on the charge carriers produced due to the doping. Listen to my question carefully. क्या आपके semiconductor एटम के ऊपर, सॉरी, क्या जो आपका semiconductor है ये, तो क्या इस semiconductor के ऊपर चार्ज आ रहा है? तो कहाँ आ रहा है भाई semiconductor के ऊपर चार्ज? ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट को जब मैं ऐड करूं तो देखो अगर ये एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है जो नेगेटिव चार्ज का है तो इसके ऊपर खुद भी तो पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। और उसी तरीके से मानो ये जो ग्रुप थर्टीन एलिमेंट है, अगर इसने इलेक्ट्रॉन लिया है और इलेक्ट्रॉन को लेने की वजह से यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आया है तो इन भैया के ऊपर भी तो नेगेटिव चार्ज आया है। That is the reason that the electrical neutrality is always balanced during the doping. इसको देखो इंग्लिश में कैसे बोलते हैं, इसको इंग्लिश में ये बोलते हैं that the electrical neutrality, electrical neutrality, electrical neutrality will be maintained during doping, will be maintained during doping. ठीक है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं की है मैंने। तुम्हारे जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स या फिर फ्री होल्स प्रोड्यूस कर रहे हैं semiconductor के ब्लॉक को थोड़ी छोड़ के जा रहे हैं कि वो हवा में चले गए, भाई उसके अंदर ही तो है, उसके अंदर ही तो है। देखो ना, this is very similar to the induction of charges. I am not very sure किसी बच्चे को इंडक्शन ऑफ the charges पता है कि नहीं, लेकिन मानो अगर ये मेरे पास इस तरीके से कंडक्टर हो और कंडक्टर की साइड में ऐसे मैं एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड ले आऊँ, टच ना करूँ, तो थोड़े थोड़े ऐसे इलेक्ट्रॉन्स हैं जो ऐसे मूव करेंगे, जिसकी वजह से यहाँ पर छोटा सा नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और उसी तरीके से यहाँ पर छोटा सा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। लेकिन है तो न्यूट्रल अब भी ना, ये अब भी न्यूट्रल ही तो है।
ये जो इलेक्ट्रॉन्स है इसको छोड़ के थोड़ी गए हैं कि इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया है, अब भी न्यूट्रल ही तो है। So same thing is happening here. अगर ये ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो semiconductor को ही तो दे रहा है, और जितने इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है, जितना एक्स्ट्रा नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस कर रहा है, इनके ऊपर उतना ही तो पॉजिटिव चार्ज भी आ रहा है। वैसे ही अगर मानो ये इलेक्ट्रॉन्स ले रहा है तो इस semiconductor ब्लॉक के अंदर से ही तो ले रहा है, और जितने भी इलेक्ट्रॉन्स ले रहा है, मतलब जितना भी पॉजिटिव चार्ज प्रोड्यूस कर रहा है, उतना खुद भी तो नेगेटिव चार्ज ले रहा है। That is the reason the electrical neutrality, it is going to be maintained during the doping. And this is also the reason कि जो हमारे पास ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट है ना, इनको डोनर एटम्स बोला जाता है। देखना, ये मेरे पास डोनर एटम्स हो गए। डोनर एटम्स क्यों बोला जाता है? क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये जो है इलेक्ट्रॉन्स को देते हैं, और यहाँ पर इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है। ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स में dopant atoms are going to be number one dopant, they are going to be donor atoms, number two they are going to be positively charged. और उसी तरीके से अगर मानो मैं पी टाइप की बात करूं तो इनको एक्सेप्टर एटम्स बोला जाता है। देखना, इनको एक्सेप्टर एटम्स बोला जाता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करते हैं और इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, so they are going to be negatively charged. तो कितनी सारी चीज़ें हैं, बच्चा कंफ्यूज हो सकता है, इसीलिए मैं बार बार इन इन सारी चीज़ों को रिपीट करती हूँ। इसलिए मैंने बोला आज की जो क्लास है तीन से चार घंटों की होगी। तुम्हारे फिजिक्स का, फिजिक्स में अगर तीन चार चैप्टर्स हैं जो सबसे बड़े हैं, है ना, जो सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, उनमें से एक ये है। मैंने लॉन्च के दौरान भी बोला था कि कुछ ऐसे चैप्टर्स होंगे जिनको मैं नहीं करा सकती तीन और दो और आधे घंटे में, चाहे मैं उसको कितना भी टू the point, कितना भी प्रिसाइज रख लूँ। आपको रिपीट करना पड़ता है। कैसे, मतलब बच्चे के दिमाग से जाएगा अगर ये रिपीटेशन ना हो। So if I ask you कि कौन से semiconductor में, चलो एक क्विज करते हैं बच्चों, हाँ जी, let us do a quiz. सब बच्चे एक बार लाइक कर देंगे सेशन को। देखो तुम्हारे इतनी इतनी मेहनत कर रही हूँ तुम लोगों के लिए, है ना, किस तरीके से डायग्राम्स की हेल्प से समझा रही हूँ। सब बच्चे सेशन को लाइक करेंगे। अब एक क्विज कंडक्ट करते हैं, तुम लोग कमेंट सेक्शन में पार्टिसिपेट करोगे। एन टाइप होगा तो एन लिखोगे, पी टाइप होगा तो पी लिखोगे, ठीक है। बोथ होगा तो बोथ लिखोगे, नन ऑफ the above होगा तो नोटा लिखोगे, एन ओ टी ए, ठीक है। So I have a few questions for you. Number one, which type of semiconductor out of them is electrically neutral? फटाफट से, which type of semiconductor out of both of them is electrically neutral? Five, four, three, two, जल्दी से सब बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे। Two, one, yes, both of them are going to be electrically neutral. दोनों में दो ही तो चीजें हो रही है, एक थर्मल एबरेशन जो कभी चार्ज नहीं लेके आता, फिर हम लोगों ने देख लिया डोपिंग की वजह से भी चार्ज नहीं आता, तो दोनों इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हैं। Number two question, in which type of semiconductor the majority charge carriers are positively charged?
In which type of semiconductor the majority charge carriers are going to be positively charged? Five, four, three, two, one. P type. इसीलिए तो P नाम है। अगर आप क्लास में बीच में आए हैं तो मैं फिर आपके नॉलेज की जिम्मेदारी नहीं ले सकती, लेकिन अगर तुम क्लास में मेरे साथ बैठे हुए तो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है कि इसको P नाम या फिर इसको N नाम क्यों दिया गया है, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स। तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स यहाँ पर होल्स होते हैं जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। Third question, in which type of semiconductor electrons are present? पूरा कंसेप्चुअल है ये। In which type of semiconductor electrons are present? Third question, फटाफट से। बोथ। क्या कर रहे हो बच्चों, यही गलती करोगे। There is a reason मैं तुमसे ये क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, एग्जामिनर ऐसे ही फंसाता है। और यहाँ पर फंसाना बड़ा ईजी है, इलेक्ट्रॉन्स तो दोनों में है ना देवियों और सज्जनों, इलेक्ट्रॉन्स तो दोनों में है। थर्मल एबरेशन तो यहाँ पर भी हो रही है, थर्मल एबरेशन तो दूसरी साइड भी हो रही है। इलेक्ट्रॉन्स और होल्स तो दोनों जगह है ना, यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर भी होल है, यहाँ पर भी होल है। फर्क बस इतना यहाँ पर ये है कि यहाँ पर और एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स है, फर्क बस यहाँ पर ये है यहाँ पर और एक्स्ट्रा होल्स है। इलेक्ट्रॉन्स और होल्स तो दोनों साइड है, ऐसे फंसोगे neet के एग्जाम में, ठीक है। अब मुझे फिर यहाँ पर चौथा क्वेश्चन ये बताओ, in what type of semiconductor the dopant atoms are donor atoms? हाँ जी बताइए, in what type of semiconductor the dopant atoms are donor atoms? Donor atoms, फटाफट से। Very good. Donor atoms का मतलब इलेक्ट्रॉन को देने वाले, तो ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट देता है ना इलेक्ट्रॉन को, है ना, तो group fifteen element N type आ गया, so the answer is going to be N. जैसे कि इसके ऊपर ना दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराऊं, देखो ये दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है। तो मैं बोला था कि पी टाइप semiconductor के लिए कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है। मैं ऐसे ही थोड़ी, मैंने तुम्हें बोला था कि ये एक ऐसा चैप्टर है जहाँ से मार्क्स को ग्रैब करना बहुत ज़्यादा ईजी है, बस तुम्हें वो सिंगल इन्वेस्टमेंट देनी पड़ेगी ऐसी क्लास की, इस पर्टिकुलर सिंगल शॉट सेशन की। इस सेशन में मैं इसी कला से पढ़ा रही हूँ कि तुम्हारा एक भी क्वेश्चन ऐसा ना जाए कि जो तुमसे सॉल्व ना हो। ये देखो, तो पी टाइप semiconductor में electrons are are the majority charge carriers, ये पहले गलत हो गया।
इलेक्ट्रॉन्स are majority, ये दोबारा से गलत हो गया है ना। Holes are the majority charge carriers, ये भी ठीक है। Holes are the majority charge carriers, ये भी ठीक है। अगला देखते हैं, तो इन्होंने बोला कि यहाँ पर जो डोपेंट एटम्स हैं वो ट्राइवेलेंट है, तीन की वैलेंसी है। हाँ ठीक है, तुम देखो ना पी टाइप का semiconductor का मतलब क्या, हम लोगों ने ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स को ऐड किया ना, तो ये ट्राइवेलेंट ही है, है ना। तो option number C gives me the correct option. Next के ऊपर चलना, ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो दो हज़ार तेरह का क्वेश्चन है, जो इक्कीस बाईस तेईस में क्वेश्चन आए थे वो तो मैं लेके भी नहीं आ पाई हूँ, उनको हम लोग निपटाएंगे और हमारे तीन बजे वाले प्रैक्टिस सेशन में। मैं तुम्हें बस बताना चाहती हूँ neet का लेवल देख लो, यहाँ से कुछ डिफिकल्ट नहीं बनता। तुम्हें बोला हुआ है कि जो एन टाइप का semiconductor है उसके लिए कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है एन टाइप के semiconductor के लिए। So hole majority minority charge carriers है, ये तो सही है, और इसके अंदर जो पेंटावेलेंट एटम्स है वो डोपेंट एटम्स है, ये भी सही है। एन टाइप के semiconductor में हम क्या करते हैं, ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स को ऐड करते हैं, जो एक्स्ट्रा होल्स क्रिएट करेंगे, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। Because electrons produce किया है डोनर एटम ने, डोपेंट एटम ने, तो उसको डोनर एटम बोला जाता है। इलेक्ट्रॉन दे दिए तो ऑब्वियसली बात है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। Option number A gives you the correct option. अब मुझे बताओ, is everything crystal clear to each and every one? ये हो गया हमारा पहला मेजर टॉपिक जिसके अंदर हम लोग इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक semiconductor को समझते हैं, जिसमें हम लोग पी टाइप और एन टाइप semiconductor को समझते हैं। क्योंकि अगर तुम्हें ये नहीं समझ आया ना, तुम्हें कभी डायोड नहीं समझ आएगा, कभी भी तुम लोगों को working of the P N junction नहीं समझ आएगा। Maybe you will be able to solve the questions of diode in a circuit, क्योंकि वो करंट इलेक्ट्रिसिटी है। लेकिन अगर एक भी ऐसा कंसेप्चुअल क्वेश्चन आ गया जो डायोड की डायोड के फंक्शनिंग के ऊपर बेस्ड है, पी एन जंक्शन की फंक्शनिंग के ऊपर बेस्ड है, पी एन जंक्शन की मेकिंग के ऊपर बेस्ड है, ब्रेकडाउन के ऊपर बेस्ड है, तुमसे नहीं होगा। लेकिन अब I believe कि तुम लोगों को क्रिस्टल क्लियर हो चुका है। तो ये अभी हम लोगों ने एक मेजर चंक खत्म कर दिया कि भाई now we know अब पी टाइप क्या है, एन टाइप क्या है, अब हमें पता है। तो अब हम जरा सा डायोड्स के ऊपर आते हैं। तो तुम देख पा रहे हो कहानी कि पहले साइंटिस्ट को ये चुल हुई कि यार आ, मुझे ना साइंटिस्ट को ऐसे चुल हुई कि यार conductors and insulators are not enough, हमें एक ऐसी चीज़ चाहिए जो कितना कंडक्टिंग है वो भी हम डिसाइड करें, या फिर जिसकी कंडक्टिविटी को हम कंट्रोल कर सकें। कंट्रोल कैसे कर सकें, टेम्परेचर से भी कंट्रोल कर सकें, इम्प्योरिटी को ऐड करके भी कंट्रोल कर सकें। तो हमने देखा कि ऐसे तो दो तरीके के semiconductor, तीन तरीके के semiconductor बन जाते हैं। एक तो हो गए हमारे प्योर semiconductor जिनको इंट्रिंसिक बोला जाता है, एक हो गए हमारे इम्प्योर semiconductor जिसके अंदर एन टाइप भी आता है और पी टाइप भी आता है। अब फिर बाद में साइंटिस्ट को ये चलो कि चलो यार ये सारी चीज़ें तो हम लोगों ने जान ली, now let us see what is going to happen अगर मैं पी टाइप के semiconductor को एन टाइप के semiconductor के साइड में इस तरीके से रख दूं, है ना। तो बस ये जो हमारा इन दोनों ये करने से जो चीज़ बनती है बस उसी को डायोड बोला जाता है, है ना। जैसे कि मैंने तुम्हें बोला कि भाई अगर ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट के अंदर अगर मैं इम्प्योरिटी ऐड कर दूं, उसको नाम दे दिया मैंने एक्सट्रिंसिक। उसी तरीके से मैं बोल रही हूँ अगर पी टाइप और एन टाइप को मैं एक साथ ले आऊँ तो उसको मैंने नाम दे दिया डायोड। तो सबसे पहले देखते हैं कि यार जब हम लोग इस तरीके से दोनों दोनों वेफर्स को ऐसे एक साथ रखते हैं, so what is going to happen. तो देखो बड़ा लॉजिकल है, स्टेटमेंट से मैंने कभी ये टॉपिक नहीं पढ़ाया है, ना मैं कभी पढ़ाऊंगी, and that is the reason बच्चों के दिमाग में जाके चिपकता है ये, क्योंकि कुछ रटने वाला नहीं है। तुम एक रफ डायग्राम बनाओगे ना तुम्हें भी पता लग जाएगा, कोई भी चीज़ मुंह जुबानी नहीं याद होनी चाहिए, आंसर तक पहुंचना आना चाहिए। तो देखना, अब एक बात बताओ, यहाँ पर खूब सारे इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर खूब सारे होल्स हैं, यहाँ पर खूब सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर डिफ्यूजन होगा ना। Is it not obvious कि मानो अगर मैं इस तरीके से दो गैस के चेम्बर्स लूँ, यहाँ पर नाइट्रोजन को भर दूँ, यहाँ पर ऑक्सीजन को भर दूँ और दोनों को कनेक्ट कर दूँ, तो ऑब्वियस सी बात है जो नाइट्रोजन गैस है ऐसे मूव करेगी, जो ऑक्सीजन गैस है ऐसे मूव करेगी। तो जो इस तरीके से कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की वजह से जो मूवमेंट होती है उसको डिफ्यूजन बोला जाता है, चाहे वो गैस मॉलिक्यूल्स की डिफ्यूजन हो, वो चाहे लिक्विड मॉलिक्यूल्स की डिफ्यूजन हो, या फिर वो इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स की डिफ्यूजन हो। तो ऑब्वियस सी बात है अगर मैं पी टाइप के और एन टाइप के semiconductor को एक साथ लेके आती हूँ तो इसमें कोई दो राही बात नहीं है कि जो इलेक्ट्रॉन्स है वो ऐसे मोशन शो करेंगे और जो होल्स हैं ऐसे मोशन शो करेंगे, है ना। इसको डिफ्यूजन करंट बोला जाता है, डिफ्यूजन की वजह से इसको डिफ्यूजन बोला जाता है, और डिफ्यूजन की वजह से जो करंट आता है इसी को डिफ्यूजन करंट का नाम दिया गया है। तो मैं बोल रही हूँ कभी भी मुंह जुबानी नहीं याद होना चाहिए कि डिफ्यूजन करंट की डायरेक्शन क्या है, बस डिफ्यूजन करंट का डेफिनेशन मुंह जुबानी होना चाहिए। डिफ्यूजन का मतलब कि जो होल्स हैं, मानो ये पी टाइप है एन टाइप है, जो होल्स हैं ऐसे गए हैं, इलेक्ट्रॉन्स हैं ऐसे गए हैं, बस इतना पता होना चाहिए। डायरेक्शन देख लो, पॉजिटिव चार्ज अगर ऐसे मूव कर रहा है तो उसकी वजह से भी करंट की ये डायरेक्शन है, है ना, और उसी तरीके से नेगेटिव चार्ज अगर ऐसे मूव कर रहे हैं उसकी वजह से भी करंट की ये डायरेक्शन है। तो डिफ्यूजन करंट की अगर मैं तुमसे डायरेक्शन पूछती हूँ तो तुम देख पा रहे हो कि वो पी से लेके एन तक जा रहा है, कभी भी मुंह जुबानी याद नहीं होना चाहिए। तो ये मेरे पास आ गया डिफ्यूजन करंट। तो हमने देखा कि सबसे पहले इन दोनों वेफर्स को एक साथ लेके आऊँ तो ऐसे डिफ्यूजन होती है, इलेक्ट्रॉन्स ऐसे जाते हैं और होल्स ऐसे जाते हैं। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि यहाँ से मानो अगर इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं, इसका मतलब जो मेरे पास ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स हैं उन्होंने इलेक्ट्रॉन्स दिए है ना, तो उन्होंने इलेक्ट्रॉन दे दिया और फिर यहाँ पर आ गए उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज। और उसी तरीके से मानो अगर होल्स ऐसे जा रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स की वजह से होल्स ऐसे जा रहे हैं ना, होल्स ऐसे गए हैं, इसका मतलब क्या है इन्होंने इलेक्ट्रॉन को ऐसे एक्सेप्ट किया है, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया और होल्स इस डायरेक्शन में मूव करने लग गए। तो मैं बोल रही हूँ तो यहाँ पर फिर टाइम के साथ एक लेयर नहीं बन जाएगी कि टाइम के साथ यहाँ पर एक ऐसी लेयर बन जाएगी ग्रुप थर्टीन एलिमेंट्स की जो नेगेटिवली चार्ज हैं, और उसी तरीके से यहाँ पर लेयर बन जाएगी ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स की जो पॉजिटिवली चार्ज हैं। थोड़ा सा सोचो ना, इसी को डिप्लीशन रीजन बोला जाता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। मैं तो देखो मैं तो स्टेटमेंट्स में जा ही नहीं रही हूँ क्योंकि मेरा काम तुम लोगों को तुम लोगों को फिजिक्स के प्यार में डलवाना है, ना कि तुम फिजिक्स से डर जाओ ये करना। तो बस यही जो रीजन है यही डिप्लीशन रीजन है कि भाई जब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स ऐसे गए और बहुत सारे होल्स ऐसे गए तो ऑब्वियसली बात है अपने डोपेंट एटम्स छोड़ के गए ना। तो अगर इलेक्ट्रॉन ऐसा ऐसे गया है तो ऑब्वियसली बात है नेगेटिवली चार्ज्ड डोपेंट एटम्स छोड़ के गया है। ये देखो ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट्स के डोपेंट एटम्स जो इस तरीके से नेगेटिवली चार्ज हैं, नेगेटिवली नहीं इस तरीके से पॉजिटिवली चार्ज हैं। और उसी तरीके से मानो अगर होल्स इस डायरेक्शन में गए हैं, होल्स के ऊपर मैं बहुत ही डिटेल डिस्कशन करूंगी, एक बार मैं तुम लोगों को ये करवा देती हूँ work making of a diode, है ना। फिर उसी तरीके से अगर मानो मेरे पास जो होल्स uh, हैं वो इस डायरेक्शन में गए हैं, होल्स इस डायरेक्शन में गए मतलब अगर इलेक्ट्रॉन्स इस डायरेक्शन में एक्सेप्ट हुए है ना, ये कंसेप्ट मैं तुम्हारा क्लियर करूंगी, don't worry at all. अभी के लिए मानो कि होल्स इस डायरेक्शन में गए हैं तो ऑब्वियस सी बात है अगर होल्स इस डायरेक्शन में गए हैं तो ये जो हमारे ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट्स हैं, है ना, तो उनके ऊपर इस तरीके से नेगेटिव चार्ज आया है। देखो तो बस यही जो रीजन है, इस रीजन को नाम दे दिया डिप्लीशन रीजन, कि भाई डिप्लीशन रीजन बेसिकली वो वाला रीजन है जिसके अंदर इमोबाइल डोपेंट एटम्स हैं। देखना ये इमोबाइल है, बड़े बड़े एटम्स है ना, ये नहीं मूव करेंगे कभी भी। ये मत समझना कि कंडक्टिविटी इसीलिए है क्योंकि सिलिकॉन एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक जा रहा है, या फिर तुम्हारा ग्रुप फिफ्टीन का एलिमेंट एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक जा रहा है, नहीं भैया, है ना। ये जो हमारे ग्रुप, ये जो हमारे डोपेंट एटम्स हैं, ये जो हमारे semiconductor के एटम्स हैं, they are immobile, they are not moving, they are producing charge carriers that move, है ना। तो I can say कि ये मेरे पास एक ऐसा रीजन है जिसके अंदर इमोबाइल डोपेंट एटम्स हैं और जिसके अंदर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स नहीं है। तुम देखो ना यहाँ पर ये क्यों नेगेटिव चार्ज आया है, क्योंकि होल्स चले गए हैं, तो पी टाइप का जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर था होल यहाँ से जा चुका है, तो I can say ये वाले रीजन में अब होल नहीं है। उसी तरीके से यहाँ पर पॉजिटिवली चार्ज्ड डोपेंट एटम्स हैं, क्यों है? क्योंकि इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स दे दिए हैं, तो ऑब्वियसली बात है ये एन टाइप का वो वाला रीजन है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। सो I can say कि भाई ये मेरे पास डिप्लीशन रीजन या फिर जिसको बैरियर रीजन भी बोला जाता है, इसके अंदर इमोबाइल डोपेंट एटम्स होंगे, लेकिन इसके अंदर कोई भी मेजॉरिटी चार्ज कैरियर नहीं होगा, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर बिल्कुल भी नहीं होगा। तो डिफ्यूजन हुई कि जो इलेक्ट्रॉन्स है एन से लेके पी तक गए, जो मेरे पास होल्स हैं पी से लेके एन तक गए, जिसकी वजह से पी, जहां पर पी और एन इस तरीके से एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आ रहे हैं, एक लेयर बन गई नेगेटिवली चार्ज डोपेंट एटम्स की ग्रुप फिफ्टीन की साइड पे, पॉजिटिवली चार्ज डोपेंट एटम्स की हमारे एन की साइड पे। इस रीजन को हम लोगों ने बोल दिया बैरियर रीजन या फिर डिप्लीशन रीजन। और तुम देखो ना, अगर मैं बोलूँ कि भाई यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आया है, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आया है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी आएगी ना भैया।
इलेक्ट्रिक फील्ड भी तो आएगी ना, पॉजिटिव से लेके नेगेटिव तक इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं जाती, तो ये देखो इलेक्ट्रिक फील्ड आई। तो नाम में कभी मत फंसना, ऑब्वियस सी बात है, अगर आप किसी भी चीज़ को डिस्क्राइब कर रहे हैं तो आप उसको नाम देंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने बस इस रीजन को नाम दे दिया डिप्लीशन रीजन, और ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है ना, इसको हम लोगों ने बोल दिया बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड। तो अगर मानो मैं तुमसे पूछूं कि भाई बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है, मैं तो बोल ही नहीं रही, तुम लोगों को मुंह जुबानी पता होना चाहिए, कंसेप्ट के ऊपर हो संजना। हाँ जी, तुम्हें कभी पता ही नहीं होनी चाहिए बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है, मुंह जुबानी बनाओ कि भाई ये मेरे पास पी था, ये मेरे पास एन था, इलेक्ट्रॉन्स ऐसे चले गए तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर पॉजिटिवली चार्ज डोपेंट एटम छोड़ के चले गए, होल्स ऐसे चले गए तो नेगेटिवली चार्ज डोपेंट एटम छोड़ के चले गए, तो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है ये। तो ये मेरे पास आ गया इस तरीके से बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड। अब देखो नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पर ये आता है कि दी इसको बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों बोला, या फिर ये वाले रीजन को आप बैरियर रीजन क्यों बोल रहे हो, क्योंकि बैरियर का मतलब होता है किसी चीज में रुकावट प्रोड्यूस करना। For example distractions are a barrier in your NEET preparation, कि आपकी neet प्रिपरेशन को एफिशिएंट बनाने में जो बैरियर की तरह काम करते हैं, जो रुकावट की तरह काम करते हैं, वो आपके डिस्ट्रैक्शंस हैं। तो फिर बाद में एक क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में आना चाहिए, बैरियर क्यों बोला? डिप्लीशन समझ आता है कि this region is depleted of the majority charge carriers, कि यहाँ पर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स नहीं है, तो हमें डिप्लीशन समझ आता है। तो अब मैं तुम्हें बताती हूँ बैरियर इसको इसीलिए बोला जाता है क्योंकि डिफ्यूजन नहीं होने देगा। बच्चों सोचो ना, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है तो वो तो ये चाहेगा ना कि पॉजिटिव चार्ज इस डायरेक्शन में मूव करे और नेगेटिव चार्ज इस डायरेक्शन में मूव करे, ये तो हमारी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है। वो ये क्यों चाहेगा कि होल जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है वो ऐसे मूव करे, या फिर इलेक्ट्रॉन जिसके ऊपर जो नेगेटिव चार्ज है वो ऐसे मूव करे। तो ये जो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर आया है, इसको इसलिए बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड बोला जाता है because ये डिफ्यूजन को रेजिस्ट करता है। So I can say that the diffusion और the diffusion current is resisted, it is resisted by the barrier electric field. ठीक है, बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड बोल रहा है कि भाई मैं इस डायरेक्शन में हूँ, क्या मतलब जो होल है मेरे अगेंस्ट चला जाएगा, है ना। ये बोलेगा ना कि यार मैं तो इस डायरेक्शन में हूँ, क्या मतलब है कि एक पॉजिटिव चार्ज मुझसे ऑपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा, मैं तो नहीं जाने दूंगा। क्या मतलब जो एक नेगेटिव चार्ज है मेरी डायरेक्शन में चला जाएगा, मैं तो नहीं जाने दूंगा। तो इसने क्या किया, इसने डिफ्यूजन करंट को रेजिस्ट किया। तो ऑब्वियस सी बात है, तुम देख पा रहे हो अगर ये बैरियर रीजन आ जाती है तो इसकी वजह से डिफ्यूजन करंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब पता है मेरे नोट्स में और एन सी ई आर टी में फ़र्क कितना है, वहाँ पर सिर्फ स्टेटमेंट्स हैं और मेरी क्लास में देख लो सिर्फ डायग्राम्स हैं। That is the only difference कि तुम्हें मेरे नोट्स को देख के घबराहट नहीं होगी अगर तुमने ये नोट्स बनते हुए देखे हैं, अगर तुमने एक ऐसे क्लास को अटेंड किया है जहाँ पर इन नोट्स का इस्तेमाल हुआ है, लेकिन लेकिन एन सी ई आर टी से घबरा जाओगे for the same reason. Statements and diagrams, हमारा जो दिमाग है इसके लिए इमेजेस को देखना है ना, इसके लिए इमेजेस को याद करना, इसके लिए इमेजेस के थ्रू समझना ईजी है।
स्टेटमेंट्स के थ्रू नहीं। तो ये अभी तुम लोग यहाँ पर देख पा रहे होगे कि तो मेरी बिल्ली मुझे ही म्याऊं कर दिया, नहीं ये वाली चीज़ नहीं, इसको क्या बोल सकते हैं कि जिस थाली में खाया उसी थाली में छेद कर दिया। डिफ्यूजन करंट की वजह से ही तो तुम देखो ना, डिफ्यूजन की वजह से ही तो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड आया। जब इलेक्ट्रॉन ऐसे गए तभी तो यहाँ पर negative positively charge open atoms की एक लेयर बनी, जब होल्स ऐसे गए तभी तो यहाँ पर नेगेटिवली चार्ज एटम्स की लेयर बनी। तो डिफ्यूजन की वजह से ही बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड आई और बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड ने डिफ्यूजन करंट को ही कम कर दिया। देख रहे हो कितने बेवफाई है, है ना। तो यहाँ पर अभी देखो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या बोल रहा है, बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड बोल रहा है कि भाई मैं इस डायरेक्शन में हूँ, तो अगर मैं इस डायरेक्शन में हूँ तो मैं चाहता हूँ पॉजिटिव चार्ज इस डायरेक्शन में मूव करे और नेगेटिव चार्ज इस डायरेक्शन में मूव करे। तो अब ये मूव करवाएगा कि ये जो डिप्लीशन रीजन, कौन सा रीजन है, डिप्लीशन रीजन के अंदर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स नहीं होते, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स तो होते हैं ना। तो देखो मैं माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स बनाती हूँ, ये देखो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स, ये देखो मेरे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स। तो यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, ऑब्वियस सी बात है वो चाहेगी कि जो पॉजिटिव चार्ज है इस डायरेक्शन में मूव करे। तो तुम देख पा रहे हो कि जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स थे एन की साइड पे होल, वो ऐसे मूव करे, है ना। और उसी तरीके से ये जो मेरे पास माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स थे electrons, let me use another colour, कौन सा कलर, कौन सा कलर, हाँ जी पिंक, हाँ। उसी तरीके से जो इलेक्ट्रॉन थे यहाँ पर माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स वो इस डायरेक्शन में मूव करे। रटने वाली बातें थोड़ी होती है, मुंह जुबानी कभी मत याद रखो, निकालना सीखो कि भाई हमने देखा कि भाई बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड इस रीजन में है तो वो बोल रही है पॉजिटिव चार्ज ऐसे मूव करे, तो यहाँ पर जो माइनॉरिटी चार्ज होल्स थे वो इस डायरेक्शन में मूव किए। और अगर बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है तो वो चाहेगी नेगेटिव चार्ज ऐसे मूव करे, तो यहाँ पर जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन्स थे वो इस डायरेक्शन में मूव करें। तो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड ने डिफ्यूजन करंट को रेजिस्ट करके उसको उसको कम कर दिया, और ये जो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो चार्ज का मोशन हुआ है उसको ड्रिफ्ट बोला जाता है। This is the drift, इसको ड्रिफ्ट बोला जाता है। तो ड्रिफ्ट की वजह से जो करंट आया वो ड्रिफ्ट करंट है, लेकिन उसको एक बार जरा सा साइड में रखते हैं। अभी मैं सिर्फ ये बोल रही हूँ बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड प्रमोट करता है कि पॉजिटिव चार्ज जो कि है होल ऐसे मूव करे और जो नेगेटिव चार्ज है इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव करे। तो यही इसी को बोला जाता है ड्रिफ्ट और माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स। इसका नाम क्या है इंग्लिश में कभी मत फंसना बच्चों, this is known as the drift of minority charge carriers. और इसी की वजह से जो करंट आता है उसको ड्रिफ्ट करंट बोला जाता है।
ठीक है। तो अब मानो मैं तुमसे पूछूं कि भाई ड्रिफ्ट करंट की डायरेक्शन क्या है, याद कभी नहीं होना चाहिए, बनाना आना चाहिए कि भाई देखो यहाँ पर P था, यहाँ पर N था, मैंने देखा कि बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड मेरे पास इस रीजन में है तो पॉजिटिव ऐसे मूव करेगा, तो पॉजिटिव ऐसे मूव करेगा तो करंट इस डायरेक्शन में, उसी तरीके से नेगेटिव ऐसे मूव करेगा तो भी करंट इस डायरेक्शन में। तो अगर मानो मैं तुमसे ड्रिफ्ट करंट की डायरेक्शन पूछूं तो ड्रिफ्ट करंट हमारा कहाँ से लेके कहाँ तक जाता है, N से लेके P तक जाता है, है ना। तो सबसे पहले डिफ्यूजन हुआ, I am hoping that the entire story line is clear. सबसे पहले डिफ्यूजन हुआ, डिफ्यूजन की वजह से यहाँ पर लेयर बनी डोपेंट एटम्स की, जिसकी वजह से एक इलेक्ट्रिक फील्ड आई, उस इलेक्ट्रिक फील्ड ने डिफ्यूजन को रेजिस्ट कर दिया और फिर बाद में इस इलेक्ट्रिक फील्ड ने जिस मोशन को प्रमोट किया तो उस मोशन को ड्रिफ्ट बोला जाता है, और उस motion of the charge carriers की वजह से जो करंट आता है उसको ड्रिफ्ट करंट बोला जाता है। तो मैं बोल दूंगी कि भाई ये जो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड है, डिफ्यूजन करंट को उसने कम किया, ड्रिफ्ट करंट को उसने बढ़ा दिया, तो एक पॉइंट के ऊपर दोनों इक्वल भी तो हो जाएंगे ना। तुम दो, देखो ना, शुरुआत में तो कोई ड्रिफ्ट करंट था ही नहीं, शुरुआत में हमारी बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं थी, तो ड्रिफ्ट करंट कैसे होगा? तो शुरुआत में ड्रिफ्ट करंट नहीं था, मानो ये ड्रिफ्ट है और ये डिफ्यूजन है, तो शुरुआत में मैक्सिमम डिफ्यूजन करंट, शुरुआत में जीरो ड्रिफ्ट करंट, फिर बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड आने लगी, है ना। तो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड ने क्या किया, ड्रिफ्ट करंट को तो बढ़ा दिया और फिर बाद में डिफ्यूजन करंट को छोटा कर दिया। बैकग्राउंड नॉइज है तो उसको इग्नोर करो, ऑब्वियस सी बात है। तो तो तुम यहाँ पर देखो एक एक ऐसा पॉइंट आएगा जब डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट करंट एक दूसरे के इक्वल टू हो जाए, और अब तुम बोल दोगे that the diode is ready to be used. Is it okay now? एक बार जरा सा देख लो क्या ये चीज़ समझ आ चुकी है। तो मैं बेसिकली ये बताना चाहती हूँ, जो तुम्हें लगता है तुम्हें याद होना चाहिए, तुम्हें याद नहीं होना चाहिए, तुम्हें पता होना चाहिए और आंसर तक पहुंचना आना चाहिए। तो एक बार जब भी मेरे पास ड्रिफ्ट और डिफ्यूजन करंट एक दूसरे के इक्वल टू हो जाओगे हो जाएंगे, now I can say that the diode is ready to be used. अब एक बार जरा सा ना मैं ये डिप्लीशन रीजन या फिर बैरियर रीजन है, एक बार इसको थोड़ा सा रिलेट करना चाहूंगी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के कंसेप्ट से, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के कंसेप्ट से लिंक करना चाहूंगी। तो यहाँ पर बोला हुआ है कि मानो मेरे पास इस तरीके से ये डिप्लीशन रीजन है, तो डिप्लीशन रीजन का मतलब समझे ना कि जो एन की साइड है वहां पर इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, और उसी तरीके से यहाँ पर जो पी की साइड है वहां पर हमारे होल्स नहीं है। यही होता है मेरे पास डिप्लीशन रीजन, है ना। तो एन की साइड पे अगर इलेक्ट्रॉन्स नहीं है मतलब सिर्फ और सिर्फ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हमारे इस तरीके से होल्स हैं। पी की साइड के ऊपर होल्स नहीं है मतलब सिर्फ और सिर्फ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हमारे पास इस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि मानो ये जो मेरे पास width of the depletion region है इसकी वैल्यू डी है। रिपीट कर दिया भाई, इससे ज़्यादा और रिपीटेशन के लिए रिकॉर्डिंग देखना, प्लीज let me teach, है ना। तो यहाँ पर मैं बोल रही हूँ कि मानो मेरे पास ये जो डिप्लीशन रीजन है इसकी विड्थ डी है और यहाँ पर इस तरीके से एक इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती है। अब जिन्होंने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कर लिया उनको समझ आ जाएगा, और जिन्होंने नहीं किया है तुम्हें वेट करना है कि तुम्हें इसका कॉज पता लगे, तो तुम लोगों को अभी के लिए सिर्फ ये रटना है।
तो जिन बच्चों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स किया तुम लोग ये करते हो कि कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो पोटेंशियल डिफरेंस आता है उसकी एक इक्वेशन बनती है। तो वो मेरे पास आ जाता है जो कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड है it is equal to कितना पोटेंशियल ड्रॉप वो क्रिएट कर रही है डिवाइडेड बाय कितने डिस्टेंस में एग्जिस्ट करने की वजह से। कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि यहाँ पर इस तरीके से बारह की इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट कर रही है, है ना, और इन दोनों के बीच में डिस्टेंस वन मीटर है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक जाओगे तो तुम्हें बारह वोल्ट का ड्रॉप नजर आएगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स किया है तो एक्सप्लेनेशन समझ आ रहा होगा, नहीं किया तो अभी के लिए रट लो कि तुम यहाँ पर देख पा रहे हो कि बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ है, यहाँ पर जो पोटेंशियल ड्रॉप आया है in the depletion region, this is going to be given by barrier electric field multiplied by the width of the depletion region. ठीक है, बस अब यहाँ पर टर्मिनोलॉजीज है, जैसे कि अगर मानो मैं इसकी बात करूँ तो इसको बैरियर पोटेंशियल बोला जाता है, देखना इसको बैरियर पोटेंशियल बोला जाता है, इसको हमारी बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड बोला जाता है, because obviously बात है what is barrier electric field, हाँ जी, what is barrier electric field, वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो डिफ्यूजन करंट को रेजिस्ट करती है, और तो ऑब्वियसली बात है इसकी वजह से जो पोटेंशियल ड्रॉप आएगा उसको हम लोगों ने बैरियर पोटेंशियल बोल दिया, and this is the width of the depletion region. तो सबसे पहले क्वेश्चन तो देखो मैं तुम्हें यही पूछ सकती हूँ कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई एक पी एन जंक्शन है, पी एन जंक्शन का मतलब क्या, पी और एन के बीच में जो जंक्शन आ रहा है, मतलब डायोड, डायोड के अंदर जो डिप्लीशन रीजन एग्जिस्ट करती है वो वाला रीजन। तो एक डायोड के पी एन जंक्शन की विड्थ तुम लोगों को दे दी, तो तुम्हें बोला जा रहा है कि भाई जो यहाँ पर विड्थ है उसकी वैल्यू दो मिलीमीटर है, और उसी तरीके से यहाँ पर जो बैरियर पोटेंशियल है उसकी value zero point one volt है। तो तुमसे यहाँ पर यही पूछा हुआ है कि बताओ यहाँ पर ये वाले रीजन में कितनी बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट कर रही होगी। मानो this is the question. मैं यहाँ पर सीधा सीधा बोल दूंगी कि भाई यहाँ पर जो बैरियर पोटेंशियल है it is the barrier electric field multiplied by वो कितने डिस्टेंस के लिए एग्जिस्ट करती है। तो बैरियर पोटेंशियल हो गया zero point one volt, barrier electric field मुझे निकालना है, और जिस डिस्टेंस के लिए बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती है that is the width of the depletion region, जो मेरे पास आ गया दो मिलीमीटर। तो दोनों को एस आई यूनिट में रखूंगी तभी तो आंसर एस आई यूनिट में आएगा ना। तो देखो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू एस आई यूनिट में कितनी आ गई, zero point one volt divided by two into ten raise to power minus three metre. तो ये मेरे पास कितना आ गया, पचास वोल्ट पर मीटर। इस दोबारा से इस पी एन जंक्शन की बात करूं, मानो मैं तुम्हें बोलूं कि भाई मेरे पास दो डायोड्स हैं, एक तो हाईली डोप्ड डायोड है और एक लाइटली डोप्ड डायोड है, तो जरा सा बताओ कि width of the P N junction यहाँ पर ज़्यादा होगा कि यहाँ पर ज़्यादा होगा। Now how will you answer? क्या मैं बोल दूँ अगर मैंने ज़्यादा डोपिंग की है, ज़्यादा मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स प्रेजेंट होंगे, हाँ जी, क्योंकि इंट्रिंसिक semiconductor में तो जितने इलेक्ट्रॉन्स थे उतने ही होल्स थे, वो तो डोपिंग की वजह से आ रहे हैं ना, डोपिंग की वजह से एक्स्ट्रा चार्ज कैरियर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं एन टाइप में, होल्स हो जाते हैं पी की टाइप में। तो अगर मैं ज़्यादा डोपिंग अगर मैं कर रही हूँ तो ज़्यादा मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होंगे। तो डिप्लीशन रीजन का मतलब होता है जहां पर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स ना हो। तो अगर ज़्यादा मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं तो ऑब्वियसली बात है जो डिप्लीशन रीजन है छोटा होगा। जो मेरे पास डिप्लीशन रीजन है वो क्या होगा, डिप्लीशन रीजन मेरे पास छोटा होगा, ये स्मॉल होगा। So that is the reason I can say कि हाईली डोप्ड डायोड में हाईली डोप्ड डायोड में width of the P N junction small होता है, और उसी तरीके से लाइटली डोप्ड डायोड में uh, मेरे पास लार्जर विड्थ का पी एन जंक्शन देखने को मिलेगा। So this is conceptual, you don't memorize it. तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ अभी एक बार मुझे डायोड समझ आ गया, ठीक है। अब मैं डायोड को और समझना चाहती हूँ। जैसे कि अभी तक तो मुझे यही समझ आया कि डायोड बनता कैसे है, हम डायोड के अंदर जो चल रहा है उसको डिस्कस करें, इसीलिए अभी तक मैंने तुम्हें ये भी नहीं बताया कि अगर मुझे डायोड को किसी सर्किट में लिखना हो, अगर मुझे डायोड को किसी सर्किट में बनाना हो, जैसे सर्किट में मुझे बल्ब बनाना हो तो ये सिंबल होता है, सर्किट में मुझे कोई रेजिस्टर बनाना हो तो ये सिंबल होता है, कैपेसिटर बनाना हो तो ये सिंबल है। इसलिए मैंने तुम्हें अभी तक ये नहीं बताया कि अगर मानो मुझे सर्किट के अंदर एक डायोड बनाना हो तो किस सिंबल का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अभी तो हम लोग सर्किट के अंदर तो बाद में रखेंगे, अभी तो अंदर ही घुसे हुए हैं, अभी तो हम अंदर से देख रहे हैं, तो पहले अंदर से देख लेते हैं फिर बाहर से देख लेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं it is biasing of a diode. Biasing का मतलब सिर्फ इतना होता है कि आप डायोड के अक्रॉस एक पोटेंशियल डिफरेंस को अप्लाई कर रहे हैं। तो मैं दो तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर सकती हूँ ना। देखो, एक तो बच्चों मैं ऐसे पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर सकती हूँ कि P की साइड को हायर पोटेंशियल के ऊपर रखूँ। मैं ऐसे भी पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर सकती हूँ कि जो मेरे पास P की साइड है उसको मैं लोअर पोटेंशियल के ऊपर रखूँ। Because if biasing means applying potential difference across the diode, then the potential difference across the diode can be applied in two ways. है ना, it can be applied in two ways. पहला वे कौन सा है? पहला वे ये है कि या तो मैं क्या करूं, ध्यान दीजिएगा, या तो मैं क्या करूं, जो लोअर पोटेंशियल है उसको मैं P की साइड पे रखूं, लोअर पोटेंशियल को P की साइड के ऊपर रखूं, और जो मेरे पास हायर पोटेंशियल है उसको इस तरीके से N की साइड पे रखूं। या तो मैं ये कर सकती हूँ, या मैं क्या कर सकती हूँ कि P की साइड पे पॉजिटिव रखती हूँ, मतलब P की साइड पे हायर रखती हूँ। ये देखना, यहाँ पर मैंने क्या किया, P की साइड के ऊपर हायर पोटेंशियल रख दिया और उसी तरीके से यहाँ पर जो N है उसकी साइड पे मैंने लोअर पोटेंशियल रख दिया। कि इस तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस को अप्लाई करने को हम लोग फॉरवर्ड बाइसिंग बोल देंगे। और उसी तरीके से जब तुम P की साइड पे N लगाते हो, पी की साइड पे नेगेटिव टर्मिनल लगाते हो, पी की साइड के ऊपर लोअर पोटेंशियल लगाते हो और एन की साइड के ऊपर हायर पोटेंशियल लगाते हो। तो इस तरीके से पोटेंशियल डिफरेंस को अप्लाई करने को जो हम लोग नाम देंगे वो रिवर्स बाइसिंग है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं हम लोग कि फॉरवर्ड बाइसिंग में क्या होगा। एंड लिटरली बच्चों मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि तुम्हें ये रटना नहीं होता, तुम एक सिंपल डायग्राम भी बना लोगे ना तो भी तुम्हें समझ आ जाएगा। कि तुम ज़रा सा मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर मैंने हायर पोटेंशियल बना दिया, अब जो मेरे पास मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स यहाँ पर होल्स थे, ध्यान देना, जो यहाँ पर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होल्स थे, रुको इसकी थिकनेस को बड़ा कर दूं, यहाँ पर जो मेरे पास मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स होल्स थे वो भागे ना इस डायरेक्शन में, पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करता है ना, तो मैं पी की साइड पे हायर पोटेंशियल ले आई, तो अगर मैं पी की साइड पे हायर पोटेंशियल ले आई तो होल्स इस डायरेक्शन में भागे। और उसी तरीके से मैं एन की साइड के ऊपर लोअर पोटेंशियल ले आई तो नेगेटिव नेगेटिव से भागेगा ना, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो इस डायरेक्शन में भागा। तो तुम सोचो ना, डिप्लीशन रीजन वो रीजन होता है जिसके अंदर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स नहीं है। अब मैंने यहाँ पर ऐसी बाइसिंग कर दी कि यहाँ पर जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं वो towards the depletion region push हो रहे हैं, और यहाँ पर भी जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स है towards the depletion region push हो रहे हैं। तो डिप्लीशन रीजन के कुछ रीजन को ऑक्यूपाई कर लेंगे और अब वो जो रीजन है वो डिप्लीशन रीजन नहीं कहलाएगा। तो इसकी वजह से जो width of the depletion region है कम हो जाता है, है ना। उसी तरीके से देखना तुम लोगों को एक और चीज आ, मैं यहाँ पर नोटिस करवाती हूँ। This is the electric field due to the battery. देखो बैटरी की वजह से यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, और उसी तरीके से जो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड है बच्चों वो मेरे पास यहाँ पर ये है, है ना। So this is now this is very similar to photo electric effect, कि हम नहीं बोलते कि भाई फोटोन आ रहा है मेटल के ऊपर गिर रहा है, मेटल को एनर्जी दे रहा है ताकि इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाए। तो यहाँ पर अभी सेम चीज़ के बारे में बात करूँ in the terms of in the terms of diffusion current, कि डिफ्यूजन कब होगा, होल दोबारा से ऐसे मूव और इलेक्ट्रॉन दोबारा से ऐसे मूव कब करने लगेगा। तो डिफ्यूजन को अपोज करता हुआ बैरियर है, प्रमोट करता हुआ electric field due to the battery है। तो क्या मैं बोल दूं, ध्यान से देखिएगा, क्या मैं बोल दूं कि भाई जब तक बैटरी वाली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो बैरियर की इलेक्ट्रिक फील्ड से छोटी होगी तब तक यहाँ पर करंट नहीं आएगा। हाँ जी, एक बार जरा सा देखो, तब तक यहाँ पर करंट नहीं आएगा, नो फॉरवर्ड करंट, क्योंकि करंट तब आएगा ना जब पूरा का पूरा सर्किट कंप्लीट हो यार। होल्स ठीक है, एक होल यहाँ से लेके यहाँ तक चला गया, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेके यहाँ तक चला गया, सर्किट थोड़ी कंप्लीट हुआ है। करंट तो तब आएगा जब सर्किट कंप्लीट हो, तो सर्किट तब कंप्लीट होगा जब होल यहाँ से लेके यहाँ तक जो जा चुका है अब वो और आगे ऐसे मूव करे। सर्किट तब कंप्लीट होगा जो जब ये इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से लेके यहाँ तक आ चुका है वो यहाँ से लेके यहाँ तक भी मूव करे।
तो अब इसको डिफ्यूजन ही बोलते हैं। अगर होल यहाँ से लेके यहाँ तक मूव करे और इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेके यहाँ तक मूव करे, उसको डिफ्यूजन ही बोला जाता है। तो मैं तुम्हें एग्जैक्टली सेम चीज़ बोल रही हूँ कि इस डिफ्यूजन को बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड तो होने नहीं दे रहा है। तो क्या मैं बोल दूं कि जब तक बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड बड़ा है तब तक तो कोई करंट आएगा नहीं, है ना, तब तक तो बच्चों कोई करंट आएगा नहीं। जैसे ही बैटरी की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वल टू हो जाती है, अब करंट आना शुरू होगा। आया नहीं है, ठीक है। इसको मतलब ज़्यादा अच्छा होता है अगर हम इसको ऐसे डिफाइन करें कि क्या होने वाला है। So I can say forward current आने वाला है, इसको ऐसे बोलते हैं just about to come, just about to come. और जैसे ही बैटरी ने बैरियर को औकात दिखा दी, देखना, जैसे ही जो बैटरी चाहती थी कि भाई यहाँ पर डिफ्यूजन हो ताकि सर्किट कंप्लीट हो और करंट आए, जैसे ही उसने बैटरी को ओवर पावर कर दिया, वैसे ही फॉरवर्ड करंट आ गया। वैसे ही क्या हुआ, फॉरवर्ड करंट आ गया। मैं बोलूँ कि सेम चीज़ मैं पोटेंशियल के लिए भी तो बोल सकती हूँ कि अगर मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई जो बैरियर पोटेंशियल है, ऑब्वियसली बात है अभी फॉरवर्ड बाइसिंग के सिनेरियो में बात कर रहे हैं, कि अगर कि अगर मानो मैं बोलूँ कि जो बैरियर पोटेंशियल है वो बैटरी के पोटेंशियल से बड़ा है तो नो करंट। एक बार ज़रा सा देखो तो यहाँ पर मुझे कोई भी फॉरवर्ड करंट देखने को नहीं मिलेगा, इग्नोर करना बच्चों, अभी हो जाएगा ये ठीक है ना। फॉरवर्ड बाइसिंग में बात करें, अगर बैरियर पोटेंशियल ज़्यादा है, बैटरी का पोटेंशियल अगर कम है तो कोई फॉरवर्ड करंट नहीं आएगा। उसी तरीके से अगर मानो बैटरी का जो पोटेंशियल है वो बैरियर पोटेंशियल से ज़्यादा हो तो यहाँ पर करंट आएगा। तो यहाँ पर ना इसका एक क्वेश्चन मैं यहाँ पर ज़रूर से कराना चाहूँगी। तो अभी डायोड का एक बार ज़रा सा सिंबल देख लो, because अब मैं इसको सर्किट में इंट्रोड्यूस करने वाली हूँ। तो डायोड का सिंबल ये होता है, जहाँ पर ये वाली जो साइड है पी की साइड है, ये वाली जो साइड है वो एन की साइड है, है ना। तो अभी यहाँ पर क्वेश्चन देखना, ये सर्किट गिवन है कि भाई ये मेरे पास डायोड है जहाँ पर ये पी की साइड है, ये पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, ये मेरे पास एन की साइड है जो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, तो फॉरवर्ड बाइसिंग है, है ना। तो तुम्हें बोला हुआ है अगर इस डायोड का बैरियर पोटेंशियल छः वोल्ट है और मैंने बीस वोल्ट से फॉरवर्ड बाइसिंग कर दी, तो अगर रेजिस्टेंस ऑफ the diode दस ओम है तो बताओ सर्किट के अंदर कितना करंट है या फिर डायोड के अक्रॉस कितना करंट है। So this is very genuine everyone. अगर मेरे पास वर्क फंक्शन छः जाउल का हो और फोटोन बीस जाउल का गिरे तो kinetic energy of the electron कितना होता है, चौदह।
तो मैं तुम्हें बोलूँगी भले मैंने फॉरवर्ड बाइसिंग बीस वोल्ट से की है, लेकिन बीस वोल्ट से करंट थोड़ी आएगा। बीस वोल्ट में से छः वोल्ट तो चले गए ना बैरियर को ही ख़त्म करने के लिए। तो क्या मैं बोल दूं कि भाई यहाँ पर जो करंट आएगा सिर्फ V is equal to I R के बेसिस के ऊपर चलना है। तो जो मेरे पास करंट जिस पोटेंशियल की वजह से आ रहा है, it is कितना पोटेंशियल बैटरी का है माइनस कितना बैरियर पोटेंशियल है, because this is the net potential जिसकी वजह से मैं यहाँ पर क्या देख पाऊंगी, this is the net potential जिसकी वजह से मुझे करंट दिखेगा। तो नेट पोटेंशियल जिसकी वजह से मुझे करंट दिखेगा, it is equal to कितना करंट दिख रहा है मल्टीप्लाइड बाय कितने रेजिस्टेंस के अक्रॉस। तो नेट पोटेंशियल जो डायोड के अक्रॉस है वो मेरे पास आ गया twenty minus six volt. Current मुझे निकालना है, resistance of the diode ten ohm है, तो करंट की वैल्यू मेरे पास कितने आ गई, fourteen volt by ten ohm, value मेरे पास कितने आ गई, वन पॉइंट फोर एम्पियर। पूरे सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं तुम लोगों को दिखा दूंगी, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है। अब मानो मैं तुम्हें ये क्वेश्चन दे दूं कि भाई ये मेरे पास एक डायोड है, डायोड के ये वाले पॉइंट के ऊपर दो वोल्ट का पोटेंशियल है, ये वाले पॉइंट के ऊपर चार वोल्ट का पोटेंशियल है। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि भाई अगर मानो मैं यहाँ पर दस ओम का रेजिस्टेंस लगाती हूँ, then what is the current across the diode, what is the current across the diode? तो भाई V is equal to I R, there is no approach, there is no other approach. अगर तुम्हें पोटेंशियल वगैरह रेजिस्टेंस वगैरह देके करंट पूछा जाता है तो V is equal to I R ही होगा ना। तो अगर तुमसे पूछा जा रहा है कि भाई इस डायोड के अक्रॉस करंट कितना है, then that is going to be given by इस डायोड के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है डिवाइडेड बाय कितने रेजिस्टेंस है। हाँ जी, अब यहाँ पर देखो तो मैं देख पा रही हूँ पोटेंशियल डिफरेंस देखिए है तो फॉरवर्ड बाइसिंग ही, अभी रिवर्स बाइसिंग तो हम लोग कर ही नहीं रहे हैं, ये फॉरवर्ड बाइसिंग है। मुझे कैसे पता लगा? मुझे ऐसे पता लगा कि इन दोनों में से हायर पोटेंशियल ये है और ये जो हायर पोटेंशियल है वो पी की साइड से कनेक्टेड है। एक बार ज़रा सा देखिए, अब पोटेंशियल डिफरेंस देख लो तो बारह और चार के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, आठ वोल्ट का है, तो आठ वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है। और यहाँ पर बच्चों रेजिस्टेंस कितनी आ रही है, दस ओम की आ रही है, तो वैल्यू मेरे पास कितना आ गया, zero point eight ampere. Difficult नहीं है अब यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पर दो हज़ार चौदह का क्वेश्चन है कि ये जो पी एन जंक्शन के अंदर जो बैरियर पोटेंशियल बनता है किसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना बैरियर पोटेंशियल है। तो ज़्यादा डोपिंग करूंगी ज़्यादा बैरियर पोटेंशियल होगा, है ना। semiconductor के मटेरियल के ऊपर भी डिपेंड करता है, सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है बैरियर पोटेंशियल। देखो ना तुम ये देखो, अगर मैं बोल रही हूँ कि एक्स वाई के ऊपर डिपेंड कर रहा है और वाई जेड के ऊपर डिपेंड कर रहा है, तो एक्स भी जेड के ऊपर डिपेंड कर रहा है ना। तो अगर मैं तुमसे यहाँ पर ये पूछूं कि भाई बैरियर पोटेंशियल किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो बैरियर पोटेंशियल किसका है, डायोड का।
है ना। डायोड के अंदर क्या है, एन टाइप और पी टाइप। एन टाइप और पी पॉइंट के क्या है, चार्ज कैरियर्स। तो कोई भी चीज जो इन चार्ज कैरियर्स को अफेक्ट कर सकती है वो पी टाइप और एन टाइप के नेचर को अफेक्ट कर सकता है, वो डायोड को अफेक्ट कर सकता है, वो पी एन जंक्शन को अफेक्ट कर सकता है, बैरियर पोटेंशियल को अफेक्ट कर सकता है। तो किस तरीके का मैंने semiconductor का मटेरियल लिया है, या मैंने कितनी डोपिंग की है, या फिर क्या टेम्परेचर, ये तीनों ऐसे सिनारियोज हैं जिसके अंदर मैं चार्ज कैरियर्स को छेड़ सकती हूँ, चाहे मैं जैसे मर्जी छेड़ूँ, चाहे मैं काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में छेड़ूँ या फिर इंक्रीज और डिक्रीज की टर्म्स में छेड़ूँ। मैं बोल रही हूँ अगर कोई इनडायरेक्ट रिलेशनशिप भी है ना इन तीनों का चार्ज कैरियर से, इसका मतलब वो पी एन जंक्शन को अफेक्ट करेंगे। तो I can say तीनों की तीनों चीजें यहाँ पर अफेक्ट कर सकती है। तो option number D gives you the correct option. उसी तरीके से अभी यहाँ पर देखना, ये देखो दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है ये, और सेम क्वेश्चन दो हज़ार छह में भी पूछा गया था। तो तुमसे यहाँ पर सिर्फ इतना पूछा हुआ है कि बताओ कौन सा ऐसा डायोड है जिसमें अभी तुम लोग फॉरवर्ड बाइसिंग देख पा रहे हो। हद ही हो गई यार, फॉरवर्ड बाइसिंग देख पा रहे हो, इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये कि जो हायर पोटेंशियल है वो पी की साइड के ऊपर कनेक्टेड है। तो देख लो माइनस चार और माइनस तीन में से माइनस तीन हायर है, माइनस दो और प्लस दो में से प्लस दो हायर है, तीन और चार में से पांच हायर है, जीरो और माइनस दो में से जीरो हायर है। तो यहाँ पर हायर पोटेंशियल पी की साइड पे कनेक्टेड है, तो ये फॉरवर्ड बाइसिंग हो गया। ये तुम्हारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। अब देखेंगे रिवर्स बाइसिंग करने से किस तरीके से हमारा जो डायोड है बिहेव करेगा। And trust me this is not difficult to understand, क्योंकि तुम लोगों को ना बेसिक समझ आ गया ना। हम लोगों ने इतनी देर डिस्कशन किया मेकिंग ऑफ the diode के ऊपर, फिर पी एन जंक्शन के ऊपर, तो तुम्हें बेसिक समझ आ गए। अब तुम कंक्लूजन्स के ऊपर तो डेफिनेटली तुम लोग पहुंच ही सकते हो। तो रिवर्स बाइसिंग का मतलब क्या, अगर मैं बिना किसी टाइम वेस्ट अगर हमारे डिस्कशन को कंटिन्यू करूं, तो रिवर्स बाइसिंग का मतलब क्या कि हम लोग पी की साइड के ऊपर लोअर पोटेंशियल डाल रहे हैं, कि ये मेरी पी की साइड है और पी की साइड के ऊपर मैंने लोअर पोटेंशियल को डाल दिया, और उसी तरीके से जो एन की साइड है उसको हायर पोटेंशियल पे डाल दिया। तो अब की बार बताओ क्या होगा, ये मेरा लोअर पोटेंशियल है, यहाँ पर बहुत सारे मेरे पास होल्स प्रेजेंट हैं, तो जो होल्स हैं वो लोअर पोटेंशियल के टूवर्ड्स जाएंगे, जो पॉजिटिव है नेगेटिव के टूवर्ड्स जाता है और जो नेगेटिव है वो पॉजिटिव के टूवर्ड्स जाता है। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पर जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स मेरे होल्स थे वो उन्होंने क्या वो क्या हुए, वो लोअर पोटेंशियल के टूवर्ड्स अट्रैक्ट हो गए। और उसी तरीके से यहाँ पर जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स इलेक्ट्रॉन्स थे वो हायर पोटेंशियल के टूवर्ड्स अट्रैक्ट हो गए। तो मानो अगर यहाँ पर कोई कुछ होल्स प्रेजेंट थे, अब वो चले गए, तो अब ये डिप्लीशन रीजन बन गया। मानो यहाँ पर थोड़े थोड़े इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट थे, अब वो ऐसे चले गए, तो अब ये डिप्लीशन रीजन बन गया। तो तुम लोग क्या यहाँ पर देख पा रहे हो कि रिवर्स बाइसिंग के दौरान हम लोगों ने क्या किया, जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं, जो हमारे पास यहाँ पर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं, they are pulled away from the depletion region.
they are pulled away from the depletion region. और इसकी वजह से क्या हो जाएगा, इसकी वजह से जो width of the depletion region है, गौर फरमाइएगा, इसकी वजह से जो width of the depletion region है वो इंक्रीज हो जाएगा, है ना, width of the depletion region increases. एक और चीज तुम लोगों को बच्चों यहाँ पर नोटिस करने वाली ये है कि ऑलरेडी मेरे पास बच्चों यहाँ पर बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट थी जो ये बोल रही थी कि भाई हम डिफ्यूजन नहीं हो, आ, करने देंगे, हम डिफ्यूजन नहीं होने देंगे। उसी तरीके से अब की बार जो electric field due to the battery है वो भी इसी डायरेक्शन में आ जाती है और बोलती है कि ब्रो I support you. देखो क्या बोला मैंने, मैंने यहाँ पर बोला कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो बैटरी की वजह से है, ठीक है, और इलेक्ट और यहाँ पर जो मेरे पास बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती है, they resist they resist diffusion current. तो फिर यहाँ पर तो करंट आएगा ही नहीं। It is like कि ऑलरेडी यहाँ पर मेटल का वर्क फंक्शन था और हम लोगों ने कोई ऐसा सिनेरियो प्रोड्यूस कर दिया जहाँ पर मेटल से इलेक्ट्रॉन निकालना और मुश्किल हो गया, है ना। तो यहाँ पर डिफ्यूजन करंट तो आ नहीं रहा, मतलब तुम्हें ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से तो यहाँ पर हम लोग करंट नहीं देख पाएंगे। क्योंकि देखो अगर मानो मैं फॉरवर्ड बाइसिंग की बात करूं तो देखो फॉरवर्ड बाइसिंग में जो हमारा पूरा का पूरा सर्किट कंप्लीट हो रहा था, वो सर्किट कंप्लीट हो रहा था किसकी वजह से, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से। कि जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड जो बैटरी की वजह से था वो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड से बड़ा हो गया, तो अब जो होल है इस तरीके से ये वाले रीजन को पार करके जा पा रहा है और अब ये जो होल है लोअर पोटेंशियल की वजह से अट्रैक्ट हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन था जो बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड को पार करके जा पा रहा था, अब ये जो इलेक्ट्रॉन है हायर पोटेंशियल के टुवर्ड्स अट्रैक्ट हो जाएगा। तो I can say कि फॉरवर्ड बायसिंग में जो करंट आता है वो करंट किसकी वजह से है, ये करंट है because of the majority charge carriers. ये किसकी वजह से है बच्चों, ये है हमारा मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से। लेकिन अगर मानो मैं रिवर्स बाइसिंग की बात करूं तो रिवर्स बाइसिंग में एक चीज तो एस्टैब्लिश हो चुकी है कि बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड ऑलरेडी मेरे पास एग्जिस्ट करती थी जो डिफ्यूजन को नहीं होने दे रही थी। तो मेरे पास ऑलरेडी एक रीजन था जिसकी वजह से मैं मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से करंट नहीं देख पा रही थी। अब जब मैंने रिवर्स बाइसिंग की तो बैटरी ने भी बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड को सपोर्ट कर दिया और बोला कि चलो दोनों मिलके हम लोग डिफ्यूजन करंट को रेजिस्ट करते हैं, दोनों मिलके हम लोग क्या करेंगे, दोनों मिलके हम डिफ्यूजन करंट को रेजिस्ट करेंगे, दोनों मिलके हम ये कोशिश करेंगे कि मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से करंट ना आ सके। तो अभी फिर बाद में क्या होगा, तुम सोचो कि अब यहाँ पर करंट किसकी वजह से आएगा। जैसे कि बच्चों अभी ये वाला टॉपिक हम लोग अभी यहाँ पर पहली बार कर रहे हैं तो बिल्कुल ध्यान से सुनना।
मैं तुम्हें बोल रही हूँ डिप्लीशन रीजन में मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स नहीं होते, माइनॉरिटी तो होते हैं ना। ध्यान से देखिएगा, मैं ग्रीन में बनाती हूँ कि यहाँ पर माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स तो है ही ना, जैसे यहाँ पर इलेक्ट्रॉन माइनॉरिटी चार्ज कैरियर है, इलेक्ट्रॉन माइनॉरिटी चार्ज कैरियर है, क्योंकि डिप्लीशन रीजन वो रीजन नहीं है जहाँ पर चार्ज कैरियर्स नहीं होते। डिप्लीशन रीजन वो रीजन है जहाँ पर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स नहीं होते, माइनॉरिटी तो होंगे। तो पी की साइड पे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हो गए इलेक्ट्रॉन्स, और उसी तरीके से एन की साइड पे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हो गए होल्स। तो मैं अभी बच्चों तुम्हें यहाँ पर ये बोल रही हूँ कि because अब यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती है बैरियर की वजह से जो है और बैटरी की वजह से, because अब यहाँ पर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती है, तो क्या मैं बोल दूँ कि इस स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो होल्स हैं ऐसे आ गए और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं मेरे ऐसे चले गए। एक बार ऑब्वियस ही बात है, इलेक्ट्रॉन एक बार होल्स यहाँ पर आ गए तो लोअर पोटेंशियल की टुवर्ड्स अट्रैक्ट होंगे ही, और एक बार इलेक्ट्रॉन्स ऐसे आ गए तो वो हायर पोटेंशियल के टुवर्ड्स तो अट्रैक्ट हो गए, तो हो गया ना सर्किट कंप्लीट। जब मैंने रिवर्स बाइसिंग की तो होल यहाँ से लेके यहाँ तक चले गए, तो क्या पहले भी पी में थे बाद में भी पी में हो, कैसे सर्किट कंप्लीट हो रहा है? रिवर्स बाइसिंग की वजह से इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेके यहाँ तक चले गए, पहले भी एन में था बाद में भी एन में है, कैसे सर्किट कंप्लीट हो रहा है? सर्किट कंप्लीट होना इंपॉर्टेंट है ना, तो या तो पी से लेके एन तक जाने दो या एन से लेके पी तक जाने दो या दोनों जाने दो। तो मैं अभी यहाँ पर यही देख पा रही हूँ कि because यहाँ पर अभी पी एन जंक्शन में एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती है, इसकी वजह से जो हमारे, मैंने यहाँ पर ग्रीन में जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स बनाए हैं, है ना, ये जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं ये इस ब्रिज को पार कर सकते हैं कि ये जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स थे वो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ऐसे मूव कर गए। अब यहाँ पर तो कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है ना, लेकिन एक बार मानो अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ गया, फिर हमें पता ही है that the majority charge carriers are going to be pulled away from the depletion region, कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन आ गया है वो हायर पोटेंशियल के टुवर्ड्स अट्रैक्ट होगा। उसी तरीके से यहाँ पर जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर जो होल था वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यहाँ पर आ गया। अब होल यहाँ पर तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर है ना, तो अभी होल यहाँ पर है, लोअर पोटेंशियल के टुवर्ड्स अट्रैक्ट हो गया। तो यहाँ पर सर्किट कंप्लीट हो गया कि यहाँ पर जो होल है यहाँ से लेके यहाँ तक मूव कर पा रहा है और जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ से लेके यहाँ तक मूव कर पा रहा है। So this is the drift current. हाँ जी, अगर P यहाँ पर है और N यहाँ पर है तो मैं देख पा रही हूँ कि जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स है ऐसे जा पा रहे हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन्स ऐसे जा पा रहे हैं, और उसी तरीके से जो हमारे होल्स है ऐसे जा पा रहे हैं। तो यहाँ पर फिर करंट किसकी वजह से आ रहा है? ये माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं, है ना। इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि रिवर्स बाइसिंग में जो करंट आता है माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से आता है। Current because of minority charge carriers, जिसकी वजह से ये छोटा होता है, जिसकी वजह से छोटा होता है, जिसकी वजह से हम लोग बोल देंगे कि भाई जो फॉरवर्ड करंट है हमेशा बड़ा होगा रिवर्स करंट से, क्योंकि जो फॉरवर्ड करंट है वो डिफ्यूजन करंट है। तो फॉरवर्ड बाइसिंग में डिफ्यूजन को प्रमोट किया जाता है। फॉरवर्ड बाइसिंग तो बोल रहा है कि हाँ भाई जो होल्स है जाओ यार सर्किट कंप्लीट करो, और इलेक्ट्रॉन जो है जाओ भाई सर्किट कंप्लीट करो, वहाँ पर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से मोशन है। लेकिन यहाँ पर रिवर्स बाइसिंग में जो मोशन है, रिवर्स बाइसिंग में जो अब मेरे पास करंट है वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से आ रहा है, तो माइनॉरिटी कम है, कम चार्ज है तो कम करंट है। मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स का मतलब जो ज़्यादा चार्ज कैरियर्स हैं तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से बड़ा करंट, और उसी तरीके से जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं उनकी वजह से छोटा करंट। I am hoping बच्चों ये बेसिक क्लियर हो चुका है, क्योंकि बच्चे ना कभी कभी उनको ये चीज़ समझ नहीं आती तो वो याद रख लेते हैं, उनके लिए आसान होता है याद रखना कि यार याद ही रख लेंगे ना कि फॉरवर्ड हमारा मेजॉरिटी की वजह से, रिवर्स हमारा माइनॉरिटी की वजह से। अब तो मैं I am hoping पता लग गया हो कैसे। अगर मुझे मानो एक साइड पे फॉरवर्ड बाइसिंग रखना हो, ठीक है, और दूसरे साइड के ऊपर अगर मुझे रिवर्स बाइसिंग रखना हो, तो हम लोगों ने अभी यहाँ पर कुछ बातें सीखी हैं, वो बातें डिस्कस कर लेते हैं ताकि पूरा का पूरा एक रिकैप हो जाए। तो अभी हम कंपेयर कर लेते हैं, फॉरवर्ड बाइसिंग को रिवर्स बाइसिंग से कंपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखा कि यहाँ पर जो करंट आता है that is because of the majority charge carriers, या फिर चलो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं बोलूँगी कि भाई जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं, ठीक है, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं, they are pushed towards the depletion region. उसी तरीके से यहाँ पर जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स हैं they are pulled away from the depletion region. उसी तरीके से अब अगर मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स को तुमने डिप्लीशन रीजन की टुवर्ड्स पुश कर दिया तो डिप्लीशन रीजन की जो विड्थ है वो यहाँ पर डिक्रीज हो जाएगी। उसी तरीके से यहाँ पर जो डिप्लीशन रीजन की विड्थ है वो बड़ी हो जाएगी। मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से हमारा डिफ्यूजन, हमारा फॉरवर्ड करंट है, तो मैं बेसिकली यहाँ पर ये बोल सकती हूँ that the forward current is because of the the majority charge carriers. इसीलिए ना बच्चों ये मिली एम्पियर में होता है। यहाँ पर जो बहुत छोटा करंट आएगा जिसको हम लोग रिवर्स करंट बोल सकते हैं, बिल्कुल नेग्लिजिबल करंट, लेकिन जीरो नहीं, नेग्लिजिबल है लेकिन जीरो नहीं है। तो ये जो बिल्कुल छोटा सा करंट आता है रिवर्स करंट, ये हो जाता है because of the minority charge carriers. और कितना छोटा है तुम लोग देख ही पाओगे, देखना अभी ये माइक्रो एम्पियर में होता है, इतना छोटा होता है बच्चों ये माइक्रो एम्पियर, ठीक है। ये सब डिस्कस हो चुका है जो कुछ भी अभी मैं लिख रही हूँ। यहाँ पर मैं बोल दूंगी प्रमोट्स डिफ्यूजन करंट, ये जो है it promotes the drift current. यहाँ पर मैं बोल सकती हूँ electric field due to the battery, और उसी तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड जो बैरियर वाली है। तो फॉरवर्ड बाइसिंग में दोनों डिफरेंट डायरेक्शन में होती है, रिवर्स बाइसिंग में सेम डायरेक्शन में होती है। तो अभी ना मैं तुम लोगों को यहाँ पर ब्रेक डाउन कराना चाहती हूँ कि अभी ये हमारा फॉरवर्ड बाइसिंग हो गया, ये हम लोगों का रिवर्स बाइसिंग हो गया। तो पीवाई क्यूज के ऊपर जाने से पहले अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि किस तरीके से रिवर्स बाइसिंग में ब्रेकडाउन होता है। हम लोग इतनी चीज़ एस्टैब्लिश कर चुके हैं कि अगर मानो मैं रिवर्स बाइसिंग की बात करूं तो रिवर्स बाइसिंग में एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में एग्जिस्ट करती है, which is the barrier electric field plus the plus the electric field due to the battery. हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि इसकी वजह से क्या होता है, है ना।
मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि मानो अगर मैं तुम्हें एक सिनेरियो दूं कि मैं अभी ये जो रिवर्स बाइसिंग में जो electric field due to the battery है उसको मैं बढ़ाती जाऊँ, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसको इंक्रीज करती जाऊँ, तो ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पर जो रिवर्स करंट है वो हमारा क्या करता जाएगा, वो हमारा बढ़ता जाएगा। कि जैसे अगर आप पोटेंशियल डिफरेंस को इंक्रीज करो तो उसकी वजह से जो करंट आता है वो इंक्रीज होता जाता है। लेकिन एक तो ऐसा पॉइंट आएगा ना बच्चों, ध्यान से सुनना, एक तो ऐसा पॉइंट आएगा, at one point electric field in the depletion region will be so strong that it breaks bonds in the depletion region. यहाँ पर मेरे पास semiconductor के एटम्स भी तो होंगे, नहीं, ये पूरा का पूरा डिप्लीशन रीजन बनाया मैंने, यहाँ पर semiconductor के एटम्स भी तो हैं। तो अगर मानो मैं बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड अगर मानो मैं बना दूंगी तो कुछ बॉन्ड्स टूट जाएंगे। तो अभी ये बॉन्ड्स टूटे तो इसकी वजह से क्या हुआ, electron hole pairs are generated. मानो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बन गया, ये होल बन गया। अब ये क्या करेंगे, they move under the action of electric field that exist. कौन सी इलेक्ट्रिक फील्ड, ऑब्वियसली बात है वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो बैरियर रीजन में एग्जिस्ट कर रही है। तो कुछ बॉन्ड्स टूट गए, इलेक्ट्रॉन होल और होल के पेयर जनरेट हुए। अब ये इलेक्ट्रॉन और होल के पेयर इस इलेक्ट्रिक फील्ड के एक्शन के अंडर मूव करेंगे और एटम्स के साथ टकराएंगे, वहां से इलेक्ट्रॉन और होल के पेयर और जनरेट होंगे, वो भी इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंडर मूव करेंगे और पेयर से टकराएंगे और इलेक्ट्रॉन और होल पेयर के पेयर जनरेट होंगे। तो इस तरीके से एक बहुत बड़ा करंट आता है। तो ये इसको ब्रेकडाउन बोला जाता है और इसकी वजह से जो करंट आता है इसको ब्रेकडाउन करंट बोला जाता है। देखो इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो रहे हैं, वो यहाँ पर मूव कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, जिसकी वजह से वो क्या कर रहे हैं, वो कोलाइड कर रहे हैं और एटम्स के साथ, जिसकी वजह से बॉन्ड ब्रेक होगा। बॉन्ड ब्रेक होगा तो और इलेक्ट्रॉन और होल पेयर जनरेट होंगे, वो दोबारा से मूव करेंगे, दोबारा से कोलाइड करेंगे, बॉन्ड ब्रेक होगा और जनरेट होंगे, मूव करेंगे और कोलाइड करेंगे और ब्रेक करेंगे। ये जो प्रोसेस है ये इरिवर्सिबल प्रोसेस होती है, इसको बोला जाता है ब्रेकडाउन ऑफ अ डायोड। और इसकी वजह से जो करंट आता है एकदम से बहुत बड़ा करंट आता है, a large reverse biased current is produced. तो ये अभी यहाँ पर सिर्फ नाम है कि देखो जब ये वाला जो ब्रेकडाउन है, ध्यान से देखना, जब ये वाला ब्रेकडाउन एक हाईली डोप्ड डायोड में होता है तब हम लोग उसको जीनर ब्रेकडाउन बोलेंगे, जब ये हाईली डोप्ड डायोड के अंदर होगा। और उसी तरीके से मानो अगर ये लाइटली डोप्ड डायोड में होता है तो इसको फिर बच्चों हम लोग एवलेंचे ब्रेकडाउन बोलेंगे।
तो अभी हम लोगों ने जो कुछ भी डिस्कस किया ना उसको एक ग्राफ में प्लॉट किया जा सकता है। जैसे कि मानो अगर मैं इसको फॉरवर्ड पोटेंशियल लूँ और इसको फॉरवर्ड करंट लूँ, उसी तरीके से मानो अगर मैं यहाँ पर इसको रिवर्स करंट लूँ और इसको रिवर्स करंट लूँ, तो मैं यहाँ पर एक ग्राफ प्लॉट कर सकती हूँ ना जो मेरे कंसेप्ट्स के ऊपर बेस्ड होगा। ये ग्राफ में हम सिर्फ उस नॉलेज को पुट कर रहे हैं जो अभी तक हम लोग करते हुए आए हैं कि भाई देखो अगर मानो मैं पहले फॉरवर्ड पोटेंशियल को लेके आ रही हूँ तो पहले तो करंट आएगा नहीं, आएगा नहीं, आएगा नहीं, आएगा नहीं, आएगा नहीं। जैसे ही जो बैरियर पोटेंशियल को ओवर पावर कर दिया potential due to the battery ने, तो देखो एक कितना बड़ा फॉरवर्ड करंट आया। तो ये वाला जो पोटेंशियल है इसको कट ऑफ पोटेंशियल भी बोल सकते हैं। देखो इसको हम लोग कट ऑफ पोटेंशियल भी बोल सकते हैं, इसको हम लोग थ्रेशोल्ड पोटेंशियल भी बोल सकते हैं। ये सारी चीज़ें तो हो ही चुकी है डिस्कशन। इसको हम लोग नी पोटेंशियल भी बोल सकते हैं, नी वोल्टेज बोल सकते हैं। Thank you so much Alisha. ये देखो we have had this discussion. अब मैं क्या कर रही हूँ, बस उस डिस्कशन को यहाँ पर प्लॉट कर रही हूँ कि ऐसे जो डायोड है वो बिहेव कर रहा है जब वो क्या है, जब वो फॉरवर्ड बायस्ड है, जब वो फॉरवर्ड बायस्ड है, जब उसके अक्रॉस में फॉरवर्ड पोटेंशियल लगा रही हूँ तो उसकी वजह से जो करंट आ रहा है फॉरवर्ड करंट आ रहा है, मिली एम्पियर में करंट आ रहा है। वैसे ही अभी मानो अगर बच्चों मैं रिवर्स बायसिंग कर दूं कि मानो मैं बोलूँ कि अब की बार जो डायोड है वो रिवर्स बायस्ड है, तो अब की बार क्या होगा, अब की बार जैसे मैं रिवर्स पोटेंशियल को लगाऊंगी करंट तो आएगा ना, देखो करंट तो आ रहा है, करंट तो आ रहा है, करंट तो आ रहा है, फिर एक पॉइंट के बाद बिल्कुल ब्रेकडाउन हो गया। जैसे जैसे देखो जैसे जैसे मैं बच्चों फॉरवर्ड पोटेंशियल को बढ़ाती गई, फॉरवर्ड करंट सॉरी जैसे जैसे मैं रिवर्स करंट को बढ़ाती गई रिवर्स करंट भी बढ़ता गया ना, लेकिन कितना छोटा करंट है। लेकिन एक बार डायोड का ब्रेकडाउन हो जाए तो डायोड के ब्रेकडाउन होते ही एक बहुत बड़ा रिवर्स करंट मुझे यहाँ पर नजर आएगा। बताओ कौन सा जीनर है और कौन सा एवलेंचे है। If I ask you this कि भाई बताओ इनमें से कौन सा जीनर है और कौन सा एवलेंचे है, तो तुम देखो ना बच्चों ये कितना कंसेप्चुअल है। जिसकी हाईली डोपिंग होगी उसके बैरियर रीजन में ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती है, उसके बैरियर रीजन में ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग बैरियर पोटेंशियल है। तो अगर ऑलरेडी उसके अंदर स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल बैरियर के रीजन के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, अगर ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे बैरियर के रीजन में एग्जिस्ट कर रही है, तो अगर मैं थोड़ा सा भी रिवर्स बाइसिंग करूंगी या फिर I can say comparatively छोटे छोटा potential due to the battery लगाने की वजह से रिवर्स बाइसिंग में ब्रेकडाउन हो जाएगा।
है ना। क्या बोला मैंने, मैं लिख रही हूँ कि अगर मानो किसी भी डायोड की ज़्यादा डोपिंग है, तो अगर किसी भी डायोड की ज़्यादा डोपिंग है तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई जो बैरियर पोटेंशियल एग्जिस्ट करता है वो ऑलरेडी लार्ज है, comparatively smaller potential due to the battery will cause breakdown, मतलब ब्रेकडाउन जल्दी हो जाएगा। जल्दी यहाँ पर हो रहा है तो जल्दी जहाँ पर भी हो रहा है वो हमारा जीनर ब्रेकडाउन है। So this is Zener breakdown potential. और उसी तरीके से this is avalanche, देखिएगा this is avalanche breakdown potential. Now is this clear? सब चीज़ों के लॉजिक बताए हैं तुम्हें। अगर मानो मैं डायोड की बात करूं तो डायोड को ऐसे नहीं रिप्रेजेंट करते हम लोग, देखना ये जो डायोड है उसको हम लोग ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं ना, ऐसे। वैसे ही मैं तुम्हें बता रही हूँ कि जो जीनर डायोड है, जीनर डायोड जो है उसको हम लोग ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसे। एक बार फटाफट से let us do the questions जो अभी हमने अभी तक जो टॉपिक्स किए हैं उनमें से आ रहे हैं। फॉरवर्ड बाइसिंग तक हम लोग कर चुके थे। तो तुमसे यहाँ पर ये पूछा हुआ है कि अगर मानो तुम्हें width of the depletion region को इंक्रीज करना है तो कैसे करोगे? तो अगर तुम्हें width of the depletion region को इंक्रीज करना है तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स को खींच लो। तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स को कैसे खींचते हैं हम लोग? रिवर्स बाइसिंग में खींचते हैं। ये देखो दो हज़ार बीस का क्वेश्चन था, है ना। तुम्हें अभी यहाँ पर ये बोला गया है कि मानो अगर तुम्हारे पास एक पी एन डायोड है और मानो अगर तुम इस पी एन जंक्शन के डायोड में टेम्परेचर को चेंज कर दो तो क्या चेंज होगा? सब चेंज हो जाएगा। अभी तो हम लोगों ने किया है, यहाँ पर देखो अगर मैं पी एन जंक्शन को छेड़ूंगी so everything related to it will change ना, चाहे वो वो रेजिस्टेंस हो जो ये ऑफर करेगा रिवर्स बाइसिंग में, या ये वो रेजिस्टेंस हो जो ये ऑफर करेगा फॉरवर्ड बाइसिंग में, it will change everything. The reason being कि यहाँ पर जो पी एन जंक्शन है एक डिवाइस नहीं है, पी एन जंक्शन एक ऐसा रीजन है जिसका बिहेवियर डिपेंड करता है चार्ज कैरियर्स के बिहेवियर के ऊपर। तो अगर मानो मैं टेम्परेचर को चेंज कर देती हूँ, ऑब्वियसली बात है charge carriers will be affected. So if the charge carriers is uh, charge carriers are being affected, everything related to the junction will change. तो इससे क्या होगा, everything related to the junction will change, everything related to the junction will change, तो सब चेंज हो जाएगा। It will affect the overall V I characteristics of a P N junction. तो एक बार ये वाला क्वेश्चन देखना, यहाँ पर क्वेश्चन गिवन है कि तीन सर्किट प्रोवाइडेड हैं, देख लो एक बार, तीन सर्किट प्रोवाइडेड है। तो तुमसे पूछा हुआ है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस दोनों पी एन जंक्शन के अक्रॉस कहाँ पर तुम्हें सेम नजर आएगा।
कि ये एक डायग्राम है दो पी एन जंक्शन है, ये एक डायग्राम है दो पी एन जंक्शन है, ये एक डायग्राम है दो पी एन जंक्शन है, तो दोनों के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है कहाँ पर सेम है, ये पूछा हुआ है। तो तुम देखो ना यहाँ पर ये मैंने इस तरीके से this is the this is the positive terminal of the battery. So positive terminal of the battery is connected to P side here as well and here as well. तो एक तो यहाँ पर देखो इसकी भी फॉरवर्ड बाइसिंग हो रखी है, इसकी भी फॉरवर्ड बाइसिंग हो रखी है, तो सेम तरीके से बिहेव करेंगे। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो ये मेरा positive terminal of the battery है, यहाँ पर तो पी साइड से लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पर वो एन साइड से लगा हुआ है। तो अभी यहाँ पर तो हो गई फॉरवर्ड बाइसिंग, ठीक है, लेकिन दूसरी वाली साइड होगी रिवर्स बाइसिंग, तो दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कैसे सेम होगा? नहीं है दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम है ना। फिर मैं तीसरे सिनारियो में जाऊँ तो तीसरे सिनारियो में देखो बच्चों दोबारा से ये है मेरे पास पी वाली साइड, तो ये है मेरे पास पॉजिटिव टर्मिनल, पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ पर पी से कनेक्टेड है, वो यहाँ पर भी पी से कनेक्टेड है। तो दोबारा से इसकी भी हो गई फॉरवर्ड बाइसिंग, इसकी भी होगी फॉरवर्ड बाइसिंग। तो मैं बोल सकती हूँ अगर मानो इसके across potential difference V one है और इसके across potential difference V two है, यहाँ पर भी दोनों सेम है क्योंकि दोनों की फॉरवर्ड बाइसिंग है। अगर इसके across potential difference V one है, इसके across potential difference V two है, यहाँ पर भी सेम है क्योंकि दोनों की फॉरवर्ड बाइसिंग है। तो जो पोटेंशियल डिफरेंस दोनों पी एन जंक्शन के अक्रॉस सेम है वो मुझे ए वाले सर्किट में और सी वाले सर्किट में नजर आ रहा है। So which of the options gives me the correct option? Option number four. Question अभी तक मैंने तुम्हें ये स्टेटमेंट नहीं बताया, लेकिन जो जीनर डायोड है एक वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करता है। डायोड नहीं, जीनर डायोड। कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि भाई मेरे पास ना एक जीनर डायोड है, ठीक है, और जीनर डायोड का मानो मैं तुम्हें ब्रेकडाउन पोटेंशियल दे दूं दो वोल्ट है, इसका मतलब ये कि नो मैटर what इस जीनर डायोड को अगर तुम लोग सर्किट के अंदर डालोगे ना तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हमेशा दो वोल्ट रहेगा। तो इस तरीके से काम करता है Zener diode that whatever is its breakdown potential <clears throat> the potential across its ends is always going to be two volt. जैसे कि मानो तुम्हें ना एक बल्ब काम करवानी है, ठीक है, और तुम चाहते हो कि यार ये वाली बल्ब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका ग्लो करना, और बिजली खराब है, ठीक है, लेकिन बिजली खराब है, तो अगर मानो मैं चाहती हूँ कि व्हाटसोएवर ये जो बल्ब है व्हाटसोएवर ये जो बल्ब है एक कांस्टेंट पोटेंशियल पे रहे, ये ना रहे कि कभी इसके अक्रॉस कम करंट जा रहा है कभी इसके अक्रॉस ज़्यादा करंट जा रहा है, तो मानो अगर मैं इस बल्ब को एक कांस्टेंट दस वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस के ऊपर काम कराना चाहती हूँ ना, तो मैं क्या कर दूंगी, मैं सिर्फ इसके पैरेलल के पैरेलल में एक जीनर डायोड को अटैच कर दूंगी जिसके ब्रेकडाउन पोटेंशियल की वैल्यू है दस वोल्ट।
क्योंकि जीनर डायोड एक वोल्टेज रेगुलेटर है। तो वोल्टेज रेगुलेटर का मतलब ये है जो भी उसका ब्रेकडाउन पोटेंशियल है, जैसे कि यहाँ पर है दस वोल्ट, तो इसके दो एंड्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है हमेशा दस वोल्ट रहेगा। तो ऑब्वियसली बात है जो यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस है वही पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पर भी है, तो इस बल्ब के अक्रॉस भी दस वोल्ट रहेगा। तो ये कि जो जीनर डायोड है एक वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करता है, तो ये वाली जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल ठीक है कि जो जीनर डायोड ऑब्वियसली बात है रिवर्स बाइसिंग में एक वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करेगा। दूसरा जो पॉइंट है ना बच्चों, वो एन सी ई आर टी से आ रहा है कि यहाँ पर बोला हुआ है कि भाई जो मेरे पास बैरियर पोटेंशियल होगा पी एन जंक्शन का, ये एन सी ई आर टी की लाइन है कि भाई जो बैरियर पोटेंशियल होता है पी एन जंक्शन का वो zero point one zero point one volt और ज़ीरो पॉइंट थ्री वोल्ट के बीच में लाई करता है, which is incorrect. ये करेक्ट नहीं है, this is incorrect, this is incorrect कि जो बैरियर पोटेंशियल है आ, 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 वो शायद से ज़ीरो पॉइंट थ्री से ज़ीरो पॉइंट सिक्स वोल्ट के बीच में जाता है एक सिलिकॉन के डायोड के लिए, और ये वाली जो वैल्यू है वो ज़ीरो पॉइंट थ्री से ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव volt तक जाती है और डायोड्स के लिए, फॉर अदर डायोड्स, लेकिन ये ज़ीरो पॉइंट वन से लेके ज़ीरो पॉइंट थ्री वोल्ट तक नहीं जाता। तो ये हमारा इनकरेक्ट हो गया। तो बिल्कुल फैक्चुअल चीज़ों के ऊपर बेस्ड था ये, तो ये मेरा इनकरेक्ट आ गया। तो ए करेक्ट है, बी इनकरेक्ट है, option number third gives you the correct option. तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि देखो जीनर डायोड के बारे में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि जो जीनर डायोड है एक वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करता है। एग्जाम्पल मानो अगर ये मेरे पास जीनर डायोड है जिसके ब्रेकडाउन पोटेंशियल की वैल्यू है दो वोल्ट, इसका मतलब क्या, potential difference across its ends will always be two volt, we have already discuss this. उसी तरीके से अगर मानो मैं एक नॉर्मल डायोड की बात करूं तो नॉर्मल डायोड की अगर मैं फॉरवर्ड बाइसिंग कर दूं तो करंट को फ्लो करने देता है, जैसे एक वायर करने देती है तो एक नॉर्मल वायर की तरह बिहेव करेगा। और उसी तरीके से अगर मैं डायोड की रिवर्स बाइसिंग कर दूं, ऑब्वियसली बात है मैं ब्रेकडाउन नहीं करवा रही हूँ, अगर मैं नॉर्मली रिवर्स बाइसिंग कर दूं डायोड की तो फिर बाद में वो करंट को उसके अक्रॉस फ्लो नहीं करने देगा, मतलब वो जो है एक ब्रोकन वायर की तरह बिहेव करेगा। अब ये देखना, मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई इस तरीके से मैंने दो डायोड्स कनेक्ट कर दिए, यहाँ पर दस ओम है, यहाँ पर पाँच ओम है, बीस वोल्ट की बैटरी मैंने कनेक्ट कर दी, बताओ अभी यहाँ पर कितना करंट सर्किट से एसोसिएटेड है। तो these are the problems of diode in a circuit. तो तुम देखो ना भाई, ये पॉजिटिव टर्मिनल है ना, तो पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ पर भी पी साइड से कनेक्टेड है, तो इसकी भी फॉरवर्ड बाइसिंग होगी, नॉर्मल वायर की तरह बिहेव करेगा। ये भी पी साइड से कनेक्टेड है, इसकी भी फॉरवर्ड बाइसिंग होगी, तो ये भी नॉर्मल वायर की तरह बिहेव करेगा। तो रीड्रॉ कर लो सर्किट को, क्योंकि जैसे तुम लोग रीड्रॉ कर लेते हो ना सर्किट को, फिर वो करंट इलेक्ट्रिसिटी के सबसे चिंगे क्वेश्चंस बन जाते हैं। ये करंट इलेक्ट्रिसिटी के सबसे बेसिक क्वेश्चंस हैं कि रेजिस्टेंस ऑफ the circuit निकाल लो, ये दोनों पैरेलल में है, which is ten multiplied by five but by ten plus five which is fifty by fifteen.
तो फिफ्टीन बाई फिफ्टीन ओम है रेजिस्टेंस सर्किट का। अब मैं V is equal to I R लगा दूंगी सर्किट के लिए कि पोटेंशियल डिफरेंस सर्किट के अक्रॉस बीस है, तो कितना करंट फ्लो करेगा फिफ्टी बाई फिफ्टीन रेजिस्टेंस के अक्रॉस, तो करंट की वैल्यू मेरे पास आ गई थ्री हंड्रेड बाई फिफ्टी, मतलब सिक्स एम्पियर। ठीक है, देखना मैं तुम्हें ये क्वेश्चन दे दूं कि भाई मेरे पास यहाँ पर इस तरीके से एक सर्किट है, ये जीनर डायोड है जिसके अब जिसका ब्रेकडाउन पोटेंशियल है तीन वोल्ट, इससे कनेक्टेड है दस ओम का रेजिस्टर और यहाँ पर सात ओम की मैंने ऐसे बैटरी लगाई हुई है। दोबारा से तुमसे पूछा हुआ है कि बताओ कितना करंट सर्किट के अक्रॉस फ्लो करेगा, तो क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है? देखो ना, यहाँ से लेके यहाँ तक अगर तीन वोल्ट है सात वोल्ट में से, तो यहाँ से लेके यहाँ तक चार वोल्ट है, बचा हुआ चार वोल्ट। सिर्फ V is equal to I R ही तो करना है, इसको स्टडी करके V is equal to I R कर लो कि भाई अगर मैं इसको स्टडी करूं तो ये वाले रेजिस्टर के अक्रॉस चार वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है, तो वो तभी आएगा जब I का करंट दस ओम के अक्रॉस फ्लो करता है, मतलब I का current zero point four ampere है। ऐसा हम लोग ऑलरेडी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर चुके हैं। इसका मतलब ये जो करंट है उसकी value zero point four ampere है, इसका मतलब ये जो करंट है उसकी value zero point four ampere है, इसका मतलब यहाँ पर ये जो करंट है उसकी value zero point four ampere है। इसमें कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। वैसे ही एक बार ज़रा सा ये वाला क्वेश्चन देखना, ये वाला क्वेश्चन देखो तो यहाँ पर ये बोला हुआ है कि यहाँ पर बताओ कितना करंट फ्लो कर रहा है आर वन रजिस्टर के अक्रॉस, मतलब ये वाला करंट पूछा हुआ है, ये वाला करंट पूछा हुआ है मतलब सर्किट का करंट पूछा हुआ है। दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन है। तो तुम देखो ना फॉरवर्ड बाइसिंग है कि रिवर्स बाइसिंग। अभी पॉजिटिव टर्मिनल है, पॉजिटिव टर्मिनल अगर एन की साइड से कनेक्टेड है तो इसकी तो रिवर्स बाइसिंग हो गई, पॉजिटिव टर्मिनल पी की साइड से कनेक्टेड है, इसकी फॉरवर्ड बाइसिंग हो गई। तो अभी अगर मुझे सबसे पहले क्या करना होता है, ये देख के मुझे सबसे पहले फिर सर्किट को रीड्रॉ करना होता है कि भाई दस वोल्ट है, दस वोल्ट में से दो ओम यहाँ पर है, जो ब्रोकन वायर है उसको बनाना ही नहीं है तुम्हें, और एक मेरे पास दो ओम यहाँ पर है। और ये सब करने के बाद देखो तुमसे क्या पूछा गया है, ये वाला करंट पूछा गया है, तो भाई पूरे के पूरे सर्किट के लिए लिख दो ना V is equal to I R, V is equal to I R, potential difference दस वोल्ट का लगाया तो I का करंट अगर आ रहा है दो ओम के अक्रॉस तो वो I के करंट की वैल्यू पांच एम्पियर है। ओ सॉरी, दो ओम के अक्रॉस नहीं, चार ओम के अक्रॉस, दो और दो सीरीज में है ना, तो ये मेरे पास आ गया चार ओम, तो I की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, zero point two point five ampere. देखिएगा two point five ampere, option number A gives you the correct option.
हाँ जी, वैसे कुछ यहाँ पर दो हज़ार पंद्रह में जो क्वेश्चन पेपर कैंसिल हुआ था उसका क्वेश्चन है ये, ध्यान से देखिएगा। मेरे पास एक वेव फॉर्म गिवन है, तो वेव फॉर्म गिवन है तो सबसे पहले मैंने ये वाला पोटेंशियल लगाया ना, मैं इसको मैं ब्लू में बनाती हूँ, तो मैंने ये वाला पोटेंशियल बनाया। तो ये वाला पोटेंशियल जब मैं लगा रही हूँ तो तुम देखो ना, ये अगर मानो मैं ऐसे बोलती हूँ कि भाई मेरे पास एक ग्राफ है जहां पर this is equal to minus five volt, मतलब ये कितना है, पांच वोल्ट। तो मैं पांच वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस लगा रही हूँ, दस वोल्ट का नहीं लगा रही। मैंने जो बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस लगाया है वो पोटेंशियल डिफरेंस मैंने यहाँ पर पांच वोल्ट का लगाया है, सच that negative जा रहा है, नेगेटिव जा रहा है मतलब लोअर पोटेंशियल जा रहा है। तो इसकी क्या होगी, इसकी रिवर्स बाइसिंग हो गई। अगर इसकी रिवर्स बाइसिंग हो गई इसका मतलब ये किसी भी तरीके का आउटपुट हम लोगों को नहीं देने वाला है। जितना मैं रिपीट करूंगी उतना क्लियर होगा। देखना अभी सेम चीज फिर बच्चों यहाँ पर हो रही है। अब की बार देखो मैंने ये वाला पोटेंशियल लगाया, ये ग्राफ है ना, ये वेव फॉर्म गिवन है, जैसे ऐसे वेव नहीं होती तो ये वेव फॉर्म गिवन है। तो पहले मैंने ये वाला पोटेंशियल लगाया, फिर मैंने ये वाला पोटेंशियल लगाया, फिर मैंने ये वाला पोटेंशियल लगाया। तो पहले मैंने लगाया पांच वोल्ट का potential difference such that lower potential का इनपुट है कि इनपुट लोअर पोटेंशियल का है, तो लोअर पोटेंशियल अगर मैं यहाँ पर लगाऊंगी तो ऑब्वियस सी बात है इसकी रिवर्स बाइसिंग हो जाएगी। फिर मैंने ये लगाया तो दोबारा से मैं पोटेंशियल डिफरेंस तो पांच वोल्ट का ही लगा रही हूँ। देखो दोबारा से मैं जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो पांच वोल्ट का ही लगा रही हूँ, लेकिन अब की बार मैं पॉजिटिव फाइव लगा रही हूँ। जैसे पहले मैंने नेगेटिव फाइव लगाया था तो अब की बार मैं पॉजिटिव फाइव लगा रही हूँ। पॉजिटिव फाइव का मतलब क्या, अब की बार मैं ये वाले पॉइंट पे हायर पोटेंशियल दे रही हूँ। तो ये वाले पॉइंट के ऊपर अगर मैंने हायर पोटेंशियल दिया तो इसकी फॉरवर्ड बाइसिंग हो गई, फॉरवर्ड बाइसिंग हो गई तो ऑब्वियस सी बात है फिर मुझे आउटपुट मिलेगा। तो अगर मेरे पास यहाँ पर जो इनपुट है अगर वो पाँच वोल्ट का था तो यहाँ पर जो मेरे पास आउटपुट है वो भी पाँच वोल्ट का मुझे मिलेगा। देख लो। और उसी तरीके से फिर जैसे कि मैं देख पा रही हूँ, फिर यहाँ पर मेरे पास तीसरी वाली साइड आ जाती है ये। फिर बाद में मैंने ये किया, थोड़ा सा और डार्क कर लेती हूँ ताकि तुम्हें दिखे। फिर मैंने ये कर लिया, तो अभी दोबारा से जो मैं पोटेंशियल डिफरेंस भेज रही हूँ पाँच वोल्ट का ही भेज रही हूँ ना। देखो जो पोटेंशियल डिफरेंस है पाँच वोल्ट का ही भेज रही हूँ, लेकिन अब की बार मैं नेगेटिव फाइव भेज रही हूँ। नेगेटिव फाइव भेज रही हूँ मतलब अब की बार मैं यहाँ पर लोअर पोटेंशियल भेज रही हूँ। <clears throat> Lower potential ने रिवर्स बाइसिंग करा दी, ब्रोकन वायर की तरह बिहेव करके ये किसी भी तरीके का आउटपुट नहीं देगा। So which of the options gives me the correct option? Option number B. <coughs> Option number B. देखो कि अगर ये बोल रहे हैं कि इनपुट सिग्नल दस वोल्ट का है, मतलब इन मतलब तुम देखो कि ये थोड़ा सा तुम लोग को कंफ्यूज कर सकता है definitely. So look at the diagram, क्योंकि डायग्राम में तुम्हें एक ग्राफ गिवन है कि तुम जो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर रहे हो उसका ग्राफ क्या है। तो अभी मानो अगर मैं उसके ग्राफ को कंसिडर करती हूँ तो मैं देख पा रही हूँ कि पहले मैं पाँच वोल्ट का लगा रही हूँ, बाद में भी पाँच वोल्ट का लगा रही हूँ, बाद में भी पाँच वोल्ट का लगा रही हूँ, कैसे लगा रही हूँ बस वो डिफरेंट है। तो पहले मैं यहाँ पर नेगेटिव की साइड देती हूँ, मतलब लोअर पोटेंशियल, रिवर्स बाइसिंग हो गई। फिर मैं इसको पॉजिटिव की साइड देती हूँ, फॉरवर्ड बाइसिंग हो गई। फिर मैं इसको नेगेटिव की साइड देती हूँ, रिवर्स बाइसिंग हो गई, और इसके बेसिस के ऊपर हमारे पास आंसर आ गया। तो देखो बच्चों, अभी तक हम लोगों ने ये बात कर ली कि डायोड होता क्या है, किस तरीके से उसका इस्तेमाल किया जाता है सर्किट में, कैसे उसकी बाइसिंग की जाती है। We have understood all of that, है ना। क्या मैथमेटिकल पोर्शन हम लोगों ने सब कर लिया। अब हम लोग यहाँ पर चार चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। एक तो तीन यूजेस ऑफ the diode, जिसमें एक आ जाता है फोटो डायोड, एक आ जाता है एल ई डी, एक आ जाता है सोलर सेल। इसको मैं एन सी ई आर टी फ्यूल की हेल्प से, एन सी ई आर टी की हेल्प से ही डिस्कस करना चाहूँगी। इसमें कोई मैथमेटिक्स नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कंसेप्ट और थियरी है। और फिर बाद में मैं तुम्हें बताऊंगी कि किस तरीके से डायोड का जो इस्तेमाल है रेक्टिफायर की फॉर्मेट में भी होता है, और फिर बाद में हम लोग अल्टीमेटली logic gate से शुरुआत कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो, अगर मैं यूजेस ऑफ the diode के ऊपर चलूँ और सबसे पहले मैं एल ई डी को उठा लूँ, तो एल ई डी क्या होता है? एल ई डी होता है लाइट एमिटिंग डायोड, मतलब ये एक ऐसा डायोड है जो लाइट को एमिट करेगा, but energy can neither be created nor can be destroyed. तो ऐसा कैसे हो सकता है कि जो डायोड है वो लाइट को एमिट कर रहा है? इसका मतलब जो लाइट है उसके अंदर प्रोड्यूस हुई होगी, लेकिन लाइट अंदर कैसे प्रोड्यूस होगी? लाइट भी तो एनर्जी है। तो होता ये है कि जो लाइट एमिटिंग डायोड है इसमें हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। कैसे करते हैं कि हम ले लेंगे एक हेविली डोप्ड डायोड और उसकी फॉरवर्ड बाइसिंग करा देंगे, ठीक है। तो देखो मानो इस तरीके से ये मैंने एक हेविली डोप्ड डायोड ले लिया, यहाँ पर P की साइड है, यहाँ पर N की साइड है, मैंने इसकी कर दी फॉरवर्ड बाइसिंग, मतलब P को मैंने हायर पोटेंशियल से कनेक्ट कर दिया और N को मैंने इस तरीके से लोअर पोटेंशियल से कनेक्ट कर दिया। तो अब मैं ये बोल रही हूँ कि अभी इस डायोड की इतनी ज़्यादा डोपिंग है और फिर बाद में मैंने कर दी फॉरवर्ड बाइसिंग, तो अभी बहुत सारा जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर है ना वो फ्लो करेगा, और यही जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर का एकदम से जो फ्लो आता है उसकी वजह से ये जो हमारी डिप्लीशन रीजन है ना, इसके अंदर क्या होगा कि कुछ जो रिकम्बिनेशंस हो रहे हैं या फिर कुछ जो इलेक्ट्रिसिटी है वो लाइट में कन्वर्ट हो जाएगी और वही जो लाइट है हम लोगों को देखने को मिलती है। तो फॉर एग्जांपल मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई यहाँ पर एनर्जी गैप दो जाउल का है, इसका मतलब ये है कि यहाँ से जो फोटोन निकलेगा ना उसकी एनर्जी दो जाउल हो गई, तो उसके अकॉर्डिंग तुम लोग वेवलेंथ भी निकाल सकते हो। तो इस तरीके से थोड़ा सा थियोरेटिकल है कि भाई मेरे पास एक हेविली डोप्ड डायोड था, उसकी मैंने कर दी फॉरवर्ड बाइसिंग, खूब सारा करंट आया, उसमें से कुछ जो करंट है डिप्लीशन रीजन में कुछ जो करंट है वो इलेक्ट्रिसिटी में सॉरी कुछ जो करंट है वो हमारे लाइट के अंदर कन्वर्ट हो गया, है ना।
पहली चीज़। दूसरी चीज़ अभी यहाँ पर ये आती है कि now that we understand कि लाइट एमिटिंग डायोड में एक्चुअली में जो लाइट है एमिट कैसे हो रही है, तो ये हम लोगों के लिए समझना बहुत ईजी हो जाएगा कि अगर मानो यहाँ से जो लाइट निकल रही है, अगर मैं उसकी इंटेंसिटी बढ़ाना चाहूँ तो मैं क्या करूँगी, ऑब्वियस सी बात है फॉरवर्ड पोटेंशियल को बढ़ा दूंगी। कि मैं जिस पोटेंशियल की वजह से फॉरवर्ड बाइसिंग कर रही हूँ, जिसकी वजह से मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स एकदम से फ्लो कर रहे हैं, जिसकी वजह से इंटेंसिटी ऑफ the light मुझे देखने को मिल रहा है, तो ये जायज़ सी बात है अगर मैं फॉरवर्ड पोटेंशियल बढ़ा दूँ तो जो चार्ज कैरियर्स है उतनी तेज़ी से मूव करेंगे, है ना, उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रिकल करंट होगा, जितना ज़्यादा इलेक्ट्रिकल करंट होगा उतना ज़्यादा कन्वर्ट हो पाएगा लाइट एनर्जी में, तो उतनी हाई इंटेंसिटी की जो लाइट है वो भी हम लोगों को देखने को मिलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ इंपॉर्टेंट है because बच्चों ये यहाँ पर तुम्हारी एन सी ई आर टी में गिवन है कि ये बात बिल्कुल ठीक है कि अगर मानो आप फॉरवर्ड पोटेंशियल को बढ़ाते हो, है ना, फॉरवर्ड पोटेंशियल को बढ़ाने का मतलब फॉरवर्ड करंट को बढ़ाना, तो मानो अगर तुमने फॉरवर्ड पोटेंशियल बढ़ा दी है या फिर तुमने फॉरवर्ड करंट बढ़ा दिया तो इंटेंसिटी भी बढ़ेगी, लेकिन वो एक पॉइंट तक ही बढ़ेगी, ठीक है। तो मानो तुमने कोई पोटेंशियल लगाया, तुम कोई फॉरवर्ड करंट लेके आए, फिर तुम्हें मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगी। अब मानो अगर तुम लोग इससे ज़्यादा भी फॉरवर्ड करंट लेके आते हो या फिर फॉरवर्ड पोटेंशियल लेके आते हो, तो अब यहाँ पर इंटेंसिटी इंक्रीज होने की जगह डिक्रीज कर जाएगी। ये तुम्हारी एन सी ई आर टी में लिखा हुआ है और यही रीज़न है मैं इसको एन सी ई आर टी से कवर करवा रही हूँ because completely theoretical है, ठीक है। इन सब चीज़ों के बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, है ना। फिर बाद में यहाँ पर बच्चों एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये भी है जो कि मैं तुम्हें बता रही थी कि मानो ये मेरे पास इस तरीके से डायोड है जिसमें ये डिप्लीशन रीजन है, तो मैं बोल रही हूँ कि मानो अगर जो डिप्लीशन रीजन है उसका जो बैरियर पोटेंशियल है, अगर मानो उसकी value one point eight volt है, इसका मतलब ये है कि यहाँ से जो फोटोन निकलेगा ना उसकी एनर्जी हो जाएगी one point eight electron volt. अब किस तरीके से एनर्जी ऑफ the photon से हम लोग वेवलेंथ ऑफ the photon तक जाते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें हम लोग डुअल नेचर के अंदर सीखते हैं, ठीक है। तो ये जो एल ई डीज़ है ऑब्वियसली बात है इनका बहुत सारा एडवांटेज है पावर लैम्प से कि हम लोग एल ई डी का इस्तेमाल क्यों करें जब हम लोग लैम्प्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। That is the reason कि ये कम बिजली खाता है, ठीक है। एकदम से जगा दोगे तो एकदम से जग जाएगा, इसको टाइम नहीं चाहिए जगने के लिए, है कि नहीं। उसी तरीके से इसकी जो लाइफ है वो भी लॉन्ग होती है और इसके अंदर जो स्विच ऑन स्विच ऑफ की बिल्कुल जो कैपेबिलिटी होती है वो भी फास्ट होती है। कि मानो अगर तुमने लैंप को ऑन किया, so let us assume it takes zero point one second to go from a zero intensity of the light to maximum intensity of the light. वो तुम लोगों को डायोड में देखने को नहीं मिलेगा। जब तुम डायोड की हेल्प से एल ई डी लगाओगे ना, एल ई डी बनाओगे और फिर बाद में जब तुम स्विच ऑन करेंगे करोगे तो बिल्कुल इंस्टेंटेनियसली ऑन हो जाएगा और वैसे बिल्कुल इंस्टेंटेनियसली स्विच ऑफ भी हो जाएगा। बिल्कुल थियोरेटिकल है, तुम लोग इसको आराम से पढ़ सकते हो। तो ये तो आ गया बच्चों हमारे पास एल ई डी, और एन सी ई आर टी में ये चीज़ लिखी हुई है कि मानो अगर हम लोग एक ऐसे ऐसा एल ई डी बनाना चाहते हैं जिससे जो लाइट निकल रही है, जिससे जो फोटॉन्स निकल रहे हैं, उनकी जो वेवलेंथ है विजिबल रीजन के अंदर लाई करें, then we need to make sure कि हम लोग एक ऐसे फोटो डायोड को ले रहे हैं, सॉरी हम लोग एक ऐसे डायोड को ले रहे हैं जिसके अंदर जो बैंड गैप है या फिर जिसके अंदर जो बैरियर पोटेंशियल है, जिसके अंदर जो बैरियर एनर्जी है, है ना, ताकि जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है हमारी लाइट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाए, वो हमारी one point eight electron volt होनी चाहिए। तो अगर मानो तुम्हारे पास barrier potential one point eight volt का है, है ना, तो बैरियर एनर्जी आ गई one point eight electron volt की, मतलब यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन, यहाँ से जो फोटोन निकलेगा उसकी एनर्जी हो जाएगी one point eight electron volt, और फिर बाद में तुम लोग उसकी वेवलेंथ्स वगैरह निकाल सकते हो। तो ये एन सी ई आर टी में कुछ लिखी हुई चीज़ें हैं। तो ये तो हो गया हमारा लाइट एमिटिंग डायोड। फिर बाद में बच्चों हमारे पास आ जाता है फोटो डायोड। लेकिन फोटो डायोड को डिस्कस करने से पहले ना आओ एक बार ज़रा सा सोलर सेल के बारे में इस्तेमाल करते हैं। तुम लोगों ने देखा होगा जैसे कि आ, मेरे गांव में तो हम लोगों ने छतों के ऊपर सोलर सेल्स वगैरह लगाए हुए हैं छत पे, है ना। तो सोलर सेल क्या होता है? सोलर सेल एक ऐसा डिवाइस है जो सन की एनर्जी को ट्रैप कर लेता है। मतलब उसने क्या किया, लाइट एनर्जी को ट्रैप कर लिया, और अब वो क्या करेगा, उस लाइट एनर्जी को जो ट्रैप किया है उसको कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो यही चीज़ सोलर सेल कर रहा है। बात बस इतनी है कि लाइट की ट्रैपिंग कैसे हो रही है और उस तरी और फिर बाद में लाइट की ट्रैपिंग होने के बाद वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कैसे कन्वर्ट हो रही है। तो देखो सिंपल सी बात है, मानो अब की बार मैं यहाँ पर पी की साइड ले लूँ या यहाँ पर एन की साइड ले लूँ, यहाँ पर सन हो, सेम ही बात है। या फिर मानो मैं यहाँ पर इस तरीके से एन की साइड ले लूँ, यहाँ पर मैं पी की साइड ले लूँ, यहाँ पर सन हो, बिल्कुल सेम बात है। तुम्हें बस ये इंश्योर करना है कि सन से कॉन्टैक्ट में जो भी हो ना, मतलब सन के कॉन्टैक्ट में नहीं, सन के साइड में, सन के टूवर्ड्स जो भी लेयर हो वो बिल्कुल पतली लेयर हो। The reason being, तुमने अभी देखा है कि एल ई डी में जिस रीजन में जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है लाइट एनर्जी में कन्वर्ट होती है वो डिप्लीशन रीजन है, है ना। उसी तरीके से सोलर सेल के अंदर भी जिस रीजन के अंदर जो लाइट एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगी वो भी डिप्लीशन रीजन है। तो डिप्लीशन रीजन में ये कन्वर्जन तभी हो पाएगा ना अगर जो लाइट एनर्जी है, जो फोटॉन्स है हमारे डिप्लीशन रीजन तक जा पा रहे हैं। That is the reason हम ऊपर वाली लेयर को बिल्कुल इस तरीके से बच्चों पतला रखेंगे, ऊपर वाली लेयर को, ठीक है, बीच में आ जाएगा डिप्लीशन रीजन और फिर बाद में नीचे आ जाएगी दूसरी वाली लेयर। तो मानो तुम लोगों ने एन को ऊपर रख लिया, बीच में आ गई डिप्लीशन रीजन, नीचे आ गया मेरे पास पी साइड। तो एन की साइड को मुझे बिल्कुल पतला रखना है क्योंकि मेरा जो प्रायोरिटी है, है ना, मेरी जो एक कंडीशन मीट होनी चाहिए ताकि जो हमारा सोलर सेल है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना सके, ताकि वो लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सके, वो ये है कि डिप्लीशन रीजन तक फोटॉन्स पहुंचने चाहिए, ठीक है। अब मानो ये डिप्लीशन रीजन है, यहाँ पर फोटॉन्स पहुंच गए, तो अब ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर डिप्लीशन रीजन के अंदर क्या होता है, डिप्लीशन रीजन के अंदर एक होते हैं semiconductor एटम्स, एक होते हैं हमारे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स और एक हो जाते हैं हमारे इमोबाइल डोपेंट एटम्स। तो डिप्लीशन रीजन में अब मानो ये फोटॉन्स गिर रहे हैं तो ये फोटॉन अपनी एनर्जी किसी को तो देंगे ना, तो इन फोटॉन्स की वजह से बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएंगे जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स और होल्स प्रोड्यूस होंगे। अब ये जो इलेक्ट्रॉन्स और होल्स है बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड के विद रिस्पेक्ट टू मूव करते हैं, और कौन सा करंट आता है जब बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से चार्जेस मूव करे, ड्रिफ्ट करंट। और ड्रिफ्ट करंट क्या होता है, रिवर्स बाइसिंग वाला करंट होता है। तुम देखो ना, मानो अगर ये डिप्लीशन रीजन है, यहाँ पर पी की साइड है, यहाँ पर एन की साइड है, मैंने कुछ नहीं किया हुआ, ठीक है। मैंने यहाँ पर कोई बाइसिंग नहीं की हुई, ना फॉरवर्ड बाइसिंग की हुई है ना रिवर्स बाइसिंग की हुई है। मानो यहाँ पर ये आ, मेरे पास डिप्लीशन रीजन है, है ना। अब डिप्लीशन रीजन में इस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स और होल्स बन गए बॉन्ड ब्रेकेज की वजह से। यहाँ पर बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करी, तो तुम देखो ना होल्स ऐसे जाएंगे ना, और उसी तरीके से जो इलेक्ट्रॉन्स है ऐसे जाएंगे। सो what is this, तुम देख पा रहे हो रिवर्स करंट प्रोड्यूस हो रहा है, इस डायरेक्शन में करंट प्रोड्यूस हो रहा है, एन से लेके पी तक करंट प्रोड्यूस हो रहा है, जो कौन सा करंट होता है, रिवर्स करंट होता है। तो तुम देख पा रहे हो तुमने कोई बाइसिंग नहीं की डायोड की, तुमने बस डायोड की जो लेयर सन की टुवर्ड्स है उसको इतना पतला रखा कि सन से जो भी फोटॉन्स आ रहे हैं डिप्लीशन रीजन के अंदर गिर, गिर रहे हैं, उनकी वजह से बॉन्ड्स ब्रेक हो गई, इलेक्ट्रॉन्स होल्स प्रोड्यूस हो गए, बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से वो मूव किए और एक रिवर्स बायस्ड करंट आ गया, है ना। So that is the reason इसकी जब तुम लोग we I characteristic बनाओगे ना, ये ग्राफ बनाओगे, तो ये ग्राफ देखो इस तरीके से फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है कि भाई मैंने तो कोई पोटेंशियल ही नहीं अप्लाई किया, देखो मैंने कोई भी पोटेंशियल ही नहीं अप्लाई किया, फिर भी मुझे रिवर्स करंट देखने को मिल रहा है। इसी करंट को शॉर्ट सर्किट करंट बोला जाता है। और मानो अगर तुम इस रिवर्स करंट को अगर नलिफाई करना चाहते हो तो तुम ऑब्वियसली बात है फॉरवर्ड पोटेंशियल की वजह से नलिफाई करोगे कि मानो अगर रिवर्स करंट आ रहा है दो एम्पियर का और तुम चाहते हो कि यार ये दो एम्पियर का करंट ना आए, तो तुम क्या करोगे, सोलर सेल की फॉरवर्ड बाइसिंग कर दोगे ताकि वो रिवर्स करंट आ ही ना पाए। कि मानो अगर रिवर्स करंट इस डायरेक्शन में दो एम्पियर का है तो फॉरवर्ड करंट इस डायरेक्शन में आ, आ जाए दो एम्पियर का, और अल्टीमेटली हम लोगों को सोलर सेल में या फिर सोलर सेल जिन वायर से कनेक्टेड है उन वायर में कोई करंट ही ना देखने को मिले। तो ये जो पोटेंशियल है ताकि सोलर सेल से एसोसिएटेड नेट करंट की वैल्यू जीरो हो, उसको ओपन सर्किट वोल्टेज बोला जाता है। और जब तुम बिना किसी पोटेंशियल डिफरेंस को अप्लाई किए सोलर सेल में जो करंट लेके आते हो उसको शॉर्ट सर्किट करंट बोला जाता है। तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट में क्यों आ रहा है? ये फोर्थ फोर्थ क्वाड्रेंट में इसीलिए आ रहा है क्योंकि बिना पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किए एक रिवर्स करंट हमें देखने को मिलता है, और इस रिवर्स करंट को कैंसिल आउट करने के लिए हमें एक पॉजिटिव पोटेंशियल या फिर I can say forward potential apply करना पड़ेगा। इसके ऊपर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है कि भाई जो सोलर सेल है क्यों ये फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर लाई करता है, तो यहाँ पर यही चीज लिखी हुई है, it lies in the fourth quadrant because it does not draw current but supplies the same to the load. कि ये जो सोलर सेल है है ना, किसी भी तरीके का करंट बैटरी से नहीं ले रहा क्योंकि हम लोगों ने तो इसको बैटरी से कनेक्ट ही नहीं किया। सो, बिना बैटरी से कनेक्ट किए, बिना इस डायोड के करंट लिए, ये तो खुद ही करंट दे रहा है, है ना, इसने खुद ही पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर दिया, इसने खुद ही करंट दे दिया। That is the reason solar cell का जो we I characteristic है इस तरीके से हमारे फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर लाई करेगा। यही सारी चीजें लिखी हुई है जो मैंने अभी तुम लोगों को बताया है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सोलर सेल। अब मानो अगर मैं बच्चों आ जाऊं हमारे फोटो डायोड के ऊपर, तो फोटो डायोड और सोलर सेल का जो वर्किंग है एग्जैक्ट सेम है। डिफरेंस बताऊं क्या है कि सोलर सेल में लिटरली हम लोगों ने कोई हेल्प नहीं ली बैटरी की, हम लोगों ने सारा का सारा काम छोड़ दिया सन के ऊपर कि सन भैया आप ही you know photons गिराओगे, है ना, हमारी डिप्लीशन रीजन के ऊपर, आप ही इलेक्ट्रॉन्स और होल्स प्रोड्यूस करोगे, है ना, आप ही करंट को प्रोड्यूस करवाओगे। हम लोगों ने कोई बैटरी की हेल्प नहीं ली। फोटो डायोड में हम लोग बैटरी की हेल्प ले लेते हैं। जैसे कि सोलर सेल में रिवर्स करंट आ रहा था ना, फोटो डायोड में भी रिवर्स करंट आएगा, because everything is the same. कि फोटॉन्स गिरे, फोटॉन्स गिरे डिप्लीशन रीजन के ऊपर, डिप्लीशन रीजन के अंदर जो हमारे एटम्स वगैरह प्रेजेंट थे उसमें कुछ बॉन्ड्स ब्रेक हुए, इलेक्ट्रॉन्स और होल्स प्रोड्यूस हुए। ये इलेक्ट्रॉन्स और होल्स डिप्लीशन रीजन की वजह, डिप्लीशन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से मूव करते हैं और रिवर्स करंट आता है। यहाँ पर बस हम लोगों ने एक्सटर्नल हेल्प कैसे ले ली कि हम लोगों ने ऑलरेडी थोड़ी सी रिवर्स बाइसिंग करवा रखी थी। कि हमें अच्छे से पता है कि भाई देखो यहाँ पर करंट इस डायरेक्शन में तो आएगा ही, ताकि जल्दी आ जाए, ताकि ये करंट आने में इस करंट की हेल्प हो जाए, हम लोगों ने ऑलरेडी रिवर्स बाइसिंग कर दी। That is the only difference between a photo diode and a solar cell. तो ऑब्वियसली बात है, अगर मानो सोलर सेल की वजह से जीरो पॉइंट टू एम्पियर का रिवर्स करंट मिल रहा है, let us assume, यहाँ पर तुम्हें एक एम्पियर का मिल जाएगा, दो एम्पियर का मिल जाएगा, है ना। तो ये हमारे पास इस तरीके से यहाँ पर फोटो डायोड होता है। अब जैसे हम लोगों ने देखो ना एल ई डी में भी तो ये किया था कि अगर मानो मैं फॉरवर्ड पोटेंशियल को बढ़ाती हूँ, फॉरवर्ड करंट बढ़ जाएगा, फॉरवर्ड करंट बढ़ गया तो जो करंट की कन्वर्जन डिप्लीशन रीजन में हो रही है फ्रॉम करंट इलेक्ट्रिसिटी और I can say from electrical energy to light energy, वो बढ़ जाता है। कि अगर मानो मैं फॉरवर्ड पोटेंशियल बढ़ा दूं तो कितनी लाइट प्रोड्यूस हो रही है per unit area per unit time, वो बढ़ जाएगा, तो इंटेंसिटी ऑफ the light बढ़ गया। सेम चीज़ यहाँ पर है, बस उल्टा कि अगर मानो मैं इंटेंसिटी ऑफ the light को बढ़ा दूं तो ऑब्वियसली बात है जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी की लाइट हमारी डिप्लीशन रीजन में गिरेगी उसका मतलब उतने ही ज़्यादा photons per unit time per unit surface area हमारे डिप्लीशन रीजन पे गिर रहे हैं। तो अगर ज़्यादा फोटॉन्स गिर रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है ज़्यादा बॉन्ड्स तोड़ेंगे, ज़्यादा बॉन्ड्स तोड़ेंगे तो हमें ज़्यादा करंट देखने को मिलेगा। तो ये वाला ग्राफ एग्जैक्टली सेम चीज़ डिनोट कर रहा है कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई I one intensity of light की वजह से इतना करंट है, I two intensity of light की वजह से इतना करंट है, तो तुम देख पा रहे हो ना यहाँ पर रिवर्स करंट इतना है, यहाँ पर रिवर्स करंट इतना है, तो यहाँ पर रिवर्स करंट क्यों ज़्यादा है? That is because यहाँ पर जो इंटेंसिटी ऑफ the light हमारे डिप्लीशन रीजन में गिरी है उसकी वैल्यू ज़्यादा है, है ना। बाकी ये सारी चीज़ें गिवन है कि जो फोटो डायोड है उसका इस्तेमाल होता है फोटो डिटेक्टर्स में जो डिटेक्ट करते हैं ऑप्टिकल सिग्नल्स, है ना। उसी तरीके से लाइट एमिटिंग डायोड के भी यूजेस वगैरह गिवन है कि रिमोट कंट्रोल में इस्तेमाल होता है, बर्गलर अलार्म सिस्टम्स में इसका इस्तेमाल होता है, और सोलर सेल तो हम सब जानते हैं, सोलर सेल हम लोग लगाते हैं ताकि हमारे पास एक नया सोर्स ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस हो सके और ताकि जो हमारे घर की घर में जो बिजली कंज्यूम हो रही है एटलीस्ट उसका कुछ पोर्शन हम लोग सन से ले सकें, है कि नहीं। तो ये हो गए बच्चों हमारे पास तीन तरीके के डिवाइसेस। तुम देख लो बिल्कुल थियोरेटिकल थे, बिल्कुल कंसेप्चुअल थे। ये जो तुम लोगों को पी डी एफ है तुम्हें अच्छे से पता है टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलने वाले हैं।
तो ये जो पीडीएफ तुम लोगों को मिलेगा ना, इसकी हेल्प से तुम लोग you can go through the P D F and read the N C E R T if you want to, but I don't think it is required. देखो तुम्हारी प्रिपरेशन हमेशा तुम्हारे पास कितना टाइम रहता है उसके हिसाब से होनी चाहिए। तो तुम्हारे पास जितना टाइम रहता है प्रिपरेशन करने के लिए, उसके लिए मैंने तुम लोगों को जितने भी चीज़ें बताई हैं वो इनफ है, ठीक है। तो ये हो गया जी हमारे पास यूजेस ऑफ the diode. अब एक टॉपिक हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं जिसका नाम है रेक्टिफायर, ठीक है। तो विदाउट एनी फर्दर एडू शुरू करते हैं। तो देखो अगर मानो मैं जनरल मतलब की बात करूं कि रेक्टिफाई का मतलब क्या होता है, जैसे कि ऐसे बोला जाता है you must rectify your mistake. Rectify का मतलब करेक्शन। तो रेक्टिफायर ऑब्वियस सी बात है एक ऐसा डिवाइस होगा जो कुछ करेक्ट कर रहा होगा, है ना। क्या करेक्ट कर रहा होगा, वो है करंट की डायरेक्शन। करंट का मैग्नीट्यूड नहीं, करंट की डायरेक्शन। तो बेसिकली रेक्टिफायर एक ऐसा डिवाइस है जो ए सी को डी सी में कन्वर्ट करता है। क्या बोला मैंने? रेक्टिफायर मेरे पास एक ऐसा डिवाइस है जिसका करंट से, करंट के मैग्नीट्यूड से या फिर पोटेंशियल के मैग्नीट्यूड से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ डायरेक्शन से लेना देना है। कि अगर मानो तुम एक इनपुट को जो अल्टरनेटिंग नेचर का है अगर एक रेक्टिफायर के अक्रॉस भेज दो ना, तो वो जो ए सी है अब वो डी सी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये जो रेक्टिफायर है दो तरीके के होते हैं, एक होता है हाफ वेव रेक्टिफायर और एक हमारे पास होता है फुल वेव रेक्टिफायर। आओ सबसे पहले हाफ वेव रेक्टिफायर को निपटाते हैं। तो हाफ वेव रेक्टिफायर में बेसिकली सिर्फ एक डायोड होता है। जैसे कि मानो मैंने तुम्हें बोला ये एक ऐसा डिवाइस है जिसमें तुम कुछ इनपुट दोगे, इनपुट होगा ए सी और तुम्हें आउटपुट मिलेगा डी सी। तो मैं तुम्हें बता रही हूँ इनपुट आउटपुट का अरेंजमेंट किस तरीके से यहाँ पर मैंने बनाया। तो मानो यहाँ पर मैंने इनपुट बैटरी कनेक्ट कर दी, मानो ये है मेरे पास इनपुट, है ना। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगी, ट्रांसफॉर्मर्स का इस्तेमाल करूँगी ताकि इनपुट और आउटपुट को लिंक कर पाऊँ, है ना। तो यहाँ पर ये मैंने लगाया इस तरीके से इनपुट, ये कनेक्टेड है ट्रांसफॉर्मर से, ये मेरे पास आ गया इनपुट कॉइल, ये मेरे पास आ गया आउटपुट कॉइल। तो अब यहाँ से मैं जो इनपुट दे रही हूँ वो इनपुट यहाँ तक पहुँचेगा, डायोड के अक्रॉस जाएगा और अल्टीमेटली मुझे यहाँ पर आउटपुट देखने को मिलेगा। तो जो आउटपुट है जो हम लोग स्टडी करते हैं वो हमेशा लोड के अक्रॉस होता है। जैसे कि मानो मैंने यहाँ पर ए सी भेजा है ना, अब मैं चाहती हूँ कि इस ए सी को डी सी में कन्वर्ट करके मैं यहाँ पर ये बल्ब जगा दूँ। तो ये जो बल्ब है मेरा लोड है। लोड का मतलब वो पार्ट इलेक्ट्रिकल सर्किट का जिसके अंदर हम लोग करंट को भेज के उसको जगाना चाहते हैं, उसको चलाना चाहते हैं, ठीक है। तो ये मेरे पास इनपुट ट्रांसफार्मर की हेल्प से ये डायोड के अक्रॉस जाएगा, है ना, और फिर बाद में फाइनली लोड के अक्रॉस हम लोग को एक आउटपुट मिलेगा। चाहे मैं हाफ वेव रेक्टिफायर की बात करूं या फिर मैं फुल वेव रेक्टिफायर की बात करूं, सेटअप सेम है। डिफरेंट डिफरेंस बस इतना है कि हाफ वेव रेक्टिफायर में ना सिर्फ और सिर्फ एक डायोड है, वेराज अगर मानो मैं फुल वेव रेक्टिफायर की बात करूं तो यहाँ पर दो डायोड्स हैं। क्यों, आओ जरा सा जानते हैं।
जैसे कि मानो मैं हाफ वेव रेक्टिफायर में ना इस तरीके से एक अल्टरनेटिंग इनपुट वोल्टेज दे दूँ, तो अगर मानो मेरे पास जो वोल्टेज है अगर ऐसे वेरी कर रहा है टाइम के साथ, तो ऑब्वियस सी बात है इसकी वजह से जो करंट है वो भी ऐसे वेरी कर रहा होगा टाइम के साथ। तो सबसे पहले ये ना हमारी जो पहली साइकिल है, पहली साइकिल को स्टडी करते हैं। ये देखो सबसे पहला आया positive half of the cycle. अब इसको तुम्हें ऐसे समझना है बच्चों, कभी भी मतलब ऐसे ऐसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं जहां पर ऐसे तुम्हें बोला जाएगा कि भाई इस सेटअप के अक्रॉस हम ऐसा इनपुट वेवफॉर्म भेज रहे हैं तो आप आउटपुट वेवफॉर्म बताओ। तो वो क्वेश्चंस भी इसी तरीके से सॉल्व होते हैं, इसी लॉजिक के ऊपर सॉल्व होते हैं कि इस वेवफॉर्म की वजह से डायोड की फॉरवर्ड बाइसिंग हो रही है कि रिवर्स बाइसिंग हो रही है। तो तुम्हें देखो कैसे देखना है, तुम बस ये देखो positive half of the cycle है ना, तो ऊपर जो डायोड होगा उसकी फॉरवर्ड बाइसिंग हो जाएगी, नीचे जो डायोड होगा उसकी रिवर्स बाइसिंग हो जाएगी। अभी नीचे तो कोई डायोड है नहीं तो इसको हटा देते हैं, उसके बारे में बातें नहीं करेंगे। तो ये मेरे पास आया positive half of the cycle, यहाँ पर ये वाले डायोड की फॉरवर्ड बाइसिंग होगी। तो अगर मानो इनपुट ऐसा गया था तो आउटपुट के अक्रॉस भी बिल्कुल इसी तरीके का लड्डू पहुंचा है कि मानो अगर इनपुट वोल्टेज ऐसा था तो आउटपुट वोल्टेज हम लोग को बिल्कुल डिटो सिमिलर मिल जाएगा, because now we all understand कि डायोड की कभी भी अगर मानो हम लोग फॉरवर्ड बाइसिंग करेंगे तो एक नॉर्मल वायर की तरह बिहेव करेगा। तो तुम देख लो इस तरीके से कैसे इनपुट का आउटपुट मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब अगर तुम लोग देखो तो अब मेरे पास आ गया मेरे पास negative half of the cycle. तो इस negative half of the cycle की वजह से यहाँ पर कोई डायोड होता उसकी फॉरवर्ड बाइसिंग होती, लेकिन ये वाले पार्ट की वजह से इसकी तो रिवर्स बाइसिंग होगी ना। तो देखो इसकी होगी रिवर्स बाइसिंग, ब्रोकन वायर की तरह इसने बिहेव किया, इसने करंट को कंडक्ट ही नहीं करने दिया। अब इनपुट तो आया डायोड ने लेकिन कंडक्ट नहीं करने दिया, तो तुम बताओ क्या यहाँ पर आउटपुट आएगा? बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पर मेरे पास आउटपुट की वैल्यू देखो मेरे पास होगी जीरो। फिर मेरे पास आ जाता है दोबारा से दूसरा positive half of the cycle, तो अब की बार इसने अगेन ऊपर वाले डायोड की फॉरवर्ड बाइसिंग करा दी, डायोड ने कंडक्ट करने दिया। तो अगर मानो इनपुट ऐसा आया है तो आउटपुट भी मेरे पास इसी तरीके से मिलेगा, है ना। फिर मेरे पास दोबारा से आ गया बच्चों negative half of the cycle. तो negative half of the cycle में अगर मानो नीचे डायोड होता तो उसकी फॉरवर्ड बाइसिंग हो जाती, लेकिन नीचे डायोड नहीं है, तो नीचे डायोड होता तो उसकी फॉरवर्ड बाइसिंग हो जाती, ऊपर डायोड है इसीलिए उसकी रिवर्स बाइसिंग हो रही है। अब की बार होगी इसकी रिवर्स बाइसिंग, डायोड ने कंडक्ट ही नहीं करने दिया, तो मुझे जो आउटपुट है ऐसा मिल रहा है। So this is the reason that it is known as a half wave rectifier, क्योंकि ये मेरे पास जो सेटअप है सिर्फ और सिर्फ आधी वेव को रेक्टिफाई करता है। कि जैसे कि मानो अगर तुम इस आउटपुट को ध्यान से देखो, है ना, तो ये कभी भी अपनी डायरेक्शन नहीं चेंज कर रहा है। ये क्या कर रहा है, ये इस तरीके से एक लड्डू शो कर रहा है। देखो मैग्नीट्यूड बढ़ेगा, कम होगा, फिर जीरो रहेगा, फिर मैग्नीट्यूड बढ़ेगा, कम होगा, और फिर बाद में इस तरीके से जीरो रहेगा। तो ये जो हाफ वेव रेक्टिफायर है, ये क्यों इसको हाफ वेव रेक्टिफायर बोला जाता है, क्योंकि जो positive half of the cycle है इनपुट का, वो तो मुझे आउटपुट में नजर आ रहा है, लेकिन जो negative half of the cycle है वो मुझे आउटपुट में नहीं नजर आ रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ आधी वेव रेक्टिफाई हुई है, सिर्फ और सिर्फ आधी वेव जो ए सी की थी वो डी सी की फॉर्मेट में मुझे यहाँ पर देखने को मिली है।
है कि नहीं। अब अगर तुम लोग यहाँ पर ध्यान दो तो देखो this is the this is one cycle of the input and this is one cycle of the output, है ना। यही वो साइकिल है ना जो अपने आप को रिपीट कर रहा है। तो तुम देखो दोनों का टाइम सेम है कि अगर मानो इसकी पूरी की पूरी साइकिल दो सेकंड में खत्म हो रही है तो इसकी भी पूरी की पूरी साइकिल दो सेकंड में खत्म हो रही है, है ना। तो I can say कि भाई यहाँ पर जो इनपुट टाइम पीरियड है और आउटपुट टाइम पीरियड है सेम है। इसका मतलब यहाँ पर जो इनपुट फ्रीक्वेंसी है और आउटपुट फ्रीक्वेंसी है वो सेम है। यहाँ से एक क्वेश्चन आते हैं न्यूमेरिकल नहीं, इस तरीके से कंसेप्चुअल क्वेश्चन। वैसे मानो अगर मैं फुल वेव रेक्टिफायर की बात करूँ तो फुल वेव रेक्टिफायर का मतलब क्या कि वो हाफ वेव रेक्टिफायर की तरह सिर्फ और सिर्फ एक वेव को रेक्टिफाई नहीं करेगा या फिर वेव के आधे हिस्से को रेक्टिफाई नहीं करेगा। जैसे कि यहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ positive half of the wave को रेक्टिफाई कर रहा था, negative half of the wave हम लोग को आउटपुट में देखने को ही नहीं मिल रहा था। क्यों नहीं देखने को मिल रहा था? क्योंकि जब negative half of the cycle आता है इसकी रिवर्स बाइसिंग हो जाती है। यहाँ पर कोई डायोड रहता उसकी फॉरवर्ड बाइसिंग हो जाती है, लेकिन यहाँ पर कोई डायोड था नहीं, तो अब की बार हम लोगों ने यहाँ पर एक डायोड लगा दिया। अब की बार देखना, अब की बार मानो अगर मैं सेम इनपुट दूं तो सबसे पहले मेरे पास आ गया positive half of the cycle. Positive half of the cycle की वजह से इसकी फॉरवर्ड बाइसिंग होगी, इसकी रिवर्स बाइसिंग होगी। तो कोई नहीं, मुझे तो एक ही डायोड चाहिए ना कंडक्ट करने के लिए, तो ऊपर वाला डायोड कंडक्ट करेगा और मुझे इस तरीके से आउटपुट देखने को मिलेगा। फिर मेरे पास बच्चों आ गया ये वाला negative half of the cycle. तो negative half of the cycle में माना ऊपर वाले डायोड की रिवर्स बाइसिंग होगी, लेकिन नीचे वाले की तो फॉरवर्ड बाइसिंग हो रही है ना, तो मुझे एक ही डायोड चाहिए कंडक्ट करने के लिए, और ये देखो मुझे यहाँ पर आउटपुट ऐसे मिला। फिर मेरे पास आ गया इस तरीके से अगेन दूसरा positive half of the cycle, जिसने इसकी फॉरवर्ड बाइसिंग कर दी, इसकी रिवर्स बाइसिंग कर दी। मुझे एक ही डायोड चाहिए कंडक्ट करने के लिए, ऊपर वाले ने कंडक्ट कर दिया। और फिर मेरे पास दोबारा से आ गया इस तरीके से negative half of the cycle. तो negative half of the cycle में भले ऊपर वाले डायोड की रिवर्स बाइसिंग हो गई, लेकिन नीचे वाले की तो फॉरवर्ड बाइसिंग हो रही है ना, तो नीचे वाले की फॉरवर्ड बाइसिंग हो रही है, वो कंडक्ट करेगा और मुझे इस तरीके से आउटपुट देगा। तो देखो पूरी की पूरी वेव रेक्टिफाई हो गई। यहाँ पर इसकी तरह नहीं हुआ कि भाई जो पॉजिटिव हाफ है वो तो रेक्टिफाई हो रहा है, ए सी के ए सी का डी सी में कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन नेगेटिव हाफ आ ही नहीं रहा आउटपुट में। यहाँ पर जो positive half of the cycle है उसको रेक्टिफाई करता है ये वाला डायोड, और उसी तरीके से यहाँ पर जो negative half of the cycle है उसको रेक्टिफाई करता है ये वाला डायोड, और दोनों मिलके जो आउटपुट है वो मुझे ऐसा देते हैं कि जो positive half of the cycle है और negative half of the cycle है सारी की सारी रेक्टिफाई हो रही है। अब अगर तुम लोगों ने यहाँ पर ध्यान दिया हो तो देखो इनपुट की पूरी की पूरी एक साइकिल ये है, मतलब इनपुट में जो बार बार रिपीट हो रहा है वो ये वाला साइकिल है, लेकिन आउटपुट में जो बार बार रिपीट हो रहा है वो ये वाला साइकिल है। मतलब तुम समझ रहे हो, अगर इनपुट की जो साइकिल है चार सेकंड में खत्म हो रही है, आउटपुट की साइकिल दो सेकंड में खत्म हो रही है, तो मैं यहाँ पर कह सकती हूँ कि भाई जो मेरे पास आउटपुट का टाइम पीरियड है इनपुट टाइम पीरियड का आधा है।
Inverse of time period frequency होता है, मतलब I can say कि भाई मेरे पास जो आउटपुट की फ्रीक्वेंसी होगी it is going to be double than the input frequency. यहाँ से क्वेश्चंस तुम लोग को देखने को मिलेंगे। और ये हो गया बच्चों हमारा रेक्टिफायर। तुम खुद देखो ना, यहाँ पर पूरी की पूरी साइकिल ऐसे मानो चार सेकंड में खत्म हो रही है, तो जब तक इनपुट की एक साइकिल खत्म होती है, यहाँ पर तो दो साइकिल्स खत्म हो चुकी है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी डबल है, इसका जो टाइम पीरियड है वो आधा है। तो ये हो गया बच्चों हमारा रेक्टिफायर। यहाँ पर कुछ भी न्यूमेरिकल नहीं है, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। I am hoping that this is crystal clear to all of you and now let us begin with logic gates. अच्छा <clears throat> अब एक बार ना जरा सा मैं logic gates के बारे में बात करती हूँ कि भाई logic gates किस चिड़िया का नाम है, किस चीज़ को हम लोग logic gates बोलते हैं। तो देखो जैसे ना तुम्हारे घर पे एक स्विच सिस्टम होगा बच्चों, देखा है ना, एक स्विच सिस्टम है। जैसे कि मानो तुम्हारी मम्मी बोले कि बेटा लाइट ऑन कर दो, तो तुम स्विच को ऑन कर देते हो, है ना। तुम्हारी मम्मी बोले बच्चे लाइट को ऑफ कर दो, तो तुम लाइट को ऑफ कर देते हो, है ना। सो there is no कि लाइट को आधा ऑन कर दो, कि मानो जब तुम लाइट को ऑन कर रहे हो तो वो सिक्सटी what की पावर से जल रहा है, तो तुम्हारी मम्मी ये नहीं बोल सकती कि बेटा लाइट को ऐसे ऑन करो कि वो फोर्टी what की पावर से जगे या फिर वो फाइव what की पावर से जगे, कोई मतलब ही नहीं है। क्योंकि जो अभी मैं जिस स्विच सिस्टम की बात कर रही हूँ वो या तो सिर्फ ऑन होता है या फिर वो सिर्फ ऑफ होता है, है ना। मतलब मानो अगर वो स्विच ऑफ है तो बल्ब के अक्रॉस जीरो वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है, और मानो अगर वो स्विच ऑन है तो उसके अक्रॉस अक्रॉस दो सौ बीस वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है, जो कि आर एम एस पोटेंशियल है जो हमारे घर में सप्लाई होता है, जो हमारे घर में बिजली आती है वो टू ट्वेंटी वोल्ट के आर एम एस पोटेंशियल के ऊपर आती है। तुम लोगों को ये चीज़ पता होगी, ये करंट इलेक्ट्रिसिटी में मे भी तुम लोगों ने पढ़ा होगा। सो my point is कि तुम लोग यहाँ पर देख नहीं पा रहे हो कि अगर मानो मैं स्विच सिस्टम की बात करूँ तो स्विच सिस्टम में सिर्फ दो ही चीज़ें हैं, या तो हाई है या फिर लो है। इनपुट भी हो सकता है, आउटपुट भी हो सकता है। अभी तो बेटर रहेगा अगर हम समझने के लिए आउटपुट की बात करें कि भाई अगर मैं स्विच सिस्टम की बात करूं तो सिर्फ दो ही आउटपुट हो सकते हैं, या तो लो आउटपुट हो सकता है जीरो वोल्ट का, उसी तरीके से या तो हाई आउटपुट हो सकता है टू ट्वेंटी वोल्ट का। मानते हो ना कि या तो हाई आउटपुट है या फिर लो आउटपुट है और बीच में कोई भी चीज़ नहीं है। तो logic gates कुछ उसी तरीके के सिस्टम्स बोल लो या फिर सिस्टम्स क्या बोल लो, चीज़ बोल लो। जैसे स्विच एक चीज़ है, है ना, स्विच एक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस भी नहीं मैं बोल सकती उसको, मैं इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट बोल बोल सकती हूँ, इलेक्ट्रिकल सर्किट का एक कंपोनेंट बोल सकती हूँ जिसके अंदर सिर्फ हाई और लो होता है। चाहे मैं इनपुट की बात करूँ या फिर मैं आउटपुट की बात करूँ, वो सिर्फ और सिर्फ हाई और लो होगा। जैसे अभी मैंने तुम लोगों को स्विच की बात बताई है, ठीक है, तो स्विच में जो आउटपुट है वो लो था जीरो वोल्ट, है ना, या फिर चलो इनपुट की बात करूं, है ना, क्योंकि जो बिजली आ रही है वो इनपुट है। तो मानो ये मेरे पास इस तरीके से बल्ब है, ठीक है, सिक्सटी what की बल्ब है। तो तुम लोग क्या यहाँ पर देख पा रहे हो कि बच्चों जब इनपुट जीरो जीरो वोल्ट है तो आउटपुट जीरो what है।
उसी तरीके से जब मेरे पास जो इनपुट है वो दो सौ बीस वोल्ट है, तब जो मेरे पास आउटपुट है साठ वॉट होगा। तो तुम देख पा रहे हो, चाहे मैं इनपुट की बात करूं या फिर मैं आउटपुट की बात करूं, there is one high, there is one low, there is nothing in between them, there is nothing smaller than the low, there is nothing higher than the high and there is nothing in between, there is one high and one low. उसी तरीके से logic gate भी इलेक्ट्रिकल सर्किट का एक ऐसा कंपोनेंट होता है जो इसी बाइनरी सिस्टम के ऊपर काम करता है, जहां पर हम लोग जीरो को सिग्निफाई करते हैं लो के लिए और हाई को सिग्निफाई करते हैं वन की हेल्प से। इसका मतलब क्या, Uh, देखो हर चीज़ की बच्चों एक रिप्रेजेंटेशन होती है। जैसे कि मानो मैं बोलूँ ये लेफ्ट हैंड साइड में है ना, तो राइट हैंड कार्टेशियन स्केल आया और राइट हैंड कार्टेशियन स्केल ने बोला लेफ्ट हैंड साइड का मतलब नेगेटिव एक्स एक्सिस। तो नेगेटिव एक्स एक्सिस सच्चाई नहीं है, लेफ्ट हैंड साइड सच्चाई है। तुम समझ पा रहे हो? तो ये जो हमारा एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ये जो right hand Cartesian scale system है या फिर left hand Cartesian scale system है, उसकी हेल्प से जो सच्चाई है हम उसको एक डायग्राम में रिप्रेजेंट कर पाते हैं। और तुम्हें समझ आना चाहिए कि फिजिक्स में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी चीज़ को, किसी भी कंसेप्ट को, किसी भी लॉजिक को हम लोग या तो इक्वेशन के फॉर्मेट में लिख पाएँ या फिर हम लोग डायग्राम्स की फॉर्म में लिख पाएँ। तो जब भी हम लोग डायग्राम बनाते हैं, है ना, तो देखो रजिस्टर को ऐसे बनाते हैं, है ना, कैपेसिटर को ऐसे बनाते हैं, एक इंडक्टर को ऐसे बनाते हैं। उसी तरीके से जब हम logic gates की बात करेंगे तो logic gates में अगर मुझे हाई बताना हो, वो इनपुट भी हो सकता है, वो आउटपुट भी हो सकता है, तो तुम्हें वहां पर सिर्फ वन लिखना है। और उसी तरीके से अगर मानो तुम्हें लो बताना है तो तुम लोगों को वहां पर सिर्फ जीरो लिखना है। तो logic gate logic gates electrical system का एक ऐसा कंपोनेंट है जो इस तरीके से binary system, only zero and one, only high and no low, सिर्फ इसके ऊपर काम करता है और ये लॉजिक के ऊपर काम करता है। तो लॉजिक बेसिकली एक स्टेटमेंट है जो डिफाइन करती है कि एक logic gate किस तरीके से काम कर रहा है। जैसे कि अभी मानो अगर तुम एक neet एस्पिरेंट हो तो तुम्हारी प्रिपरेशन का लॉजिक ये है that a NEET aspirant will be able to crack NEET if he or she studies consistently. This is your logic. मतलब this is not your logic, this is the logic with which a NEET aspirant will be able to crack the NEET exam, है ना। तो अभी जो neet एस्पिरेंट इसके हिसाब से कर लेगा उसका हो जाएगा, जो neet एस्पिरेंट इस हिसाब से पढ़ाई नहीं करेगा उसका नहीं होगा। तो वैसे मैं बोल रही हूँ कि logic gates जिस स्टेटमेंट, मतलब logic gates की फंक्शनिंग को अगर मैं एक स्टेटमेंट में बता सकूं तो वो जो स्टेटमेंट है वो लॉजिक कहलाती है। And I am very sure जैसे हम लोग आगे डिस्कशन करेंगे सारी टर्मिनोलॉजीज तुम्हारी क्लियर होती जाएगी। जैसे कि मानो अगर मैं सबसे बेसिक logic gates की बात करूँ ना, तो एक है वो एंड गेट, एक है वो और गेट, एक है वो not gate. सबसे पहले रिप्रेजेंटेशन देख लो, ये मेरे पास आ गया एंड गेट, एंड का डी, ठीक है। ये मेरे पास आ गया इस तरीके से और गेट, है ना, और ये मेरे पास आ गया not gate. तो एंड गेट और और गेट में तुम देख पा रहे हो दो इनपुट हैं और not gate में एक इनपुट है। ऐसे भी होता है एंड गेट के मल्टीपल इनपुट्स हैं, लेकिन तुम्हारे सिलेबस में नहीं है। तो देखो अभी लॉजिक क्या है इसका। जैसे तीन तरीके के टीचर्स हैं। सबसे पहला टीचर ऐसा है जो बोलेगा कि भाई अगर तुम क्लासेस अटेंड कर रहे हो और क्लास की डी पी पी भी सॉल्व कर रहे हो, वो तभी खुश है। कुछ टीचर्स इतने स्ट्रिक्ट नहीं हैं, इतने रिजिड नहीं हैं। और उन टीचर्स का लॉजिक ये है कि वो टीचर सब तभी दुखी है जब वो दोनों में से कोई भी काम ना करें, ठीक है। कि अगर मानो इनकेस वो दोनों काम करता है तब तो ये टीचर खुश है ही, दोनों में से एक काम करता है तो भी खुश है कि हाँ भाई क्लासेस लगा रहा है ना, डी पी पी नहीं सॉल्व कर रहा कोई बात नहीं, क्लासेस नहीं लगा रहा कोई आ, कोई बात नहीं, डी पी पी तो सॉल्व कर रहा है ना, तो ये सब में खुश है। ये सिर्फ तब दुखी है जब दोनों काम नहीं होते हैं। तो एंड गेट वो टीचर है जो सिर्फ तब खुश है जब दोनों काम हो रहे होते हैं, और गेट सिर्फ दुखी है जब दोनों काम नहीं हो रहे होते, और एक पैरेलल यूनिवर्स में जो टीचर है जो तब खुश है जब बच्चा गलत काम कर रहा होता है। तो ये पैरेलल यूनिवर्स वाला जो टीचर है ना वो हमारा not gate है। एंड गेट का लॉजिक ये है कि ये आपको हाई आउटपुट सिर्फ और सिर्फ तभी देगा जब दोनों के दोनों इनपुट हाई हो। और गेट का लॉजिक ये है कि ये आपको लो आउटपुट तभी देगा जब दोनों के दोनों इनपुट लो हो। और not gate का लॉजिक ये है कि आप जैसा भी इनपुट देंगे उसका बिल्कुल इनवर्स आपको आउटपुट देखने को मिलेगा। तो ये लॉजिक है। तो लॉजिक क्या हो गया? लॉजिक एक ऐसी स्टेटमेंट होगी जिसकी हेल्प से हम लोग किसी भी logic gate की फंक्शनिंग को डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि एंड गेट का लॉजिक ये है कि देखना, एंड गेट का लॉजिक ये है कि जब दोनों इनपुट हाई है तभी हाई आउटपुट देगा, वरना ये हाई आउटपुट देगा ही नहीं। मतलब इन केस मानो मैं इसकी बात करूं कि बच्चे ने आ, क्लास नहीं लगाई लेकिन डी पी पी सॉल्व कर ली तब भी दुखी है, बच्चे ने क्लास लगा ली डी पी पी नहीं सॉल्व कर ली तब भी दुखी है, ये मैं हूँ <laughs> ठीक है। और उसी तरीके से मानो अगर बच्चा दोनों काम नहीं कर रहा है तब तो ये टीचर दुखी है ही। तो ये इसका लॉजिक है। एंड गेट का लॉजिक ये है कि AND gate gives high output only when both the inputs are high. तो उसकी बेसिस पे मैंने इसकी चार सच्चाइयां लिख दी। मुझे लॉजिक क्लियर हो गया तो लॉजिक के बेसिस पे मैंने चार सच्चाइयां लिख दी। पहली सच्चाई, दोनों हाई है तो ही हाई आउटपुट मिल रहा है। दूसरी सच्चाई, दोनों लो है तो दुखी है। तीसरी सच्चाई, अगर एक वन है, एक हाई है, दूसरा लो है तो दुखी है। चौथी सच्चाई, एक लो है दूसरा है तो भी दुखी है। तो ये भी ट्रुथ आ गया, ये भी ट्रुथ आ गया, ये भी ट्रुथ आ गया, ये भी ट्रुथ आ गया। तो जब हम किसी भी logic gate के लॉजिक के बेसिस के ऊपर अलग अलग सिचुएशंस को देख के, अलग अलग सिनेरियोज को देख के सच्चाइयां लिखे, उसको ट्रुथ बोला जाता है। और उन्हीं ट्रुथ को अगर मैं एक टेबल में डाल दूं तो ट्रुथ टेबल बोला जाता है। बच्चों को क्या होता है ना, बच्चों ये वाला टॉपिक कंप्लीट तो कर लेते हैं लेकिन उनको एक्चुअली में कभी डिफरेंस नहीं समझ आता है that what is logic.
Like we understood the working, we understood this much and this much and this much, but we don't know the difference. What is the truth table? We won't be able to define or explain it to someone else. So I'm hoping now it is clear. Logic is the statement on the basis of which you can define the functioning of a logic gate. On the basis of that logic, when you take different scenarios and say how the logic gate is performing, those are different different truths. When you put those different different truths in a table, that becomes a truth table. Hmm? ये अब मानो अगर मैं और गेट की बात करूं तो देखो और गेट का लॉजिक क्या था। लॉजिक को मैं यहाँ पर जो मेन लॉजिक उसको मैं येलो में लिख रही हूँ ट्रुथ टेबल में। तो और गेट का लॉजिक ये है कि बेटा यार दोनों काम मत, मतलब ऐसा मत करना कि दोनों काम नहीं कर रहे हो, क्योंकि अगर मानो तुमने दोनों काम नहीं किए तो मैं सिर्फ तभी दुखी होंगी कि मानो बच्चा क्लास अटेंड कर रहा है, डी पी पी नहीं सॉल्व कर रहा, कोई दिक्कत नहीं है, ये खुश है, ठीक है। बच्चा क्लास नहीं अटेंड कर रहा है लेकिन चलो डी पी पी सॉल्व कर रहा है तब भी ये टीचर खुश है, और दोनों काम कर रहे हैं तब भी ये टीचर खुश है। I am not like that, ठीक है जी। तुम्हारी जो टी सी दी है वो एंड गेट है, और गेट जैसे भी डेफिनेटली टीचर्स है, जिंदा दिल टीचर्स है ना। और not gate parallel universe का टीचर है कि भाई क्या मतलब तूने पढ़ाई कर दी है। तो एंड तो ये जो not gate है, not gate का लॉजिक ये है, आउटपुट्स और इनपुट बिल्कुल ऑपोजिट नेचर के होंगे। जैसे कि मानो अगर आउटपुट लो है, सॉरी uh, अगर इनपुट लो है तो आउटपुट हाई मिलेगा, और अगर मानो इनपुट हाई है तो आउटपुट लो मिलेगा। This is logic gate, ठीक है। अब मैं तुम लोगों को एक नई चीज बता, बताती हूँ जिसको बुलियन अलजीब्रा बोला जाता है, और उसी तरीके से बच्चों इसको ना तुम लोग बुलियन इक्वेशन भी बोल सकते हो, जो मर्जी बोलो। ये देखो कि जो लॉजिक है एंड गेट, और गेट और not gate का, मानो अगर मैं उसको एक इक्वेशन की फॉर्मेट से बताना चाहूँ, ठीक है, जैसे कि मैं तुम्हें बोलूँ कि दो और तीन को ऐड कर दो, है ना, तो तुम उसको रिप्रेजेंट कैसे करोगे पीस ऑफ पेपर में, दो तीन और बीच में प्लस लगा दोगे। इसका मतलब ये कि तुम दो और तीन को ऐड कर रहे हो, है ना। तो मैं बोलूँ उसी तरीके से एंड गेट, और गेट और not gate का लॉजिक है। तो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई इन तीनों के लॉजिक को थोड़ा सा ना इक्वेशन की फॉर्मेट में लिखने की कोशिश करो, तो वो जो इक्वेशन मेरे पास बनती है वो बुलियन अलजीब्रा या फिर इक्वेशन है। जैसे एंड गेट की अगर मैं बात करूँ तो तुम देखो ना, वन तुम्हें तभी मिल रहा है जब दोनों वन है, और अगर दोनों में से एक भी जीरो है तो तुम्हें जीरो मिल रहा है। तो बेसिकली मल्टीप्लिकेशन ही हो रही है। तुम देखो ना, एक तरीके से मल्टीप्लिकेशन ही हो रही है कि वन मल्टीप्लाइड बाय वन ही तुम्हें वन मिलेगा। इसके अलावा अगर एक भी जीरो है, जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो, तो फिर तो जो तुम्हें आंसर है वो जीरो ही मिलेगा। तो ये इसका किसका बुलियन अलजीब्रा आ गया, एंड गेट का।
और गेट की बात करूं तो और गेट में ये है दोनों जीरो है तभी आंसर जीरो है, दोनों में से एक भी वन है तो आंसर वन है। तो एडिशन की हेल्प से मैं रिप्रेजेंट कर सकती हूँ कि देखो भाई यहाँ पर सिर्फ एक ही सिनेरियो है जहाँ पर जीरो मिलेगा, which is zero plus zero. अगर दोनों में से एक भी वन है तो तुम लोगों को फिर जो आंसर है वो वन ही देखने को मिलेगा। देखो यहाँ पर कैसा क्रेजी सिनेरियो हो रहा है, one plus one is equal to one. It cannot be two na man. We talked about this. This is uh, where, this is from where we started our discussion uh, that logic gates work on binary system. So in binary system there is only zero and one. There is only low and high. Hmm? Right? तो लो को रिप्रेजेंट कर देंगे जीरो से, हाई को रिप्रेजेंट कर देंगे वन से, टू जैसी कोई यहाँ पर चीज़ ही नहीं है। और not gate को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं जैसे not gate का लॉजिक ये है कि इनपुट का बिल्कुल उल्टा आउटपुट होगा। तो उसको ना इस तरीके से एक बार की हेल्प से मैं बता सकती हूँ कि देखना, ऐसे बता सकती हूँ कि इनपुट का उल्टा आउटपुट होगा। जैसे कि मानो अगर इसका इनपुट ए है और आउटपुट सी है तो ए का उल्टा सी होगा। तो उल्टे को हम लोग इस तरीके से एक बार की हेल्प से रिप्रेजेंट करते हैं कि अगर मानो मैं इनपुट को जीरो डाल दूँ तो आउटपुट वन मिलेगा। अगर मानो मैं <coughs> अगर मानो <coughs> अगर मानो मैं इनपुट को हाई डालूं तो आउटपुट लो मिलेगा। अब बात करते हैं नैंड गेट और नॉर गेट की। तो देखो अब यहाँ पर रिप्रेजेंट, अब यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। The reason being now your head knows how to think. जैसे नैंड गेट बेसिकली दो गेट्स का बना हुआ होता है, not gate और एंड गेट। देखना not gate और एंड गेट, इन दोनों को मिला के जो गेट बनता है इसको हम लोग नैंड गेट बोलते हैं। और उसी तरीके से बच्चों अगर मानो मैं not gate और और गेट को एक साथ लगा दूं तो फिर यहाँ पर जो गेट बनता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग नॉर गेट बोलते हैं। तो इसको देखो ऐसे रिप्रेजेंट कर सकती हूँ कि ये मेरे पास ऐसे, गौर फरमाइएगा, ये मेरे पास एंड गेट आया, एंड गेट के आगे नॉट लग गया तो ये मेरा नैंड गेट हो गया। उसी तरीके से और गेट आया, और गेट के आगे not gate लग गया तो ये मेरा नॉर गेट हो गया। तो क्या दिक्कत है, मुझे पता तो है किस तरीके से not gate, और गेट और एंड गेट बिहेव करते हैं, तो उनका कॉम्बिनेशन तो भाई मैं जान नहीं पाऊंगी, है ना। तो इसको देखो डायग्राम में इसको ऐसे भी बनाया जाता है कि मानो अगर ये एंड गेट है, इसके आगे अगर मानो मैं ऐसे लड्डू बना दूं ना, इसका मतलब I have appropriately descripted with in the diagram that this is a NAND gate. एक बार जरा सा देखिए ये। और उसी तरीके से इसका छोटा डायग्राम बच्चों कुछ ऐसे बन जाएगा कि ये मेरे पास और गेट था, और गेट के आगे एक लड्डू लगा दो, है ना। तो ये मेरे पास एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन आ गया, डायग्रामेटिक डिस्क्रिप्शन आ गया, डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन आ गया हमारे नॉर गेट का। अब जरा सा बात करें इसका लॉजिक क्या होगा। तो नैंड गेट का लॉजिक क्या होगा, एंड गेट से उल्टा।
नैंड का मतलब क्या, एंड के बाद एक not gate आ रहा है, तो एंड गेट जैसे भी बिहेव कर रहा है उसका उल्टा लॉजिक होगा नैंड गेट का, और और गेट जैसे भी बिहेव कर रहा है उसका उल्टा लॉजिक होगा नॉर गेट का। तो जरा सा बात करते हैं अभी, ठीक है। एंड गेट का लॉजिक क्या था, तो AND gate was your T C D कि भाई ये टीचर तभी खुश है जब तुम दोनों काम कर रहे हो, ठीक है। जब तुम क्या कर रहे हो, जब तुम दोनों काम कर रहे हो, इसका मतलब जब तुम डी पी पी भी सॉल्व कर रहे हो, जब तुम क्लास भी लगा रहे हो। तो पैरेलल यूनिवर्स में चले जाओ जहां पर मेरी ऑपोजिट है, तो वो दुखी ही तब है जब तुम दोनों काम कर रहे हो, वो दुखी ही तब है जब तुम दोनों काम कर रहे हो, मानते हो ना। जैसे कि तुम देखो ना बच्चों, यहाँ पर मैं इस टेबल को थोड़ा सा और डिस्क्रिप्टिव बनाती हूँ, जस्ट वन सेकेंड। देखना यहाँ पर मानो मैं यहाँ पर मैं लिख रही हूँ एंड गेट क्या देगा, तो तुम देखो ना, अगर मैं एंड गेट की बात करूँ तो एंड गेट का तो लॉजिक है कि भाई दोनों हाई चाहिए तभी मैं खुश हूँ, दोनों हाई से ही हाई मिलेगा। अब उल्टा कर दूँ क्योंकि अभी not gate आया तो वन का उल्टा कितना हो गया, वन का उल्टा जीरो हो गया। यहाँ पर दिक्कत नहीं आनी चाहिए भाई, वन का उल्टा जीरो हो गया। ये देखो एंड गेट का उल्टा हो रहा है ना, क्योंकि एंड गेट के आगे एक not gate present है। देखो तो मैं ये वाला पार्ट ऑफ the wire बना रही हूँ, ये कि उल्टा कर रहा है ना, एंड गेट जो भी आउटपुट दे रहा है not gate उसका उल्टा कर रहा है। अब मानो अगर तुम एक काम करते हो और दूसरा काम नहीं करते हो, या फिर मानो तुम दोनों काम नहीं करते हो, तो एंड गेट तो दुखी होता, यहाँ पर ये खुश हो रहा है। तो इसका लॉजिक क्या है, एंड गेट का लॉजिक से उल्टा। एंड गेट का लॉजिक ये था, ये सिर्फ तब खुश है जब जब दोनों इनपुट हाई है। इसका लॉजिक ये है, ये तभी दुखी है जब दोनों इनपुट हाई है, कि पैरेलल यूनिवर्स में टीसीडी सिर्फ तब खुश हो रही है, टीसीडी सिर्फ तब दुखी हो रही है जब तुम दोनों काम कर रहे हो। कि यार ये एक ऐसा बच्चा है जो क्लास भी लगा रहा है, ये ऐसा बच्चा है डी पी भी सॉल्व कर रहा है, आओ कोने के नीचे ए दबा दिया। पैरेलल यूनिवर्स की टीसीडी, ठीक है। कि यहाँ पर मैं इसका लॉजिक लिख देती हूँ। इसका लॉजिक क्या <clears throat> इसका लॉजिक क्या आया, लॉजिक यहाँ पर ये आया, लो आउटपुट, लो आउटपुट सिर्फ तभी दुखी जब दोनों काम हो रहे हैं। Low output only when both the inputs are high, when both the, तो पैरेलल यूनिवर्स ना, not gate लग गया भाई। Low output only when the inputs, only when both the inputs, I should say, only when both the inputs are high. तो ये क्या रटने की बात है, देखो ना कितना प्यारा सा टॉपिक है यार, इतना लॉजिकल सा टॉपिक है। और गेट का लॉजिक ये था कि भाई जब दोनों काम नहीं कर रहे हो ये सिर्फ तब दुखी है। नॉर गेट का लॉजिक उल्टा कि ये सिर्फ तभी खुश है जब दोनों के दोनों काम नहीं हो रहे हैं।
अगर मानो तो तुम इन केस दोनों में से एक काम कर देते हो, ठीक है, या फिर दोनों काम कर देते हो, और गेट तो सारे सिनेरियो में खुश था, यहाँ पर ये हर सिनेरियो में दुखी है। तो यहाँ पर मैं लॉजिक क्या लिखूंगी बच्चों, लॉजिक रटने वाली बात नहीं होती, लॉजिक आप निकालते हैं, मुंह जुबानी नहीं पता होना चाहिए लॉजिक। ऐसे कोई तुमसे पूछे एंड गेट का लॉजिक क्या है, सोचो, नैंड गेट का लॉजिक क्या है, सोचो। You don't have to be the fastest, you just have to be the most accurate to win this race. तो इसका लॉजिक क्या आ गया, इसका लॉजिक आ गया high output only when both the inputs are low, है ना। तो ये मेरा ट्रुथ टेबल बन गया कि ये मेरा लॉजिक है। लॉजिक के बेसिस के ऊपर जब मैंने डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज की सच्चाई बताई, वो डिफरेंट डिफरेंट ट्रुथ्स हो गए। उन सारे ट्रुथ को मैंने एक टेबल के अंदर अगर मैं ऐड कर दूं तो वो मेरा ट्रुथ टेबल बन गया। अब आगे यहाँ पर क्या आ जाता है, बुलियन अलजेब्रा। तो क्या दिक्कत है, ये देखो ना, बुलियन अलजेब्रा में तो भाई कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। देखो यहीं पे आ जाओ, बुलियन अलजेब्रा बनाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले एंड गेट में, तो एंड गेट में ए और B, A multiplied by B देते, इसने उसका उल्टा कर दिया। ये देखो उल्टे का मतलब क्या, ऊपर बार लगा दो, खत्म। ए और बी यहाँ पर ए प्लस बी देते, यहाँ पर not gate ने ए प्लस बी का उल्टा कर दिया, तो ये आ गया इसका बुलियन अलजेब्रा। तो ये आगे मेरे पास नैंड गेट और नॉर गेट। अब मैं तुम्हें बता दूं बच्चों कि ये जो नैंड गेट और नॉर गेट है दोनों, ध्यान दीजिएगा, ये जो नैंड गेट और नॉर गेट है दोनों को यूनिवर्सल गेट्स बोला जाता है, क्योंकि इस गेट की हेल्प से तुम लोग सारे गेट्स बना सकते हो। सो नैंड गेट और नॉर गेट को यूनिवर्सल गेट्स बोला जाता है क्योंकि इन गेट्स की हेल्प से तुम लोग सारी चीजें बता सकते हो। एक बार वो भी देख लेते हैं, फिर हमारा टॉपिक खत्म और हम लोग आ जाएंगे क्वेश्चंस के ऊपर। नंबर वन पॉइंट, क्या होगा अगर मानो मैं इन गेट्स के इनपुट टर्मिनल्स को जोड़ दूं? जैसे कि तुम लोगों ने देखा होगा, चाहे मैं एंड और और गेट की बात करूं या फिर नैंड और नॉर गेट की बात करूं, दोनों में दो इनपुट हैं। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ, मानो अगर मैं दोनों इनपुट्स को जोड़ दूं तो क्या होगा? वही होगा जो मंजूर खुदा होगा। तुम देखो ना, ये एंड गेट के दोनों इनपुट को जोड़ दूं, इसका मतलब अगर इसका मतलब क्या, दोनों इनपुट या तो जीरो है, दोनों इनपुट या तो वन है। तो जीरो जीरो पे ये भी जीरो देता है, वन वन पे ये भी वन देता है। वैसे ही अगर मानो, ये तो मैंने और के लिए बता दिया, एंड के लिए भी सेम है। तो ये क्या करेंगे, ये बिहेव करेंगे कंडक्टिंग वायर की तरह। They behave as a normal conducting wire, कि तुम उनको गायब कर सकते हो इनकेस अगर तुम चाहते हो तो। So they behave as a conducting wire.
ध्यान देना अगर किसी बच्चे को ये वाला पार्ट नहीं समझ आया हो। Not gate में, not gate इकलौता गेट है जो हम लोगों ने आज की क्लास में की, जिसमें सिर्फ एक ही इनपुट है, और सारी गेट्स जो हम लोगों ने डिस्कस किए उनमें दो इनपुट हैं। तो मैं बोल रही हूँ मानो अगर मैं उन दोनों इनपुट टर्मिनल्स को जोड़ दूँ तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ से अगर जीरो आएगा तो दोनों जगह जीरो है तो आंसर भी जीरो आया, यहाँ पर अगर वन आया तो दोनों जगह वन आया, यहाँ पर भी वन आया। So it behaves like a normal wire कि भाई इसका जीरो यहाँ पर ऐसे पहुंच रहा है, इसका वन यहाँ पर ऐसे पहुंच रहा है, है ना। तो एक नॉर्मल वायर की तरह बिहेव करते हैं। उसी तरीके से मानो अगर मैं बोलूँ कि यार अब की बार तुम नॉर और नैंड गेट के इनपुट टर्मिनल्स को जोड़ दो, तो भाई क्या दिक्कत है। ये देखो ये तो कंडक्टिंग वायर ही हो गए ना, ये तो we have already discussed. अब चीज़ें डिस्कस करके ऐसे बार बार हमें भूलना थोड़ी है यार। फिजिक्स में जो नॉलेज हम लोग सीख रहे हैं वो आगे जाके कंसेप्ट बन जाते हैं कुछ कुछ चीज़ों के। तुम तुम देखो ना कि ये तो भाई हमारे पास कंडक्टिंग वायर है ही, ये क्या है, ये तो हमारे कंडक्टिंग वायर की तरह बिहेव कर रहे हैं, तो फिर सिर्फ not gate रह गया, है ना। ये कंडक्टिंग वायर की तरह बिहेव करें तो आगे सिर्फ not gate रह गया। इसका मतलब अगर मैं नैंड और नॉर के इनपुट टर्मिनल्स को ऐड करूं, ब्रोकन वायर नहीं, नहीं सुषमा, आगे not gate लगा है, यहाँ पर कभी भी कोई भी सिनेरियो में ब्रोकन वायर वाला सिचुएशन नहीं बनेगा। तुम देखो मैंने तुम्हें बोला ये कैसे बिहेव करता है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक कंडक्टिंग है, यहाँ से लेके यहाँ तक not gate है, तो नॉर्मल वायर, तो ये किस तरीके से बिहेव करेगा, not gate की तरफ बिहेव करेगा। ये देखो इसका मतलब क्या कि अगर मैं यहाँ से लेके यहाँ तक जाऊं तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, not gate की तरह, behaves like a not gate. This should not be a problem, is it a problem? तो यहां से लेके यहां तक कंडक्टिंग वायर है, यहां से लेके यहां तक not gate है, तो बेसिकली not gate है। उसी तरीके से अब मानो तुम्हारे दिमाग को अगर मैं एक और सिनेरियो दूं कि मानो अगर तुम दो not gates को एक साथ लगाओ और दोनों को फिर ये कैसे बिहेव करेंगे, ध्यान दीजिएगा। अगर मानो मैं दोनों not gates को लगाऊं एक साथ तो वो कैसे बिहेव करेंगे, तो क्या दिक्कत है, देखो ना, ये जीरो का वन कर देगा, ये दोबारा से वन का जीरो कर देगा, है ना, ये वन का जीरो कर देगा, ये दोबारा से जीरो का वन कर देगा। तो दो not gate अगर एक साथ प्रेजेंट है तो वो अपने अफेक्ट को कैंसिल आउट कर रहे हैं ना, क्योंकि not gate क्या बोलता है, not gate चीजों को उल्टा करता है। तो अगर दो बार चीजें उल्टी हो गई तो बेसिकली सीधी हो गई, it is like दो बार वन एटी डिग्री कर दो, मानो ये है, ठीक है, एक बार वन एटी डिग्री कर दिया, एक बार वन एटी डिग्री कर दिया, तो सेम चीज आ गई। मेरे पास एक वेक्टर है, मैं उसको दो बार ऑपोजिट कर रही हूँ, एक बार ऑपोजिट मैंने ये किया, दूसरी बार ऑपोजिट ये किया, तो, तो सेम ही बन गया। हम्म देखो तो उसी तरीके से अगर मानो मैं दो not gate की बात करूं तो दो not gate को देखो मैं इसे नॉर्मली भी बना सकती हूँ, नैंड गेट के इनपुट टर्मिनल्स को भी ज्वाइन करके बना सकती हूँ, नॉर गेट के भी इनपुट टर्मिनल्स को ज्वाइन करके बना सकती हूँ। सारे के सारे not gate हैं। ये सिंपल रिप्रेजेंटेशन है, दो not gates जुड़े हुए हैं। ये थोड़ा सा कंसेप्चुअल रिप्रेजेंटेशन है जो सिर्फ उन्हीं बच्चों को समझ आएगा जिन्होंने ये चीज़ पढ़ ली है कि जब हम नैंड गेट और नॉर गेट के इनपुट टर्मिनल्स को ज्वाइन करते हैं तो not gate की तरह बिहेव करता है। So now I am hoping that this is clear कि अगर मानो मैं दो not gates को बिहेव करूं तो किसकी तरह बिहेव करेंगे, वो एक कंडक्टिंग वायर की तरह बिहेव करेंगे। ठीक है, अब मैं यहाँ पर ना एक लास्ट चीज़ बताऊंगी। तो this is an N C E R T example. तो यहाँ पर ये है कि हम लोगों ने ये देखा दोनों के इनपुट्स को अगर हम जोड़ दें तो क्या होगा। We discussed this कि दोनों के इनपुट्स को जोड़ दें तो क्या होता है। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि मानो अगर मैं दोनों के इनपुट्स के ऊपर not gate लगा दूँ, जैसे कि देखना दोनों के इनपुट्स पे not gate लगाना है, ठीक है, ये यहाँ पर ये वाले इनपुट पे भी नॉट लगा दिया, ये वाले इनपुट पे भी नॉट लगा दिया, तो जो एंड गेट है नॉर गेट में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड का उल्टा और, ऐसे लगाओ कि एंड का उल्टा और नॉट नहीं था अब नॉट आ गया। दोबारा से सुनना, अगर मानो मैं यहाँ पर भी एक not gate लगा दूं और यहाँ पर भी एक not gate लगा दूं इस तरीके से, तो और का एंड है ना, not gate नहीं था, अब यहाँ पर not gate लग गया, तो नैंड गेट की तरह बिहेव करेगा। दोबारा से, दोबारा और मानो मैं यहाँ पर भी इस तरीके से not gate लगा दूं और यहाँ पर भी not gate लगा दूं, तो एंड है, एंड का उल्टा और, यहाँ पर not gate था तो नॉट ने नॉट को कैंसिल आउट कर दिया, तो यहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ एक और गेट की तरह बिहेव करेगा। एक और बार, ठीक है, यहाँ पर मैंने not gate लगा दिया, यहाँ पर मैंने not gate लगा दिया, और है, और का उल्टा हो गया क्या, और का उल्टा हो गया एंड, ठीक है, यहाँ पर ऑलरेडी not gate लगा हुआ था तो not gate ने ये वाले not gates को कैंसिल आउट कर दिया और आंसर आ गया मेरे पास एंड। ये एन सी ई आर टी का एग्जाम्पल है, which is connecting connecting not gates, not gate on both the on both the input terminals. उल्टा हो जाएगा। What is the logic? उल्टा हो जाएगा, एंड और में हो जाएगा और एंड में हो जाएगा। अगर पहले नॉट था तो फिर नॉट हट जाएगा, पहले नॉट नहीं था तो नॉट आ जाएगा। जैसे कि एंड का हो गया और, है ना, और का हो गया एंड, not नहीं था ना, यहाँ पर नॉट नहीं था तो अभी यहाँ पर मैं नॉट ले आई हूँ, तो यहाँ पर आ गया नॉट का एन, यहाँ पर आ गया नॉट का एन।
एंड हो गया और, और हो गया एंड। पहले not present था, अब मैं नॉट ले आई हूँ, दो नॉट्स ने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया। उसी तरीके से पहले नॉट था, बाद में मैं नॉट ले आई हूँ, दो नॉट्स ने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया। ऐसे तो कोई भी गेट हो सकता है पलक, है ना, किसी चीज़ को किसी से भी ज्वाइन कर सकते हो, तुम लिख सकते हो आराम से उसका लॉजिक भी कि नॉर और नैंड को कनेक्ट करूंगी तो क्या होगा, not a problem. किसी गेट को भी किसी के साथ भी कनेक्ट किया जा सकता है, लेकिन जो तुम्हें याद रखना है, जिन तीन सिनारियोज को याद रखना है, वो तीन सिनारियोज याद रखने वाले बस ये है। और किसी भी गेट को किसी भी गेट के साथ कनेक्ट किया जा सकता है। हम जीवन में कुछ भी कर सकते हैं ना, लेकिन हम करते हैं वही चीज़ जो मीनिंगफुल हो, जिनको मतलब जिनके कंक्लूजन को हम लोग अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो जिन कंक्लूजन्स को हम लोग फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर पा रहे हैं वो ये तीन कंक्लूजन्स हैं। अब मैं तुम लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगी ताकि मैं तुम्हें ये भी तो बता सकूं कि चलो ये तो हमारी क्लास का लेवल था। अब एक बार ज़रा सा ये देख लेते हैं कि neet में कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू का क्वेश्चन है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का क्वेश्चन है। सबसे पहले यही निपटाते हैं जो पिछले तीन सालों में आए हुए हैं, ठीक है, खत्म पूरा का पूरा। तो यहाँ पर बोला हुआ ये कौन सा गेट है, तो अगर तुम इस क्लास में आए हो तो तुम तुरंत बताओगे। देखो ना, सिचुएशन पढ़ो बच्चों, सिचुएशन क्या है, एक गेट के दोनों इनपुट के ऊपर नॉट लगाए हुए हैं, तो फिर क्या होगा, देखो एंड का हो गया और, not already present था, तो इस नॉट को इस नॉट ने काट दिया, तो ये सिर्फ और सिर्फ एक और गेट की तरह बिहेव करेगा ना। तो ऑब्वियसली बात, अगर तुम मेरी क्लास में आए होगे तो तुम्हें ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अगर तुम भूल गए होगे तो भी तुम सॉल्व कर पाओगे, है ना। तो बताओ ये और गेट की तरह कैसे बिहेव कर रहा है। तो और गेट का लॉजिक क्या होता है कि दोनों काम नहीं करोगे तब भी दुखी हैं वरना खुश हैं। तो देखो दोनों काम नहीं कर रहे हो तभी दुखी हैं वरना खुश हैं। देखो दोनों काम नहीं कर रहे हो तभी दुखी हैं वरना खुश हैं, है ना। और आगे ऑप्शन नंबर सी दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन है। अब देखना दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन, ट्रुथ टेबल बोला हुआ है कि भाई जरा सा ट्रुथ टेबल बनाओ, इसका क्या होगा, ठीक है। तो ये ऑब्वियसली बातें देख के थोड़ी पता लगेगा, हिट एंड ट्रायल मेथड से चलेंगे। तो मैंने सोचा पहले मैं ऐसा करती हूँ जीरो जीरो करके देख लेती हूँ कि भाई जीरो जीरो करके मुझे क्या मिलेगा। तो यहाँ पर मैं जीरो ले गई, यहाँ पर मैं जीरो ले गई, जीरो का जीरो यहाँ पर चला गया, देखना जीरो का जीरो यहाँ पर चला गया और जीरो का उल्टा होके वन यहाँ पे पहुंच गया, जीरो का जीरो यहाँ पर पहुंच चुका है, ठीक है। चलो आ जाओ, देखना, I am hoping this is clear, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं। जीरो का जीरो यहाँ पर पहुंचा, उल्टा होके वन यहाँ पर पहुंचा, जीरो का जीरो यहाँ पर पहुंचा और जीरो का जीरो यहाँ पर भी पहुंचा। तो जीरो जीरो पे एंड मुझे जीरो देता है, नैंड मुझे वन देगा। वन जीरो पे एंड मुझे जीरो देता है, नैंड मुझे वन देगा। वन वन पे एंड मुझे वन देता है। तो जीरो जीरो पे मुझे वन मिलना चाहिए और जीरो जीरो पे वन देखो, एक तो मैं ये वाले ऑप्शन में देख पा रही हूँ, एक ये वाले ऑप्शन में देख पा रही हूँ, तो ना तो ये करेक्ट है ना ये करेक्ट है, है ना। देखो कि मैं हिट एंड ट्रायल मेथड से चली, तो पहले मैंने देखा जीरो जीरो पे क्या हो रहा है, तो ये जीरो जीरो पे वन दे रहा है, तो जीरो जीरो पे वन सिर्फ ये वाले ऑप्शन और ये वाले ऑप्शन में लिखे हुए हैं। अब देखो तुम लोग ना कभी कभी एग्जाम में बैठ के अननेसेसरी चीजें भी करते हो, as in you do the unnecessary work. जैसे कि मानो अब कोई बच्चा सोचे अब इन दोनों में से सही आंसर निकालने के लिए अब जीरो वन लेंगे, तो तुम देखो जीरो वन का यहाँ पर भी जीरो है, जीरो वन का यहाँ पर भी जीरो है, तो वो टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो अब कोई ऐसा कॉम्बिनेशन लो जिसकी हेल्प से तुम दोनों में एक डिस्टिंक्शन क्रिएट कर पाओ, तो तुम लोग वन वन की हेल्प ले सकते हो, है ना, तुम लोग वन वन की हेल्प ले सकते हो। तो आज वन वन की हेल्प लें, तो यहाँ पर मैं वन ले आई, वन का वन यहाँ पर पहुंच गया और उल्टा होके जीरो यहाँ पर आ गया, है ना। वन का वन यहाँ पर पहुंचा, वन का वन यहाँ पर पहुंचा, वन वन पे एंड मुझे वन देता, नैंड मुझे जीरो देगा। जीरो वन के ऊपर एंड मुझे जीरो देता, नैंड मुझे वन देगा। जीरो जीरो पे एंड मुझे जीरो देता है, सॉरी जीरो वन के ऊपर एंड मुझे जीरो देता है। इसका मतलब मुझे वन और वन के ऊपर जीरो मिलना चाहिए। बी कैसे आ रहा है, मैंने कुछ गलत किया क्या? रुकना, मैंने वन वन लिया ना, तो वन का वन यहाँ पर पहुंचा और जीरो यहाँ पर पहुंचा, वन का वन यहाँ पर पहुंचा और अच्छा यहाँ पर, I made a mistake, let me correct it right now. One का वन यहाँ पर पहुंचा, जस्ट वन सेकेंड, वन का वन यहाँ पर पहुंचा, जीरो यहाँ पर पहुंचा, वन का वन यहाँ पर, नहीं कोई मिस्टेक नहीं है। वन और वन के ऊपर एंड मुझे वन देता, नैंड मुझे जीरो देगा, ठीक है। जीरो और वन के ऊपर एंड मुझे जीरो देता, नैंड मुझे वन देगा। अब जीरो और वन ठीक तो है, तुम लोग गलत बोल रहे हो भाई, ऑप्शन नंबर सी बन रहा है, ऑप्शन नंबर बी कैसे बन रहा है? वन वन पे जीरो मिल रहा है तुम्हें, इतने बच्चों ने बी बोला है तो I did a mistake. तो वन वन पे जीरो तुम्हें यहाँ पर मिल रहा है, option number third gives you the correct option, ठीक है। तो हॉली हॉली सॉल्व करना बच्चों, क्योंकि यहाँ से मार्क्स लेके आने बहुत ईजी है, ऐसा ना होना कि जल्दबाजी में तुम लोग गलत कर लो, ठीक है। चलो उसी तरीके से अब ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का क्वेश्चन देखना। तुम्हें बोला हुआ है कि अगर मानो मैं ये इनपुट देती हूँ इस logic gate को, क्या बोला हुआ है कि अगर मानो मैं ये इनपुट्स देती हूँ इस logic gate को, तो मुझे आउटपुट किस तरीके का मिलेगा।
अच्छा, कुछ बच्चे थे भाई बी बोल रहे थे, इसलिए मैं बोल रही हूँ। ओके एनीवे, तो तुम्हें बोला हुआ है कि ये मेरे पास logic gates का एक कॉम्बिनेशन है, है ना, और ये बोला हुआ है कि ये logic gate के कॉम्बिनेशन में अगर मैं ये वाले इनपुट डालती हूँ तो मुझे कैसा आउटपुट मिलेगा। तो अभी करते हैं, ये देखो ये सारी चीजें हिट एंड ट्रायल मेथड से होते हैं, ऐसे देखने में आपको नहीं पता लगता। तो देखते हैं what is happening, ठीक है। तो सबसे पहले हमें जीरो लेना है, जीरो लेना है और वन लेना है। देखो ना, लो जीरो हाई वन, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ तुम्हें। तो low zero zero, low zero zero, high five one. So zero zero one पहले हम लोग दे रहे हैं, तो देखते हैं कि जीरो जीरो वन करने से हमें क्या मिलेगा। तो जीरो यहाँ पर पहुंच गया, जीरो यहाँ पर पहुंच गया, जीरो यहाँ पर पहुंच गया, वन यहाँ पर पहुंच गया। जीरो और जीरो पे एंड ने जीरो दिया जीरो, जीरो और वन पे एंड देता जीरो, नैंड ने मुझे दिया वन। अब जीरो और वन पे और गेट ने मुझे दे दिया वन, तो मुझे वन मिले, मिलेगा आउटपुट, मतलब मुझे हाई आउटपुट मिलेगा। तो पहले वाले सिनेरियो में जो मुझे आउटपुट है हाई मिलना चाहिए, मतलब पांच वोल्ट का मिलना चाहिए। यहाँ पर तुम देखो, यहाँ पर जीरो वोल्ट का मिल रहा है, तो ये नहीं होगा, है ना। देखो यहाँ पर भी जीरो वोल्ट का मिल रहा है, तो ये भी नहीं होगा। तो या तो ऑप्शन नंबर सी है या फिर ऑप्शन नंबर डी है। देख रहे हो ना, यहाँ पर भी पांच वोल्ट मिल रहा है ना हाई, यहाँ पर भी पांच वोल्ट मिल रहा है हाई, ठीक है। अब दूसरा देख लेते हैं कि अब की बार क्या है। अब की बार इसका हाई है, इसका लो है और इसका हाई है। अब मतलब अब की बार हम लोग वन जीरो वन डाल रहे हैं, तो वन का वन पहुंचा यहाँ पे, जीरो का जीरो यहाँ पे, जीरो का जीरो यहाँ पे, वन का वन यहाँ पे। वन और जीरो पे एंड मुझे जीरो देगा, वन और जीरो पे एंड मुझे जीरो देगा, लेकिन नैंड मुझे वन देगा, और जीरो और वन पे और मुझे वन देगा। तो दोबारा से जो मुझे आउटपुट है हाई आउटपुट मिल रहा है, हाई आउटपुट मिल रहा है मतलब पांच वोल्ट का मिल रहा है। तो पांच वोल्ट का देखो मुझे यहाँ पर कहाँ पर दिख रहा है, ये तो जीरो वोल्ट आ गया, तो ये गलत। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मुझे पांच वोल्ट का मिला, option number third gives me the correct option, ठीक है। तो यहाँ पर बस ये वेव फॉर्म वाले क्वेश्चन है, इसका मतलब जीरो और वन को उन्होंने यहाँ पर ऐसे ट्रुथ टेबल की फॉर्मेट में नहीं दिया हुआ और ये नहीं बोला हुआ कि ट्रुथ टेबल भरो, उन्होंने वेव फॉर्म जैसा बोल दिया कि भाई ये इनपुट वेव फॉर्म्स है तो आउटपुट वेव फॉर्म क्या होगी, तो क्या दिक्कत है। मैंने तुम्हें बता तो दिया logic gate बाइनरी सिस्टम पे काम करते हैं। तो अगर यहाँ पर जीरो और पांच वोल्ट के बीच में फ्लक्चुएशन है तो जीरो वोल्ट लो हो गया, पांच वोल्ट हाई हो गया, तो जीरो वोल्ट के लिए मैं जीरो इस्तेमाल करूंगी, फाइव वोल्ट के लिए मैं वन इस्तेमाल करूंगी, है ना। नेक्स्ट, अब ये वाला क्वेश्चन देख लो बच्चों, ये वाला जो क्वेश्चन है दो हज़ार सोलह में पूछा गया था कि तुम्हें बोला हुआ है कि अगर मानो तुम्हें हाई आउटपुट चाहिए तो इनपुट कैसे होने चाहिए।
तो भाई अभी देखो ना, पीछे चलो ना, अगर तुम्हें यहाँ पर वन चाहिए तो इसके पीछे एंड गेट है, तो ये एंड गेट तो मुझे वन तभी देता है जब यहाँ पर भी वन हो और यहाँ पर भी वन हो। तो मेरे पास सी तो डेफिनेटली वन होना चाहिए और सी की वन वैल्यू मुझे सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिख रही है जो कि है ऑप्शन नंबर बी। देखो ये तुम्हारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, मैंने तुम्हें पूरा तैयार कर दिया है, जितनी भी नॉलेज मैंने तुम्हें आज की क्लास में मैं तुम्हें दे रही हूँ, इससे ज़्यादा नॉलेज की तुम्हें रिक्वायरमेंट नहीं होगी, चाहे जितना मर्जी डिफिकल्ट क्वेश्चन तुम लोगों से पूछ लिया जाए। ये अब देखो ये दो हज़ार तेरह का क्वेश्चन है, तुमसे पूछा हुआ है कि बताओ आ, ये किस तरीके का गेट है। तो बच्चों ये एक not gate है और ये एक not gate है, तो दो not gate अगर एक दूसरे को कैंसिल आउट कर जाएं, देखो ना, अगर दो not gate एक दूसरे को कैंसिल आउट कर जाएं तो ऑब्वियस सी बात है फिर इसका मतलब जो गेट बच गया है वो ये वाला गेट है। तो ये कैसा गेट है? एंड गेट है। नहीं, ऑप्शन नंबर बी बोलने वालों, what is the point of discussing so much अगर सारी डिस्कस्ड नॉलेज को जैसे ही नेक्स्ट स्लाइड आती है तुम लोग भूलने लग जाते हो। ये बता तो दिया मैंने तुम्हें कि अगर मानो मैं दो not gates को एक साथ लेके आऊं तो वो कैंसिल आउट कर देते एक दूसरे को, तो ये भी not gate है, देखो ना इनपुट टर्मिनल्स जॉइंट है नैंड गेट के, तो ये भी not gate है और ये भी not gate है, कैंसिल आउट हो गए, तो बचा सिर्फ ये वाला गेट और ये वाला गेट, एंड गेट है, तो एंड गेट के लिए ये है बुलियन अलजेब्रा, है ना। ध्यान देना, ऐसे छोटी छोटी मिस्टेक्स हो जाती है। अभी दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन देखो, अब दो हज़ार अठारह के क्वेश्चन में दोबारा से पूछा हुआ है कि आउटपुट का बुलियन अलजेब्रा क्या होगा, तो घबराना मत, आराम से आंसर करो। चलो देखते हैं किस तरीके से बिहेव करेगा। मैंने यहाँ पर ए डाला, तो ए डाला तो यहाँ पर आया ए और यहाँ पर आ गया मेरे पास ए का उल्टा। यहाँ पर मैंने बी डाला तो बी का सीधा सीधा यहाँ पर आया बी और यहाँ पर आ गया बी का उल्टा। अब ए और बी का उल्टा जा रहे हैं एंड में से, तो एंड में मल्टीप्लिकेशन होती है ना, तो ए डॉट बी का उल्टा। अब ए का उल्टा और बी एंड गेट में से जा रहे हैं तो मल्टीप्लिकेशन होते हैं ना, तो यहाँ पर आ गया ए बार बी। अब ये दोनों और गेट से जा रहे हैं तो और गेट में प्लस होता है, तो यहाँ पर ये देखना, यहाँ पर ये और ये प्लस हो गया, क्या दिक्कत है? Very good, option number B gives you the correct option. क्या दिक्कत है? सबसे जेन्युइन चीज ही तो तुम लोग कर रहे हो। यहाँ पर ए आ गया, यहाँ पर ए का बार आ गया, है ना, यहाँ पर बी आ गया, यहाँ पर बी का बार आ गया। अब ए और बी का बार एंड गेट में से अगर जा रहे हैं तो मल्टीप्लाई होंगे, बी और ए का बार एंड गेट में से जा रहे हैं तो मल्टीप्लाई होंगे। अब ये दोनों और गेट में से जा रहे हैं तो प्लस होंगे, तो इन दोनों को प्लस कर दूं तो आउटपुट को मैं वैसे रिप्रेजेंट कर सकती हूँ। ये है तुम्हारे क्वेश्चंस। ये देखो दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन कि ये वाला गेट बताओ कैसा है।
ये वाला गेट बताओ कैसा है। तो तुम देखो ना बच्चों, एक ये एंड गेट और एक सॉरी एक ये not gate और एक ये not gate, दोनों not gate ने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया। देखो इन दोनों ने एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया। तो सबसे पहले ये देखा करो, है ना, सबसे पहले ये देखा करो कि यहाँ पर जो मेरे पास सर्किट में और not gate है वो एक दूसरे को किस तरीके से कैंसिल आउट कर रहे हैं। तो मतलब इनको मुझे कंसिडर ही नहीं करना है। तो मेरे पास सिर्फ ये वाला गेट बच जाता है। देखना, this is the only gate which I am left with. So this is what gate, this is NAND, this is NOR gate. देखो ना, ये मेरा नॉर गेट आ गया। Option number B gives me the correct option. ये है तुम्हारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन, दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन ये है कि आउटपुट क्या होगा अगर मैं पहले सारे के सारे इनपुट्स को जीरो रखती हूँ और फिर सारे के सारे इनपुट्स को वन रखती हूँ। देख लेते हैं, देख के थोड़े मतलब देख लेते हैं, ऐसे विजुअली देख के तुरंत आंसर तक तो मैं पहुंचूंगी नहीं, मुझे सॉल्व करना पड़ेगा, डायग्राम की हेल्प लीजिए। तो सबसे पहले सबको जीरो रख लेते हैं। तो ये लो, मैंने सबको जीरो रख लिया। अब जीरो जीरो पे जो एंड है जीरो देता है और जीरो का जीरो ट्रांसफर यहाँ पर हो गया। अब जीरो जीरो पे एंड मुझे जीरो देगा, नैंड मुझे वन देगा। तो पहले तो मुझे वन मिलना चाहिए, तो वन मुझे यहाँ पर मिल रहा है और वन मुझे यहाँ पर मिल रहा है, मतलब ये दोनों तो हो नहीं सकते, है ना। अब सारे इनपुट्स को वन ले लेते हैं, तो वन और वन पे एंड मुझे वन देता है, वन ट्रांसफर होके आ गया यहाँ पे। वन और वन के ऊपर एंड मुझे वन देगा, नैंड मुझे जीरो देगा, तो ये आ गया मेरे पास zero. Option number C gives me the correct option. तो ये है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। पीवाईक्यूज की हेल्प से प्रैक्टिस भी हो रही है, पीवाईक्यूज की हेल्प से हम लोग पीवाईक्यूज को भी सॉल्व कर पा रहे हैं। ये देखो, ये मेरे पास एक गेट था, दोनों इनपुट पे मैंने नॉट लगा दिया। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखते हैं कि एंड और में कन्वर्ट हो गया या फिर और एंड में कन्वर्ट होगा। तो ये मेरा और है, है ना, सिर्फ ये वाला पोर्शन देखना, ये वाला पोर्शन और है, तो मुझे पता लगे यहाँ पर एंड आएगा। अब मुझे बस ये देखना एंड के आगे एन आएगा कि नहीं आएगा। तो ये मेरे पास not gate था, not gate ने not gate को कैंसिल आउट कर दिया, तो यहाँ पर आ गया और कुछ भी नहीं आ रहा, तो एंड गेट की तरह बिहेव करेगा। अगर एंड गेट की तरह बिहेव करेगा इसका मतलब क्या, हाँ जी, अगर ये एंड गेट की तरह बिहेव कर रहा है इसका मतलब क्या कि ये सिर्फ और सिर्फ तब खुश है जब दोनों के दोनों इनपुट हाई हैं। तो which of the options gives me the correct option. बहुत सिली मिस्टेक्स कर रहे हैं कुछ बच्चे, सिर्फ वन वन पे वन मिल रहा है और सब पे जीरो मिल रहा है, सिर्फ वन वन पे वन मिल रहा है और सब पे जीरो मिल रहा है। देखिए, है ना। अभी आखिरी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये देखो, I am hoping अभी तक तो कोई दिक्कत हुई ना हो यार, क्योंकि इन पीवाईक्यूज की हेल्प से हम लोग प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, साथ में रिपीट भी हो रही हैं चीज़ें, है ना। और पीवाईक्यूज को देख के कॉन्फिडेंस भी आ रहा होगा कि यार ये तो बड़े चिंगे पीवाईक्यूज हैं।
ठीक है, अब ये देखो, ये दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। तो तुम्हें बोला हुआ है कि यहाँ पर एक सर्किट प्रोवाइडेड है, अगर तुम लोग देख पा रहे हो कि मेरे पास एक बल्ब है, ठीक है, मतलब ये मेरे पास एक वायर है, वायर के अक्रॉस मैंने बल्ब कनेक्ट हुआ है किया है, और बल्ब के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस भी है, जैसे ये छः वोल्ट के ऊपर है, जीरो वोल्ट के ऊपर है। अब मैंने यहाँ पर एक वायर कनेक्ट कर दी, तो ऑब्वियस सी बात है, जब मानो यार अगर मैं ये वायर कनेक्ट कर दूँ, समझना ठीक है कि अभी मैं आंसर कैसे निकालना मैं उसके बारे में सोच ही नहीं रही हूँ, अभी तो मैं इस केस को स्टडी कर रही हूँ कि भाई मानो अगर मैं इस पूरी के पूरी वायर को कनेक्ट कर दूँ, कि मतलब यहाँ पर भी ऐसे कनेक्ट कर दूँ, यहाँ पर भी ऐसे कनेक्ट कर दूँ, तो इन दोनों पॉइंट के अक्रॉस सेम पोटेंशियल होगा, मतलब बल्ब के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है नहीं। अब अगर बल्ब के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है नहीं तो वो ग्लो नहीं करेगी, इसका मतलब तुम्हें आउटपुट नहीं मिलेगा, आउटपुट नहीं मिलेगा मतलब आउटपुट जीरो मिलेगा। इसका मतलब अगर मैं यहाँ पर वन लूँ और अगर मैं यहाँ पर वन लूँ तो आउटपुट मुझे ज़ीरो मिलेगा, इसका मतलब वन और वन के ऊपर मुझे ज़ीरो मिलेगा, है ना। कि अगर मानो पूरी की पूरी ऐसे कंडक्टिंग वायर हो, इन्होंने बोला हुआ है कि अगर मानो ये वायर ऐसे जुड़ी हुई हो तो वन है, ये वाला ये वाली वायर ऐसे जुड़ी हुई हो तो वन है। तो तुम देखो ना, अगर ये पूरी की पूरी ऐसे वायर मैं एक बल्ब के अक्रॉस कनेक्ट कर देती हूँ तो फिर ये दोनों पॉइंट तो सेम पोटेंशियल के ऊपर होगी, तो बल्ब के अक्रॉस कोई पोटेंशियल डिफरेंस ही नहीं है, तो बल्ब ग्लो ही नहीं करेगा। इसका मतलब जब मैं वन और वन कर रही हूँ तब मुझे आउटपुट जीरो मिल रहा है, और सारे सिनेरियोज में ग्लो करेगा। कि मानो अगर मैं इस वायर को ऐसे रखती हूँ तो भी ग्लो करेगा, अगर मैं वायर को ऐसे रखती हूँ तो भी ग्लो करेगा, और मानो अगर मैं वायर को ऐसे रखती हूँ तो भी ग्लो करेगा। इसका मतलब चाहे वन जीरो हो या फिर जीरो वन हो या फिर जीरो जीरो हो, और सारे सिनेरियोज में वो ग्लो करता है। तो ये कौन सा गेट होता है ये? हाँ जी, एक बार जरा सा देखिए कौन सा गेट होता है, नैंड गेट होता है। Option number D gives you the correct option. देखो ना, तुम देखो ये किसका उल्टा है, तो लॉजिक देखो, इसका लॉजिक ये है, दोनों काम हो रहे होंगे तभी दुखी है। पैरेलल यूनिवर्स में ये हो रहा है कि दोनों काम कर रहा है तभी दुखी है, मतलब नॉर्मली क्या कर रहा होगा, पैरेलल यूनिवर्स में होता है ना ये वन वन पे जीरो मुझे पैरेलल पे मिलता है, वन वन पे जीरो मुझे ना कभी और देगा ना कभी एंड देगा, वन वन पे जीरो या नैंड दे सकता है नॉर दे सकता है। मतलब पैरेलल यूनिवर्स में ये सिर्फ तभी दुखी है जब दोनों काम हो रहे हैं, मतलब नॉर्मल यूनिवर्स में ये तभी खुश होगा जब दोनों काम हो रहे होंगे, और वो तुम्हारा एंड गेट होता है। मतलब हम एंड गेट की बात कर रहे हैं पैरेलल यूनिवर्स में, हम लोग नैंड गेट की बात कर रहे हैं। इस तरीके से सॉल्व किया जाता है। और ये हो गए बच्चों आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस।
That is all for this class everyone. Hopefully तुम लोगों को ये वाली जो क्लास है वो पसंद आई हो। ये वाली क्लास लाइव लेक्चर की फॉर्मेट में आज सुबह हो जाती, लेकिन जो भी बच्चे क्लास में आए थे तुम्हें अच्छे से पता है किस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी का इशू हुआ था, है ना, पावर बैकअप काम नहीं कर रहा था, लैपटॉप चार्ज नहीं था, लैपटॉप बंद ही हो गया अल्टीमेटली। तो ये इस तरीके से रिकॉर्डेड सेशन की फॉर्मेट में मुझे ये वन शॉट देना पड़ा है। बहुत अच्छा वन शॉट है, although the quality of this class is extremely good. कोई भी बच्चे ने अगर अटेंड किया होगा तो तुम लोग ये ज़रूर एक्सपीरियंस कर पा रहे होगे। अगर ये क्लास पसंद आई है, let me see hashtag done in the comment section. अगर तुम्हारा ये अब क्लियर हो चुका है कि भाई हाँ अब तुम लोगों को semiconductors एंड logic gates में दिक्कत नहीं होगी, if all of you are feeling this then like the session and let me see your attendance in the comment section. अगर बच्चों मैं बात करूं प्रैक्टिस सेशन की, तो देखो अभी होली है, है ना, तो मैं गाँव जा रही हूँ आज सैटरडे, you all know, आज मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ, तो सुबह को मैं कल गाँव चली जाऊँगी, है ना, और फिर बाद में मैं आऊँगी प्रॉबली मंडे रात तक या फिर ट्यूसडे सुबह तक। सो व्हाटसएवर बताना ये चाहती हूँ कि जो रिकॉर्ड, ये जो हमारा प्रैक्टिस सेशन है वो भी रिकॉर्डेड फॉर्मेट में ही तुम लोगों को आएगा, क्योंकि तुम्हें अच्छे से पता है एन डी सर की भी क्लास है छः बजे, गरिमा मैम की भी क्लास है छः बजे, तो आज लाइव लेक्चर की फॉर्मेट में तो हो नहीं सकता, and I am very sure दो दिन के बाद करें वो भी फ्रूटफुल नहीं है। तो ये हमारी एक अनफेवरेबल सी सिचुएशन क्रिएट हुई है, तो लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम उससे भिड़ेंगे और हम उसको अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे। This is the solution to it, so we are going to follow this solution. तो मैं रिकॉर्ड कर लूँगी आज, और कल तुम लोगों को ये जो लेक्चर है, रिकॉर्डेड लेक्चर है, जो semiconductors एंड logic gates के ऊपर जो प्रैक्टिस सेशन है उसका रिकॉर्डेड लेक्चर, तो ये कल बच्चों तुम लोगों को मिल जाएगा सुबह के दस बजे, ठीक है ना। रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आएगा जैसे ये वाली क्लास आई है, लेकिन दस बजे तुम लोगों को वो जो लेक्चर है मिल जाएगा। हमारी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, ये सारी चीज़ें तो होती रहती हैं यार, है ना। That is all for this session everyone, thank you so much, bye bye. Next unit कौन सा तुम चाहते हो मैं लूँ, वो भी तुम लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Bye bye, good bye.